हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप सबकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। उसी में कुछ ऐड ऑन करने के लिए हम यहाँ पे PT 365 discuss कर रहे हैं। इस लेक्चर में हम संस्कृति यानी कल्चर सब्जेक्ट का PT 365 discuss करेंगे। ये देख लेते हैं हम कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। कल्चर में अभी करंट अफेयर में कौन-कौन से टॉपिक थे। इसमें हम पहला टॉपिक है इसका मूर्तिकला और स्थापत्य कला। इसके अंदर उड़ीसा मंदिर स्थापत्य कला, होयसल मंदिर, चोलकालीन मंदिर, कुतुबशाही स्थापत्य कला, महापाषाण स्थल और अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां हैं। इसमें से उड़ीसा मंदिर स्थापत्य कला ज़्यादा चर्चा में था, चोलकालीन मूर्तियाँ, इनको हम अच्छे से देखेंगे। दूसरा टॉपिक है चित्रकला और अन्य कलाएं। इसमें भारतीय पारंपरिक वस्त्र कला, भारतीय खिलौने, सुर्खियों में रही कलाकृतियाँ और मिसलेनियस टॉपिक कुछ हैं। तीसरा टॉपिक है महत्वपूर्ण स्थल, जैसे साइक्लोपियन वॉल, ये इम्पोर्टेंट है, और राखी गढ़ी ये इम्पोर्टेंट है। महाकालेश्वर मंदिर, इसकी भी बहुत चर्चा हुई है न्यूज में। अनंतिम सूची एक जारी की गई यूनेस्को की। भारत, भारत ने जो भी अनंतिम सूची वो होती है जो भारत किसी भी देश के द्वारा, जैसे भारत का मान लीजिए ताजमहल है, अगर ये यूनेस्को की सूची में ना शामिल होता और भारत चाहता कि इसको शामिल किया जाए, तो ये उनको जो रिक्वेस्ट भेजते हैं और वही कहला रिक्वेस्ट में वो शामिल रहते हैं उनके, कहलाती है अनंतिम सूची। अनंगताल झील, मानगढ़ पहाड़ी, ये इम्पोर्टेंट है इस बार। मानगढ़ पहाड़ी या इसको मानगढ़ नरसंहार भी कहते हैं, मानगढ़ नरसंहार, मानगढ़ पहाड़ी। प्रसाद योजना, ये भी हमेशा न्यूज में रहती है और इससे संबंधित अन्य सुर्खियाँ। कुछ फेमस पर्सनालिटी जो अभी चर्चा में थी, आदि शंकराचार्य, इससे क्वेश्चन बनाया जा सकता है। लचित बोरफुकन, इनसे बनाया जा सकता है क्योंकि अभी इनको इनकी 400वीं जयंती मनाई गई। राजा राम मोहन राय, इनकी शायद 250वीं जयंती है, हाँ 250वीं जयंती मनाई गई। श्री अरबिंदो, इनकी 150वीं जयंती मनाई गई। छत्रपति शाहू जी महाराज की 100वीं जयंती मनाई गई। अल्लूरी सीताराम राजू की, इनकी भी 250वीं जयंती मनाई गई। और ये अल्लूरी सीताराम राजू इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक अभी मूवी भी बनी थी रामचरण तेजा की, जिसमें वो अल्लूरी सीताराम राजू का रोल किया था, आर आर आर, और इसको ऑस्कर भी मिला था, इसलिए ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं ये व्यक्तित्व और कुछ अन्य व्यक्तित्व जो चर्चा में थे। बौद्ध धर्म और जैन धर्म, ये तो इसका फेवरेट टॉपिक है, UPSC का सबसे फेवरेट टॉपिक अगर कल्चर में कहा जाए तो बौद्ध और जैन धर्म है। इन पे जो भी अवशेष मिले हैं, कुछ नए अवशेष मिले, इनको देखेंगे। मिसलेनियस टॉपिक में भारत में नौसेना परंपराएं, आपने न्यूज़ में पढ़ा होगा कि मोदी जी ने नौसेना का झंडा चेंज कर दिया, शिवाजी महाराज वाला जो झंडा था उसको एक्सेप्ट करवा लिया गया, ये चर्चा में था।
भारत के राजकीय राजकीय प्रतीक, भारतीय ध्वज संहिता में संशोधन किया गया है, इसको देखेंगे। भारत का राज्य प्रतीक जो भी है उनको देखेंगे। भारतीय मुद्रा शास्त्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। पाणिनि कोड ये काफ़ी न्यूज में था, लेकिन इसे ये समझ नहीं आता, क्वेश्चन शायद ही बनेगा इससे। सॉरी। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए अभी समय, प्रदेश दर्शन योजना, भौगोलिक संकेतक, इनसे क्वेश्चन काफ़ी समय से नहीं पूछा गया लेकिन पूछ सकते हैं। अन्य जी आई टैग जो भी न्यूज में रहे, कुछ फेस्टिवल्स ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बाली यात्रा, new year map of India, इसको देखेंगे। कुछ और महत्वपूर्ण त्यौहार उनको भी देखेंगे। पुरस्कार और अवार्ड्स जो भी मिले होंगे उनको देखेंगे। और सुर्खियों में रही जनजातियाँ, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियाँ। इसी लेक्चर में हम ये सारे टॉपिक डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम इन सभी टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज करेंगे, तो आपका करंट अफेयर की तैयारी अच्छे से हो जाएगी। यही इन्हीं करंट जो भी जितने टॉपिक हम पढ़ रहे हैं इनसे ही रिलेटेड कुछ एमसीक्यू, लेकिन पहले हम किसी कोई भी टॉपिक शुरू करने के पहले एमसीक्यू डिस्कस कर रहे थे, इस बार टॉपिक ख़त्म होने के बाद हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। भाई हम अपने पहले टॉपिक पर चलते हैं। हमारा पहला टॉपिक है मूर्तिकला और स्थापत्य कला। मूर्तिकला और स्थापत्य कला, और इसका सब टॉपिक है उड़ीसा मंदिर स्थापत्य कला। ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि उड़ीसा सरकार ने एक अध्यादेश जारी किया था जिसके तहत जो उड़ीसा के मुख्य मंदिर हैं उनको एक विशेष कानून के दायरे में लाना था। तो इस अध्यादेश का विरोध केंद्र सरकार ने किया था, इसलिए यह उड़ीसा स्थापत्य कला काफ़ी न्यूज़ में आ गया था। और एक अन्य घटना ने जिसमें उड़ीसा सरकार के जगन्नाथ मंदिर के चारों ओर व्यापक पैमाने पर सौंदर्यीकरण परियोजना के निष्पादन में कुछ कुप्रबंधन या भ्रष्टाचार की आपत्ति का आरोप लगाया गया था, इस कारण से यह न्यूज में था। ये देखते हैं कि जगन्नाथ भगवान जगन्नाथपुरी मंदिर का इतिहास क्या है। यह भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। इंग्लिश में एक शब्द होता है जगन्नाथ, जगरनॉट, वही जगन्नाथ शब्द से ही बना है, यानी कि विश्व के जो मालिक हैं वो क्या है, कौन है, श्री जगन्नाथ महाराज। इसका निर्माण, मंदिर का निर्माण बारहवीं शताब्दी में पूर्वी गंग वंश के प्रथम शासक राजा अनंत वर्मन चोडगंग देव ने करवाया था। नाम याद रखिएगा, राजा अनंत वर्मन चोडगंग देव। राजा अनंत वर्मन चोडगंग देव ये पूर्वी गंग वंश के पूर्वी गंग वंश के प्रथम शासक थे बारहवीं शताब्दी में, जिन्होंने जगन्नाथपुरी मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? राजा अनंत वर्मन चोडगंग देव।
इस स्थापत्य से संबंधित कुछ विशेष विवरण दिए गए हैं। यह कलिंग स्थापत्य शैली में निर्मित है। जगन्नाथ मंदिर का मुख्य मंदिर, जो ये मुख्य मंदिर है, ये मुख्य मंदिर है, ये कलिंग स्थापत्य शैली में निर्मित है। दिन के समय किसी भी दिन, दिन में किसी भी समय मुख्य मंदिर की छाया जमीन पर नहीं पड़ती। क्या आर्किटेक्ट रहा होगा जिसने ये बनाया है। समय की मतलब किसी भी समय जब तक धूप रहती है तब तक मंदिर की छाया जमीन पर नहीं पड़ती है। लेकिन वहीं जब लाइटिंग की जाती है, लाइटिंग की जाती है तब वो मंदिर की छाया ज़मीन पे पड़ने लगती है। लेकिन जो सूर्य की छाया, सूर्य का प्रकाश जब पड़ता है तो जगन्नाथपुरी मंदिर की छाया ज़मीन पर कहीं भी नहीं पड़ती है। इसमें पवित्र त्रिमूर्ति स्थापित की गई। इस मंदिर के अंदर मुख्य गर्भगृह में पवित्र त्रिमूर्ति स्थापित की गई है। उस त्रिमूर्ति में कौन-कौन है? श्री भगवान जगन्नाथ, देवी सुभद्रा और उनके बड़े भाई बलभद्र। इनकी तीन मूर्तियों को स्थापित किया गया है जो कि लकड़ी से निर्मित हैं। और ये प्रत्येक बारह, लगभग बारह साल में इन लकड़ी की मूर्तियों को चेंज कर दिया जाता है। जगन्नाथपुरी में जो पवित्र त्रिमूर्ति है उनको प्रत्येक बारह साल के अंतराल में चेंज कर दिया जाता है। ऐसा बोला जाता है कि ये जो लकड़ी की मूर्तियां हैं ये किसी कारणवश खराब होने लग जाती हैं, इससे इसलिए इनको चेंज कर दिया जाता है। मंदिरों पर नक्काशी मुख्य रूप से देवी देवताओं की ही है। मंदिर है तो देवी देवताओं की ही नक्काशी की जाएगी। यहाँ जगन्नाथ रथ यात्रा का आयोजन होता है, ये आप सभी जानते हैं, इसे रथ महोत्सव कहते हैं। जगन्नाथपुरी को यमनिका तीर्थ भी कहा जाता है। ये एक टर्म है यमनिका तीर्थ। यमनिका तीर्थ किसे कहा जाता है? जगन्नाथपुरी को। प्रवेश द्वार के सामने अरुणा स्तंभ या सूर्य स्तंभ है जो मूल रूप से कोणार्क के सूर्य मंदिर में था, वहां से इसको लाया गया है। क्या नाम है उसका? अरुणा स्तंभ या सूर्य स्तंभ। ये जगन्नाथपुरी मंदिर के प्रवेश द्वार पर है। यह मंदिर उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है। कौन सा? लिंगराज मंदिर। अब हम जगन्नाथ मंदिर का इतिहास देख चुके हैं, अब हम श्री लिंगराज मंदिर का इतिहास देख रहे हैं। यह भुवनेश्वर में स्थित है और भगवान शिव को समर्पित है। इसे स्वयंभू, स्वयं उत्पन्न शिवलिंग भी कहा जाता है। लिंगराज मंदिर को स्वयंभू शिव मंदिर भी कहा जाता है। स्वयंभू मतलब जो स्वयं जमीन के नीचे से प्रकट हुए हों उनको स्वयंभू शिव कहते हैं। इनकी इस मंदिर का निर्माण किसने प्रारंभ करवाया? सोमवंशी राजवंश के राजा ययाति केसरी। राजा ययाति केसरी ने दसवीं शताब्दी ईस्वी में इस मंदिर का कार्य प्रारंभ करवाया और ग्यारहवीं शताब्दी तक कार्य चलता रहा, जिसमें राजा लाल तेंदु केसरी ने इसका निर्माण कार्य संपन्न करवाया। दसवीं शताब्दी में लिंगराज मंदिर का निर्माण शुरू हुआ और ग्यारहवीं शताब्दी में संपन्न हुआ। शुरू करवाया ययाति केसरी ने और संपन्न करवाया लाल तेंदु केसरी ने।
स्थापत्य से संबंधित इसका जो विवरण दिया गया है उसको देख लेते हैं। यह भी कलिंग स्थापत्य की सर्वोत्कृष्ट सर्व, सर्वोत, सर्वोत्कृष्टता का प्रतिनिधित्व करता है लिंगराज मंदिर कलिंग स्थापत्य कला का। इस चार खंडों में विभाजित है। गर्भगृह में यज्ञशाला, भोग मंडप और नाट्यशाला। गर्भगृह में क्या होता है, इसमें मुख्य मूर्ति स्थित होती स्थित होती है। जैसे लिंगराज मंदिर शिव को समर्पित है, भगवान शिव को समर्पित है, तो गर्भगृह में भगवान शिव की मूर्ति होगी। यज्ञशाला प्रार्थना करने के लिए, यज्ञ हवन करने के लिए यज्ञशाला, भोग मंडप अर्पण के लिए कक्ष, यानी कि यहाँ पे इनके लिए ईश्वर के लिए जो भी अर्पण किया जाता है, डांस वगैरह या कि भोजन वगैरह, प्रसाद वितरण वगैरह जो भी होता है वो भोग मंडप में होता है। नाट्यशाला नृत्य के लिए कक्ष, यहाँ पे एक नृत्य के लिए भी कक्ष, मनोरंजन के लिए भी बनाया गया है, जो कि ईश्वर का ही मनोरंजन होता है। इसकी अन्य मुख्य विशेषताएं कौन सी हैं? लिंगराज मंदिर की अन्य मुख्य विशेषताएं, यह शैव और वैष्णव संप्रदायों के समन्वय का प्रतीक है। उड़ीसा का लिंगराज मंदिर शैव और वैष्णव संप्रदायों के समन्वय का प्रतीक है। शिवलिंग को हरिहर के नाम से भी जाना जाता है। लिंगराज मंदिर में जो स्वयंभू शिवलिंग है उनको हरिहर के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर परिसर चार दीवारी से घिरा हुआ है। इसमें लगभग पचास छोटे मंदिर हैं। इनमें से एक देवी पार्वती को भी समर्पित है। अब देख लेते हैं कलिंग स्थापत्य कला के बारे में थोड़ा। कलिंग स्थापत्य कला क्या है? यह नागर शैली की एक उपशैली है। इमारत, इसमें कौन सा पत्थर यूज किया जाता है? सैंडस्टोन। कलिंग स्थापत्य कला शैली में सैंडस्टोन जनरली यूज किया जाता है और यह नागर शैली की एक उपशैली है। तीन शैली होती हैं, एक होती है बेसर, नागर और द्रविड़। आप इनको याद रखना है तो आप इनको ऐसे याद रख सकते हैं। आप पूरा इनका सीक्वेंस याद कर लीजिए, बेसर, नागर और द्रविड़। जो उत्तर भारत की मंदिर है, आप नॉर्थ से साउथ में आएंगे, नॉर्थ टू साउथ, तो उत्तर भारत के मंदिर अधिकतर बेसर शैली में निर्मित हैं। उसके बाद जो मध्य भारत आता है उसमें नागर शैली में निर्मित है और दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली में निर्मित है। तीन मुख्य शैलियाँ होती हैं भारत में, मतलब भारतीय स्थापत्य कला की एक बेसर, नागर और द्रविड़। इनको आप सीक्वेंस से याद कर लीजिए और फिर north to to south set कर दीजिए। जनरली ऐसा ही होता है, हर जगह नहीं होता लेकिन जनरली ऐसा ही होता है, अधिकतर क्वेश्चन में इसे सॉल्व हो जाता है।
इनकी कुछ विशेषताएं हैं। मंदिर तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है रेखा देउल, पीढ़ा देउल, खाखरा देउल, और चौथा अगर होता तो सन्नी देउल हो जाता। लेकिन रेखा देउल, पीढ़ा देउल और खाखरा देउल, ये तीन प्रकार के मंदिर होते हैं। देउल, रेखा देउल और पीढ़ा देउल ये जो जेंट्स देव होते हैं, पुरुष ईश्वर होते हैं, पुरुष भगवान होते हैं, उनके लिए समर्पित होता है। जैसे विष्णु, सूर्य और शिव, इनको इन इनके मंदिरों से समर्पित है रेखा देउल और पीढ़ा देउल, ये याद रखिएगा। और खाखरा देउल, खाखरा देउल चामुंडा और दुर्गा मंदिरों से जुड़ा हुआ, यानी कि ये जो स्त्री देवी हैं उनको समर्पित है, देवी देवियों को समर्पित है खाखरा देउल। अब अगर आपको इसमें कन्फ्यूजन हो रहा हो कि खाखरा देउल किसको समर्पित है और पीढ़ा देउल किसको समर्पित है, तो खाखरा से याद रखिएगा कि जितने लोग तारक मेहता का शो देखे होंगे उसमें खाखरा कौन बनाता है? दया बहन, दया खाखरा बनाती है। और दया कौन है? देवी है, स्त्री है। तो ये किसको समर्पित होगा? खाखरा स्त्रियों को समर्पित होगा। तो वो जो देवी हैं उनको समर्पित है खाखरा देउल, ये याद रखिएगा। इससे एमसीक्यू बना सकता है खाखरा देउल, रेखा देउल और पीढ़ा देउल से कि ये किसको समर्पित है। मूल रूप से एक मंदिर दो भागों में बना होता है। इनका एक भाग शिखर, शिखर यानी कि देउल, और दूसरा भाग सभा कक्ष जिसे जगमोहन कहते हैं। सभा कक्ष को जगमोहन कहते हैं और शिखर को देउल कहते हैं। जैसे रेखा देउल तो रेखा शिखर, पीढ़ा देउल पीढ़ा शिखर, खाखरा देउल खाखरा शिखर। तो खाखरा देउल मतलब खाखरा शिखर यानी कि जो देवी को समर्पित मंदिर है उसका शिखर। नक्काशी इसमें क्या है? देउल और जगमोहन दोनों संरचनाओं की दीवारों को भव्य रूप से स्थापत्य रूपांकनों या आकृतियों की प्रचुरता के साथ तराशा जाता है। रेखा देउल और खाखरा देउल ये गर्भगृह होते हैं। इसमें पहले हम बता चुके हैं कि रेखा देउल और खाखरा देउल ये गर्भगृह होते हैं। और जो मंदिर का शिखर होता है, जैसे ये मान लेते हैं गर्भगृह है, तो मंदिर का जो शिखर होगा गर्भगृह के ऊपर ही बनाया जाता है। और पीढ़ा देउल क्या है? इसमें नृत्य और प्रसाद अर्पण, नृत्य नृत्य और प्रसाद अर्पण सभा कक्ष शामिल होते हैं। पीढ़ा देउल में पीढ़ा को जनरली गाँव में पीढ़ा को इसको चौकी भी बोलते हैं, जिसमें बैठा जा, बैठा जाता है। तो इसी में फिर बैठ के नृत्य वगैरह देखेंगे, प्रसाद खाएंगे लोग। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि पीढ़ा देउल में बैठना है। ये किससे संबंधित है? नृत्य मंडप और भोग मंडप यानी कि प्रसाद अर्पण सभा कक्ष से संबंधित है। और कलिंग शैली से संबंधित कुछ स्मारक हैं या उपनागर शैली से कौन से हैं? कोणार्क का सूर्य मंदिर, पुरी का जग, श्री जगन्नाथ मंदिर, भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर और भुवनेश्वर में ही एक लक्ष्मणेश्वर मंदिर है। ये सभी कलिंग स्थापत्य कला के उदाहरण हैं।
अन्य कुछ सुर्खियां न्यूज़ में थी। एक असुरगढ़ काफ़ी न्यूज़ में था। ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि यहाँ पे कुछ किलेबंद पुरानी बस्तियाँ मिली हैं। उड़ीसा के प्रमुख किलेबंद पुरानी बस्तियाँ मिली हैं कहाँ पे? असुरगढ़ में। और जो पहले माना जाता था कि लगभग 1500 साल पुरानी बस्तियाँ हैं, वो उससे भी ज़्यादा पुरानी निकली हैं। उड़ीसा की सबसे पुरानी किलेबंद बस्ती असुरगढ़ में मिली है, जो कि 9वीं शताब्दी ईसा पूर्व है। पुरातत्वविदों ने इसकी स्थिति निर्धारित करने के लिए accelerated mass spectrometry radio, accelerated mass accelerated mass spectrometry radio तो कार्बन तकनीक का उपयोग किया था। यह तकनीकी परमाणु भार यानी परमाणु द्रव्यमान के अंतर के आधार पर अलग अलग प्रकार के परमाणु में विभेद करती है। अन्य प्राचीन स्थल हैं उड़ीसा में जो मिले हैं, उनमें है शिशुपालगढ़ जो कि भुवनेश्वर के निकट है, जौगढ़ जो कि ऋषिकुल्या घाटी जंगम जिला में एक किलेबंद बस्ती है जौगढ़, और खल खलक टपकना टपटना क्या है इसका उच्चारण नहीं सही से आ रहा है, खलकट पटना, इसको ऐसे पढ़िए खलकट पटना, ये पुरी में है, और मणि का मणिक पटना ये भी पुरी के पास ही स्थित है। खलकट पटना, मणिक पटना, जौगढ़ और शिशुपालगढ़ ये उड़ीसा के अन्य प्राचीन ऐतिहासिक जगह हैं। और इस खोज, ये जो खोज हुई है असुरगढ़ की, इसके मुख्य निष्कर्ष क्या निकले हैं, इसमें से ऐसा जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने उड़ीसा के सांस्कृतिक विकास क्रम को तीन चरणों में बांटा है। लौह युग, प्रारंभिक ऐतिहासिक या प्राचीर चरण, और उत्तरवर्ती चरण या बसावट का पतन यानी कि प्राचीर वगैरह जहाँ से ढहना शुरू हो गई। लौह युग का शुरुआत मानते हैं कि नौवीं शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक था लौह युग का शुरुआत। और प्रारंभिक ऐतिहासिक चरण जहाँ पे ये जो किला वगैरह बनना शुरू हुए वह दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पहली शताब्दी ईस्वी तक स्टार्ट हुआ इनका। और उत्तरवर्ती चरण दूसरी शताब्दी से तीसरी तीसरी से चौथी शताब्दी ईस्वी तक इनका जो बसावट थी उनका पतन होने लगा था। अवशेष क्या मिले हैं? मूंगा, लाजवर्त, कार्नेलियन, कांच, जैस्पर, गार्नेट, सीप, सुलेमानी पत्थर जिसको एगेट भी कहते हैं, दूधिया क्वार्ट्ज, टेराकोटा, चीनी मिट्टी, सेल खड़ी आदि इनसे रिलेटेड भी कुछ अवशेष मिले हैं तथा ठीकरों एवं पत्थरों से बने गोलाकार डिस्क भी प्राप्त हुए हैं असुरगढ़ से। समकालीन स्थलों की तुलना में जल प्रबंधन की अत्यधिक कुशल अभियांत्रिकी की गई है, जैसे धौलावीरा में की गई थी, उसी तरह जैसे लगभग असुरगढ़ में भी जल प्रबंधन की कुशल अभियांत्रिकी की गई है, इंजीनियरिंग की गई है।
अन्य इससे क्या मिले हैं, उत्खनन की महत्वपूर्ण प्राप्तियां क्या हैं? यहाँ पे पंचमार्क सिक्के, टोकन जो चांदी और तांबा धातुओं के मिश्रण से बने हैं, पंचमार्क सिक्के और यानी कि आहत सिक्के और चांदी व तांबा धातुओं के मिश्रण से बने हुए टोकन भी प्राप्त हुए हैं। इनके अलावा तांबे से बनी शेर की लघु मूर्ति, सोने की चेन, टेराकोटा की मुहरें भी प्राप्त हुए हैं। अगर एग्जाम में एमसीक्यू बनाता है क्या स्वर्ण आभूषण मिले हैं, तो हाँ स्वर्ण आभूषण आभूषण मिले हैं। चांदी के सिक्के, हाँ चांदी भी मिली है, तांबा भी मिला है और पंचमार्क सिक्के तो मिले हैं। टेराकोटा की भी मुहरें प्राप्त हुई हैं असुरगढ़ से। हमारा दूसरा टॉपिक है होयसल मंदिर। अब होयसल स्थापत्य कला के बारे में देखेंगे। पहले देख लेते हैं कि इसको न्यूज में क्यों है, क्योंकि 2022-23 के लिए विश्व विरासत सूची में शामिल करने है शामिल करने हेतु भारत की ओर से आधिकारिक तौर पर कर्नाटक के बेलूर में स्थित चेन्नकेशव मंदिर, चेन्नकेशव मंदिर, हेलीबिड स्थित होलेश्वर मंदिर और सोमनाथपुर स्थित केशव मंदिर को नामांकित किया गया है विश्व विरासत सूची में शामिल किए जाने हेतु। भारत सरकार द्वारा नामित किया गया किन किन को? चेन्नकेशव मंदिर, होलेश्वर मंदिर और सोमनाथपुर में स्थित केशव मंदिर। ये होयसल स्थापत्य कला के बारे में देख लेते हैं। यह वेसर शैली में है या मिश्रित मिश्रित शैली में है? स्थापत्य की शैली कौन सी है? मिश्रित या वेसर शैली। इमारती पत्थर, सोप स्टोन या अपेक्षाकृत मुलायम पत्थर होता है, वो इसमें होयसल स्थापत्य कला में यूज किया जाता है। इसका टाइम पीरियड क्या है? यह दसवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच में विकसित हुआ है होयसल स्थापत्य कला। इनकी कुछ अद्वितीय विशेषताएं हैं। तारकीय योजना, ये स्टार शेप में इन मंदिरों को दिखाया जाता है। जैसे ये है तो यहाँ पे सेंट्रल पिलर्ड हॉल होगा और स्टार के जैसे बाहर निकले हुए सब्सिडरी मंदिर होंगे। इस, इसमें क्या तारकीय योजना है, तारकी तारे तारे की तरह दिखाई देते हैं इन मंदिरों की योजना। इसमें होयसल स्थापत्य कला में नक्काशी इसमें बारीक देखी जाती है, देवताओं को के आभूषण बारीक रूप से नक्काशी की जाती है और निचले भाग पर जानवरों और अन्य वनवासियों तथा उनके ऊपर देवताओं की विशाल मूर्तियों का भी उत्कीर्णन किया जाता है। मूर्तियाँ मतलब मूर्तियाँ किस चीज़ से प्रेरित होती हैं? यहाँ मंदिर के भीतर की मूर्तियाँ रामायण, महाभारत और भागवत पुराण जैसे दृश्यों को दर्शाती हुई दिखाई प्रतीत होती हैं। एक जो होलेश्वर स्थापत्य कला है वह एक दोहरा भवन होता है जिसमें मंडप के लिए एक बड़ा कक्ष है। यह कक्ष नृत्य और संगीत का कार्यक्रम आयोजन करने के लिए था। प्रत्येक भवन से पहले एक नंदी मंडप होता है। मंडप खुले और बंद दोनों मंडप पाए जा सकते हैं। मंडपों में गोलाकार स्तंभ हैं। होयसल स्थापत्य कला की बात करते हैं कि तो मंडप मंडपों में गोलाकार स्तंभ होते हैं और मंडप की छत पौराणिक आकृतियों और पुष्प आकृतियों से अलंकृत है।
होयसल मंदिरों में विमान भीतर से सरल है, यानी कि जो अंदर है गर्भगृह है जैसे, तो उसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा नक्काशी नहीं की गई है, सरल है, लेकिन बाहर से उन्हें भव्य रूप से अलंकृत किया गया। ये होयसल मंदिरों की एक इम्पॉर्टेंट विशेषता, इसको याद रखिएगा, भीतर से सरल है लेकिन बाहर से भव्य रूप से अलंकृत किया गया है। ऐसा जनरली लोग भी करवाते हैं कि घर के भीतर एकदम सामान्य रहता है लेकिन बाहर इतना चमक धमक करवा देते हैं कि लोगों को लगे कि हाँ कोई हस्ती है ये। ऐसा होयसल स्थापत्य कला में भी था, भीतर से बहुत ज़्यादा डिजाइन नहीं की गई और बाहर भव्य भव्यता के रूप में अलंकृत किया गया था। विमान वह बिंदु है जहाँ सबसे पवित्र स्थल मौजूद होता है, और सबसे पवित्र स्थल क्या होता है? किसी भी मंदिर का गर्भगृह सबसे पवित्र स्थल होता है। इसी के ऊपर जो चोटी आप देखते होंगे मंदिरों में, वो कहलाती है विमान। धार्मिक विषय वस्तु क्या है? यह मंदिर शैव परंपरा का अनुसरण करता है। होयसल मंदिर किसका अनुसरण करते हैं? यह शैव परंपरा का अनुसरण करते हैं, किंतु इसमें जैन परंपरा की मूर्तियों के साथ साथ वैष्णव और शाक्त परंपरा की विषय वस्तु भी देखी जा सकती है। होयसल मंदिर से स्थापत्य कला से संबंधित कौन कौन से मुख्य मंदिर हैं? चेन्नकेशव मंदिर जो कि बेलूर में स्थित है, होयलेश्वर मंदिर हलेबिडु में स्थित है और केशव मंदिर ये सोमनाथपुरा में स्थित है। होयसल मंदिरों के बारे में देख लेते हैं कि इसे पवित्र स्मारक 2014 से यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था। ये संरक्षित स्मारक हैं और इन स्मारकों का संरक्षण और रख रखाव एएसआई द्वारा किया जाता है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा। विश्व धरोहर स्थल की सूची के बारे में देख लेते हैं कि ये है क्या। ये ऐस, ऐसी स्थलों की सूची है जिन्हें उनके विशेष सांस्कृतिक या भौतिक महत्व के कारण यूनेस्को द्वारा सूचीबद्ध किया जाता है। विश्व धरोहर स्थलों की सूची को अंतर्राष्ट्रीय विश्व धरोहर कार्यक्रम द्वारा तैयार किया जाता है। उन्नीस सौ चौरानवे में विश्व धरोहर समिति ने एक प्रतिनिधि, संतुलित और विश्वसनीय विश्व धरोहर सूची तैयार करने के लिए वैश्विक रणनीति निर्मित की थी। इस रणनीति का निर्माण उन्नीस सौ बहत्तर के कन्वेंशन का अनुपालन करते हुए किया गया था। धरोहर स्थल तीन प्रकार के होते हैं, सांस्कृतिक, प्राकृतिक और मिश्रित। सांस्कृतिक, प्राकृतिक और मिश्रित प्रकार के धरोहर स्थल होते हैं। भारत में 40 विश्व धरोहर स्थल हैं, इनमें से 32 सांस्कृतिक प्रकृति के हैं, सात प्राकृतिक प्रकृति के हैं और एक मिश्रित स्थल है। अब उन जो मंदिर अभी हम लोग ने डिस्कस किया, जैसे चेन्नकेश्वर मंदिर, होयलेश्वर मंदिर और केशव मंदिर, इनके बारे में देख लेते हैं। चेन्नकेश्वर मंदिर किसको समर्पित है? यह एक कुट अर्थात पवित्र स्थल वाला मंदिर है और यह भगवान विष्णु को समर्पित है।
होयलेश्वर मंदिर यह दो, यह द्विकूट या दो पवित्र स्थलों वाला मंदिर है और यह शिव को समर्पित है। ये एक कूट का मतलब क्या है कि इसमें एक ही चोटी होती है, मंदिर में है, ये मंदिर है, इसमें एक ही चोटी होती है। अब ये द्विकूट मंदिर मतलब ये एक मंदिर है, यहाँ पे बना देते हैं, ये मंदिर है, इसमें ये ऐसे दो दो चोटियाँ होती हैं मंदिर में ही, गर्भगृह के ऊपर, वो कहलाता है क्या, द्विकूट मंदिर, जो कि होलेश्वर मंदिर की विशेषता है। एक पवित्र स्थल राजा विष्णुवर्धन का और दूसरा उनकी पत्नी शांताला को समर्पित है, इसलिए इसे सातलेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। केशव मंदिर यह तीन रूपों में भगवान कृष्ण को समर्पित एक त्रिकूट मंदिर है, जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल। ये तीन रूपों में केशव मंदिर में इनकी पूजा होती है, जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल। तो उसके लिए तीन कूट बना दिए जाएंगे मंदिर में ही। इनका निर्माण किसने करवाया? चेन्नकेशव मंदिर विजुअल है आपको, हाँ, चेन्नकेशव मंदिर, इसका निर्माण 1117 ईस्वी में राजा विष्णुवर्धन द्वारा करवाया गया और इसमें उत्तर पश्चिम में वीर बल्लाल द्वितीय द्वारा एक सीढ़ीदार जलाशय का निर्माण करवाया गया। विष्णुवर्धन द्वारा करवाया गया 1117 ईस्वी में चेन्नकेश्वर मंदिर का। होयलेश्वर मंदिर का भी राजा विष्णुवर्धन ने ही निर्माण करवाया, लेकिन केशव मंदिर का राजा नरसिंह तृतीय ने इसका निर्माण करवाया था और ये विष्णु को समर्पित है। विष्णु यानी भगवान कृष्ण के ही, मतलब कृष्ण जी विष्णु के ही अवतार माने गए हैं, जिन्हें जनार्दन, केशव या वेणुगोपाल के नाम से भी जाना जाता है। चेन्नकेशव मंदिर में तराशे गए बाहरी भाग में दैनिक जीवन, संगीत, नृत्य दृश्यों को वर्णित किया गया है। यह विष्णु के जीवन के पुनः और उनके पुनर्जन्म से संबंधित कहानियों के विवरण करते हैं। इसमें जैन धर्म, बौद्ध धर्म के चित्र भी शामिल हैं। मंदिर के गर्भगृह में कृष्ण की मूर्ति है चेन्नकेशव मंदिर में, और होयलेश्वर मंदिर में चेन्नकेश्वर मंदिर और केशव मंदिर, ये दोनों कृष्ण जी को समर्पित हैं, विष्णु जी को समर्पित हैं, और होलेश्वर मंदिर शिव जी को समर्पित है। हेलीबीड में एक दीवार वाला परिसर है। इसमें होलेश्वर काल के तीन जैन बसंदियाँ या मंदिर भी हैं। साथ साथ एक सीढ़ीदार कुआं भी है। मंदिर के भीतर रामायण, महाभारत, भगवत पुराण के दृश्य दिखाए गए हैं। और केशव मंदिर ये सेल खड़ी से बना हुआ है। केशव मंदिर सेल खड़ी से बना है और खराद से बनाए गए स्तंभों, संतुलित स्थापत्य कला, जटिल मूर्ति कला से के लिए जाना जाता है। इनके अंदर मिली मूर्तियां भगवान विष्णु, भगवान गणेश, देवी लक्ष्मी और सरस्वती जी को समर्पित हैं।
और चेन्नकेशव मंदिर में याग, यह यागची नदी के तट पर निर्मित है। और होयलेश्वर मंदिर यह मूल रूप से हलेबिड को द्वार समुद्र कहा जाता है। हलेबिड को द्वार समुद्र कहा जाता है, जिसका आशा है एक बड़ा जल भंडार, उसके किनारे ये निर्मित है। कावेरी नदी के तट पर स्थित है केशव मंदिर। केशव मंदिर कावेरी नदी के तट पर स्थित है। अन्य मौलवी द्वारा कुरान के अंश पढ़ने के बाद से चेन्नकेशव मंदिर में रथोत्सव स्टार्ट हुआ और यह पूजा स्थल के रूप में उपयोग नहीं किया। केशव मंदिर पूजा स्थल के रूप में उपयोग नहीं किया जाता है क्योंकि यहाँ मूर्तियों को खंडित कर दिया गया था। पता नहीं ये मुस्लिम सल्तनत के हमलावर आते ही कहे थे, मूर्तियाँ ही खंडित करने के लिए आते थे। अब होयसल राजवंश के बारे में देख लेते हैं। इनका संस्थापक का नाम क्या है? होयसल राजवंश के संस्थापक नृपकाम द्वितीय हैं। इनका नाम याद रखिएगा, होयसल राजवंश के संस्थापक नृपकाम द्वितीय, नृपकाम द्वितीय होयसल राजवंश के संस्थापक। अब होयसल राजवंश के संस्थापक हो गए नृपकाम द्वितीय। इनके प्रमुख शासक विष्णुवर्धन राय, ये आरंभ में जैन धर्म के अनुयायी थे और बाद में यह रामानुजाचार्य से प्रभावित होकर वैष्णव धर्म अपना लिए। कौन? विष्णुवर्धन। दूसरे प्रमुख शासक वीर बल्लाल द्वितीय, होयसलों को चालुक्य की अधीनता से मुक्त कराया था। होयसलों को चालुक्यों की अधीनता से मुक्त कराया था वीर बल्लाल द्वितीय ने। और तीसरे महत्वपूर्ण शासक हैं नरसिम्हा तृतीय, ये अंतिम शासक थे। होयसल राजवंश के अंतिम शासक नरसिम्हा तृतीय थे। प्रमुख नगर, इनकी राजधानी नगर बेलूर, जिसे बाद में द्वार समुद्र स्थानांतरित कर दिया गया था, जो कि द्वार समुद्र क्या है, आधुनिक हलेबीड को ही द्वार समुद्र कहा जाता था। इनकी आय के स्रोत क्या थे? ये कर एकत्र करते थे। किससे कर एकत्र करते थे? कि जो तालाब, जलाशय, नहरें और कुओं सहित सिंचाई प्रणालियाँ जो बनाई गई हैं उन पे कर एकत्र किया जाता था। और इनके प्रमुख स्रोत क्या था? कृषि आधारित अर्थव्यवस्था से राजस्व प्राप्त होता था। तो ये जो जलाशय, नहर, कुएं हैं, ये सारी कृषि आधारित अर्थव्यवस्था के ही अंग हैं। इस दौरान कन्नड़ और संस्कृत साहित्य का विकास हुआ था। कन्नड़ और संस्कृत भाषा का व्यापक स्तर पर प्रयोग होता था। प्रशासन, प्रशासन में महिलाओं को महत्व दिया जाता था। वरिष्ठ मंत्रों को पंच प्रधान कहा जाता था। जो वरिष्ठ मंत्री होते थे उनको पंच प्रधान कहा जाता था। विदेश मामले के जिम्मेदार मंत्री को संधि विग्रह कहा जाता था। ये टर्मिनोलॉजी याद रखिएगा। होयसल, होयसल राजवंश के शासनकाल में जो विदेश मंत्री के जिम्मेदार होते, जैसे अभी विदेश मंत्री एस जयशंकर हैं, एस जयशंकर हैं, तो इनको क्या कहा जाता, अगर ये होयसल राजवंश के शासनकाल में होते तो इनको क्या कहा जाता, ना विदेश मंत्री ना कहा जाता, इनको कहा जाता संधि विग्रही, यानी कि संधि को जोड़ने या तोड़ने वाला विदेशों से, संधि विग्रही।
प्रमुख खजांची को महाभंडारी, ये तो गेस ही कर लेगा कोई भी, महाभंडारी या हिरण्य भंडारी कहा जाता था। हिरण्य जन, जनरली स्वर्ण के लिए प्रयुक्त होता है हिरण्य शब्द। ये सभी मिलकर उच्च स्तर का प्रशासन संभालते थे। प्रमुख दंडनायक, एक और इम्पोर्टेंट टर्म है इसमें, प्रमुख दंडनायक और सेना प्रमुख दंडनायक और होयसल राज दरबार में मुख्य न्यायाधीश धर्माधिकारी का। सेना प्रमुख को जो चीफ ऑफ आर्मी होता था उसको दंडनायक कहते थे, और जो मुख्य न्यायाधीश होता था जैसे सीजेआई हैं तो उनको धर्माधिकारी कह, कहा जाता था। हालांकि अब जो सीजेआई हैं वो धर्माधिकारी जैसा कोई काम करते नहीं हैं। सामाजिक धार्मिक परिस्थितियां, अलग अलग धर्मों के प्रति उदार व्यवहार किया जाता था। शिक्षा के कई केंद्र स्थापित किए जाते थे। होयसल शासनकाल के दौरान शैव, वैष्णव, जैन, बौद्ध धर्म का पालन करते थे। तीन दार्शनिकों बसवन्ना, माधवाचार्य और रामानुजाचार्य से प्रभावित थे। होयसल राजवंश के जो शासक थे वे तीन दार्शनिकों से प्रभावित थे, बसवन्ना, माधवाचार्य और रामानुजाचार्य से। भारतीय जाति प्रथा, देवदासी प्रथा और, और स्वैच्छिक रूप से सती होने की प्रथा प्रचलित थी। होयसल राजवंश को विजयनगर वंश ने पराजित किया था। आगे चलकर होयसल राजवंश को विजयनगर वंश ने पराजित कर दिया था। चोलकालीन मूर्तियां, अगला टॉपिक है चोलकालीन मूर्तियां। ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि तमिलनाडु ने चोलकालीन कांस्य की छह उत्कृष्ट मूर्तियों को वापस लाने के लिए अमेरिकी अधिकारियों को दस्तावेज प्रस्तुत किए थे। ये चोरी हो गई थी मूर्तियां। ये ये मूर्तियां कल्लाकुरिची जिले के वीर चोलपुरम के ना, नरेश्वर शिवान मंदिर की हैं। इस मंदिर का निर्माण चोल राजवंश के शासक राजेंद्र चोल प्रथम ने करवाया था। कौन सा मंदिर? नरेश्वर शिवान मंदिर। नरेश्वर शिवान मंदिर, इसका निर्माण राजेंद्र चोल प्रथम ने करवाया था। इन मूर्तियों को 1960 के दशक में भारत से चोरी कर लिया गया था और अमेरिका, ब्रिटेन, पता नहीं कहाँ कहाँ भेज देते हैं चोरी करके। चोरी की गई छह मूर्तियों में त्रिपुरांतकम, त्रिपुर सुंदरी, नटराज, दक्षिणामूर्ति, वीणाधार, वीणाधारा, संत सुर, संत सुंदरार तथा उनकी पत्नी परवई नचियार की प्राचीन पंचलौह मूर्तियां शामिल हैं, जो कि जिन्हें चोरी करके विदेश भेज दिया गया था। राजेंद्र चोल प्रथम के बारे में देख लेते हैं। इनका जो भी समय टाइम पीरियड क्या है, 1014 से 44 ईस्वी के बीच में, 1014 से 1044 ईस्वी के बीच में है। यह गजराज चोल के पुत्र थे। उन उसने गंगाई कोंड चोल की उपाधि धारण की थी। गजराज ने गंगाई कोंड चोल की उपाधि धारण की थी।
उसने कला, धर्म और साहित्य में अमूल्य योगदान दिया था। पाल राजा महिपाल पर विजय के बाद उसने गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर का निर्माण करवाया था। राजेंद्र चोल ने गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की। उपाधि किस लिए धारण की थी? क्योंकि उसने पाल राजा महिपाल पर विजय प्राप्त की थी, तब उसने गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की थी और गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर का भी निर्माण करवाया था राजेंद्र चोल प्रथम ने। उसने परकेसरी युद्धमल की भी उपाधि हासिल की थी, परकेसरी और युद्धमल की भी उपाधि धारण की थी। पंचलौह शिल्प क्या होता है? अभी हमने इसको देखा कि जो चोरी की गई मूर्तियां हैं वह पंचलौह मूर्तियों से निर्मित हैं, पंचलौह मूर्तियां कहलाती हैं। अब ये पंचलौह क्या है? यह पंचलौह शिल्प शास्त्रों द्वारा निर्धारित पारंपरिक पांच धातुओं का मिश्रण होता है। इन मूर्तियों का निर्माण लुप्त मोम की ढलाई तकनीक का उपयोग करके किया जाता था। चोल चोल मूर्ति कला के बारे में देख लेते हैं। चोल काल अपनी धातु मूर्ति कला के लिए प्रसिद्ध है। आप जो नटराज की मूर्तियां देखते हैं, जितनी भी नटराज की मूर्तियां देखते हैं, ये अधिकतर चोल काल से ही मतलब प्रेरित होकर बनाई जाती हैं। चोल स्थापत्य कला का ही एक अंग है क्या? नटराज की मूर्तियां। इस काल की कांस्य प्रतिमाओं का निर्माण सेरे परड्यू या लुप्त मोम की ढलाई तकनीक के द्वारा किया जाता था। यह धातु ढलाई की एक विधि है। <clears throat> इसके तहत पिघली हुई धातु को मोम मॉडल के माध्यम से बनाए गए सांचे अथवा आकार में डाला जाता है। जब सांचा बन जाता है तो मोम पिघल के बाहर आ जाता है। तो गर्म कर देते हैं उसको, मूर्ति को, चूँकि ये धातु से बनाई जाती है, इसको गर्म कर देते हैं। जैसे ये टेम्परेचर होता है उसका मोम पिघल के बाहर आ जाता है। चोल स्थापत्य कला के बारे में देखते हैं। चोल स्थापत्य कला मुख्य रूप से द्रविड़ शैली में निर्मित की जाती थी। इसमें इमारती पत्थर, ग्रेनाइट और नीस यूज किया जाता था। ग्रेनाइट और नीस यूज किया जाता था। चोल कालीन स्थापत्य कला में द्रविड़ शैली कहला, द्रविड़ शैली द्वारा निर्मित थी चोल स्थापत्य कला और इसका विकास काल आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच माना जाता है। ये किससे प्रभावित थे? मतलब ये जो चोलकालीन स्थापत्य कला किससे प्रभावित है? ये पल्लवों, पल्लव शासक जो थे और अन्य समकालीन शासक की जो स्थापत्य कला थी जिनके शासनकाल में, उनसे प्रभावित थे चोलकालीन स्थापत्य कला। मंदिर का वर्गीकरण किया गया था, जैसे विजयालय जैसे आरंभिक मंदिर पल्लव स्थापत्य कला से प्रारंभ से प्रभावित थे। जो आरंभिक मंदिर थे जैसे विजा विजयालय, यह पल्लव स्थापत्य कला से प्रभावित थे। और जो बाद के मंदिर हैं जैसे बृहदेश्वर मंदिर, गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर, यह चालुक्य संस्कृति से प्रभावित थे। बाद के मंदिर चालुक्य से, प्रारंभ के मंदिर पल्लव स्थापत्य कला से प्रभावित थे। इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? नागर शैली के मंदिरों के विपरीत, ये नागर शैली के मंदिरों के विपरीत मंदिर एक ऊंची चार दीवारी से घिरे हुए थे। इसका मतलब क्या है? यहाँ पे दो इन्फॉर्मेशन मिलती है कि नागर शैली में, संभव है कि ये आपको विजुअल होगा।
जूम कर देते हैं। नागर शैली में मंदिर जो होते थे वह ऊंची चार दीवारी से घिरे हुए नहीं होते थे। नागर शैली के जो मंदिर होते थे वह ऊंची चार दीवारी से घिरे हुए नहीं होते थे, लेकिन जो द्रविड़ शैली के मंदिर हैं वह ऊंची चार दीवारी से घिरे हुए थे। मंदिर की अन्य प्रमुख विशेषताओं में मुख्य प्रवेश द्वार पर एक शिखर जिसे गोपुरम कहते हैं, एक द्वार मंडप व इसके निकट स्थित दो प्रार्थना सभा कक्ष जिन्हें मंडप कहते हैं। अंतराल, ये अंतराल यानी कि जो एक बीच में स्पेस दिया जाता है उसको वेस्टिब्यूल कहते हैं इंग्लिश में, और मुख्य मंदिर का शिखर जिसे विमान कहते हैं, और आंतरिक गर्भगृह शामिल है। इनमें कौन-कौन सी संरचनाएं हैं? एक तो ऊंची चार दीवारी, ये मुख्य विशेषता है द्रविड़ की, और इसमें दो प्रार्थना सभा कक्ष, दो मंडप होते हैं और एक बीच उनके बाद में फिर एक अंतराल होगा, स्पेस होगा, फिर मुख्य मंदिर होगा, मुख्य मंदिर का शिखर होगा जिसे विमान कहते हैं, और उसी विमान के नीचे गर्भगृह स्थित होगा। यहाँ पे इस फ्लो चार्ट में इनका एक ओवरव्यू दिया गया है, टॉप व्यू, टॉप व्यू से इनको दिखाया गया है। जैसे एक जलाशय स्थित होगा, गर्भगृह है, गर्भगृह के ऊपर ही ये विमान है, ये इसकी चोटी है मंदिर की। आप इसको टॉप व्यू से देखने की कोशिश करिए। गर्भ, ये ऐसा मान लीजिए कि ये जो उसकी परछाई जा रही है वो पड़ रही है, और ये अंतराल इसके बीच में स्पेस दिया जाए, गर्भगृह और मंडप के सभा कक्ष के बीच में स्पेस दिया जाता है, ये है स्पेस उसका। फिर सभा कक्ष स्थापित की जाएगी, फिर छोटे-छोटे देवालय इसके दोनों ओर स्थापित किए जाते हैं, और ये गोपुरम प्रवेश द्वार स्थापित किया जाता है। चोल, चोल स्थापत्य कला से के से द्वारा निर्मित कौन-कौन से प्रमुख मंदिर हैं? तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर, गंगाई कुंड चोलपुरम, ये तो चोल रा-, राजेंद्र प्रथम ने ही बनवाया था, और, और एरावतेश्वर मंदिर, ये भी राजेंद्र चोल द्वितीय द्वारा निर्मित किया गया था। चोलकालीन इस कांस्य निर्मित नटराज प्रतिमा में चोलों के प्रमुख देवता शिव को नृत्य मुद्रा में दिखाया गया। इनकी ये मुख्य विशेषता है चोलकालीन कांस्य निर्मित नटराज की प्रतिमा। नटराज प्रतिमा किसको समर्पित है? भगवान शिव को समर्पित है, जो कि नृत्य करते हुए शिव को, तांडव करते हुए शिव को दिखाया जाता है। यह प्रतिमा अपनी सुंदरता और आध्यात्मिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है। इस प्रतिमा की विशेषताएं क्या हैं? इसमें शिव अपने ऊपरी दाहिने हाथ में डमरू धारण किए हुए हैं, ये आप इसमें देख सकते हैं। अभी सॉरी, इसमें एक मूर्ति थी, ये नटराज की मूर्ति है। इसमें आप देख सकते हैं कि शिव अपने दाहिने हाथ में डमरू धारण किए हुए हैं।
एक, एक हाथ इनका ये हस्त मुद्रा, हस्त मुद्रा में है और जो बायां हाथ है, ऊपरी हाथ है, इसमें अग्नि लिए हुए दिखाई देते हैं। ये इसमें इसकी डिटेल हम देख लेते हैं। दाहिने हाथ में डमरू लिए हुए, डमरू किसका प्रतीक है? यह डमरू ध्वनि सृष्टि के, डमरू की ध्वनि सृष्टि के सृजन का प्रतीक है। जो शंकर जी के बाएं, दाएं, दाएं हाथ में, ऊपरी दाएं हाथ में डमरू है, वह डमरू बजाने से जो ध्वनि निकलती है उसके सृष्टि का सृजन का प्रतीक माना जाता है। और ऊपरी बाएं हाथ में शाश्वत अग्नि है, यह ब्रह्मांड के विनाश का प्रतीक है। एक हाथ से डमरू बजाएंगे, दूसरे हाथ से आग लगा देंगे। ये काम किसका? शिव जी का। ये इनको विनाशक और सृजनकर्ता दोनों माना गया है। निचला दाहिना हाथ अभय हस्त मुद्रा में है। निचला दाहिना हाथ उनका अभय हस्त मुद्रा में है। अभय हस्त क्या है? ये अभय मतलब होता है कि भय को दूर करने वाला। यह अभय हस्त भय को दूर करने का प्रतीक है, अभय हस्त मुद्रा, इसको याद रखिएगा। इसका, इस प्रतिमा में एक बौने जैसी आकृति को शिव के दाहिने पैर के नीचे दबा हुआ दिखाई दिया। अभी देखेंगे डायग्राम में, नीचे दाहिने पैर के नीचे दबा हुआ दिखाया गया है। यह बौने जैसी आकृति अज्ञानता का प्रतीक है और अज्ञानता, अज्ञानता व भ्रम का प्रतीक दैत्य अपस्मार का है। अज्ञानता और भय का, भ्रम का प्रतीक दैत्य अपस्मार है, जिसे कि भगवान शिव ने दबा डाला अपने पैरों के नीचे, यानी कि उसका, आ, उसको क्या बोलेंगे, दमन कर दिया। अज्ञानता और भ्रम का दमन कर दिया किसने? भगवान शिव ने। जो कि अज्ञानता और भ्रम का प्रतीक कौन सा दैत्य है? अपस्मार। ये भी याद रखिए कि कैसे भी करके एमसीक्यू बना सकता है। और अपस्मार जो दैत्य है वह मानव के पथभ्रष्ट होने का कारण है। वह मानव में अज्ञानता के लिए जिम्मेदार है और जो भ्रम की स्थिति रहती है कि ये सही है या गलत है, ईश्वर है नहीं है, ये दुनिया भर की जो प्रपंच रचता है इंसान, उसके लिए जिम्मेदार कौन है? अपस्मार, दैत्य अपस्मार, जिसे कि भगवान शिव ने खत्म कर दिया। तो भगवान शिव को अज्ञानता और भ्रम का विनाशक भी माना जाता है। शिव का आगे वाला बायां हाथ उनके उठे हुए बाएं पैर को इंगित करता है। यह मोक्ष का प्रतीक है। अब इसमें डायग्राम में देख लेते हैं डिटेल से। ये, ये आपके सामने नटराज की मूर्ति है। इसमें जो दाहिना हाथ है इसमें ये डमरू है, बाएं हाथ ऊपरी हाथ में ये है अग्नि, शाश्वत अग्नि, शाश्वत अग्नि है, ये है डमरू, ये है अभय हस्त मुद्रा, अभय हस्त मुद्रा, जैसे आशीर्वाद देने की जो मुद्रा होती है, अभय हस्त मुद्रा। और ये जो इनका पैर है, निचला जो दाहिना दाहिना हाथ है, वह दाहिने पैर को की ओर इंगित करता है, उठे हुए पैर की ओर इंगित करता है। मतलब कि अगर तुम शिव की शरण में आ जाते हो तो तुम्हारा कल्याण हो जाएगा, नहीं तो अगर तुम इस तरह ये जो दैत्य है इसके अगर आचरण करते हो तो तुमको फिर कुचल दिया जाएगा, ऐसा कुछ इसके द्वारा संदेश दिया जाता है। अब देख लेते हैं चोल राजवंश के बारे में कि इनका कौन संस्थापक है, इनकी क्या विशेषताएं थी। चोल राजवंश का संस्थापक <clears throat> विजयालय को माना जाता है। चोल राजवंश का संस्थापक विजयालय को माना जाता है। इनका कार्यकाल है आठवीं से बारहवीं शताब्दी ईस्वी के बीच में। चोल राजवंश का कार्यकाल आठवीं से बारहवीं शताब्दी ईस्वी के बीच में है और ये पल्लव राजवंश का उत्तराधिकारी है। चोल राजवंश पल्लव राजवंश का उत्तराधिकारी है। परांतक प्रथम, इसने मदुरै को नष्ट करने वाला भी कहा जाता है। परांतक प्रथम को मदुरै का नष्ट करने वाला कहा जाता है। मदुरै क्या है? पांड्यों की राजधानी थी। मदुरै पांड्यों की राजधानी थी जिसे नष्ट किया था परांतक प्रथम ने। इसने सिंहली आक्रमणकारियों को पराजित किया था तथा पांड्य राज पर भी अधिकार कर लिया था। राजराजा चोल, इसने उत्तरी श्रीलंका, लक्षद्वीप और मालदीव पर अधिकार कर लिया। राजेंद्र चोल प्रथम, इन्हें इन्होंने गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की और मलय प्रायद्वीप पर मलय द्वीप समूह के कुछ भागों को विजित कर लिया था। कुलोतुंग प्रथम, पूर्वी तट के चोल साम्राज्य में, पूर्वी तट को चोल साम्राज्य में मिला लिया था कुलोतुंग प्रथम ने। प्रमुख नगर, चोल साम्राज्य से संबंधित प्रमुख नगर तंजावुर और बाद में गंगाई कोंड चोलपुरम जो स्थापित किया गया था राजेंद्र प्रथम द्वारा, राजराज प्रथम द्वारा। क्षेत्रीय राजधानी कांचीपुरम और मदुरई, जिसमें कभी-कभी दरबार लगता था। वर्तमान क्षेत्र तमिलनाडु के पेरम्बलूर, अरियाल, नागपट्टी नागपट्टिनम, पुडुकोट्टई, वृद्धाचलम और पिचावरम जिले हैं जहाँ पे चोल राजवंश का शासन चलता था। इनकी संस्कृति कांस्य मूर्तियों की ढलाई की जाती थी। मुख्य रूप से हिंदू देवताओं जैसे नटराज की कांस्य प्रतिमा इनकी मुख्य विशेषता है। भूमि का मतलब जो आय का स्रोत था वह भूमि कर था, आय का स्रोत भूमि कर था। इसमें एक महत्वपूर्ण टर्म है पुरावु वारितिनय कटम। पुरावु वारितिनय कटम ये क्या है? यह भू राजस्व की एक प्रणाली अस्तित्व में है। पुरावु वरितिनैक कटम। पुराबू वरितिनैक कटम ये क्या है? ये भू राजस्व प्रणाली है, इसको याद रखिएगा। ऐसे शब्द दे देता है कि पुराबू वरितिनैक कटम का संबंध किससे है, यह भू राजस्व प्रणाली है या कोई सैन्य संरचना है, ऐसे कोई भी ऑप्शन बना के दे सकता है। पुराबू वरितिनैक कटम यह भू राजस्व प्रणाली है, चोलकालीन भू राजस्व प्रणाली है। अधिकारियों को जीविता नाम से वेतन के रूप में भूखंड दिया जाता था और जीविता नाम से वेतन दिया जाता था, जो कि वेतन के रूप में भूखंड दिया जाता। चोल काल में वेतन के रूप में भूखंड दिया जाता था अधिकारियों को, जो भी सैन्य अधिकारी होते थे या कि जो मंत्रीगण होते थे उनको भूखंड दिया जाता था वेतन के रूप में। भाषा, मुख्य भाषा तमिल ही थी और पूजा पाठ के लिए संस्कृत का प्रयोग किया जाता था। शिक्षा का माध्यम भी तमिल ही थी। चोलों ने एक कई वर्षों तक चोलों ने कई वर्षों तक शासन किया। साम्राज्य को प्रांतों में विभाजित किया गया जिन्हें मंडलम कहते थे। जो प्रांत हैं उन्हें मंडलम कहते थे। चोल राजवंश में प्रांतों को मंडलम कहते थे। प्रत्येक गांव ने स्वशासी इकाई के रूप में कार्य किया। राजा प्रमुख निर्णय लेने वाला केंद्रीय अधिकारी होता था। धार्मिक परिस्थितियां क्या थी? चोल शासकों ने बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैववाद, वैष्णववाद सभी को संरक्षण प्रदान किया। लगभग सभी शासकों ने सभी धर्मों को ही संरक्षण प्रदान किया है। समाज में उच्च स्तर की साक्षरता और शिक्षा की उपस्थिति थी। संस्कृत शिक्षा ब्राह्मणों तक ही सीमित थी। धार्मिक मठ शिक्षा के केंद्र थे। जाति का इडंगय और वलंगय, इडंगय और वलंगय में विभाजन था। चोल काल में दो प्रकार की जातियों में विभाजन था, इडंगय और वलंगय। शाही परिवारों में सती व देवदासी जैसी प्रथाएं प्रचलित थीं शाही परिवारों में। चोल वंश को पांड्य वंश ने पराजित किया था। चोल वंश किसका उत्तराधिकारी है? पल्लव वंश का। अब फिर चोल वंश का उत्तराधिकारी कौन होगा? पांड्य वंश। अब देखते देख लेते हैं हम अपना अगला टॉपिक, कुतुब शाही स्थापत्य कला। हालांकि इससे तो नहीं लगता कि क्वेश्चन बनेगा, लेकिन देख लेते हैं। कुतुब शाही स्थापत्य कला न्यूज में क्यों है? क्योंकि गोलकुंडा या गोलकुंडा किले के कुतुब शाही मकबरे में स्थित बावड़ी को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को के एशिया प्रशांत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गोलकुंडा तेलंगाना में है। इन बावड़ी सोलहवीं सदी में निर्मित एक कुआं है। बावड़ी जनरली कुआं को ही कहते हैं। रानी की बाव तो जो रानी लोग यूज करने के लिए रानी ने बनवाया था कुआं, उसको रानी की बाव जैसे कह देते हैं। ये सब बावड़ी मतलब होता है कुआं। यह संरचना फारसी शैली में निर्मित है। इस स्मारक को विशिष्टता का पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार निम्नलिखित श्रेणियों के अंतर्गत दिया जाता है: उत्कृष्टता पुरस्कार, विशिष्टता पुरस्कार, मेरिट पुरस्कार, विरासत के संदर्भ में डिजाइन के लिए पुरस्कार और सतत विकास के लिए विशेष मान्यता पुरस्कार।
भारत के अन्य पुरस्कार विजेता स्मारक कौन से हैं? जैसे उत्कृष्टता पुरस्कार किसने जीता? ये छत्रपति शिवाजी महाराज वस्तु संग्रहालय मुंबई में स्थित है, इसने उत्कृष्टता पुरस्कार जीता। और मेरिट पुरस्कार दो दो स्थलों ने जीता। डोमकोंडा किला, कम्मारेड्डी, ये तेलंगाना में है। इन्होंने डोमकोंडा किला और कम्मारेड्डी किला इन्होंने मेरिट पुरस्कार जीता। और भाईखला स्टेशन, जो कि एशिया का सबसे पुराना स्टेशन कहलाता है, भाईखला स्टेशन ने भी मेरिट पुरस्कार जीता है। यूनेस्को प्रशांत पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2000 में शुरू की गई थी और यह एशिया क्षेत्र में मौजूद विरासत की दृष्टि से महत्वपूर्ण संरचनाओं और इमारतों के पुनर्निर्माण, संरक्षण, रूपांतरण जैसे कार्यों में लगे निजी व्यक्तियों और संगठनों के प्रयासों को मान्यता देता है। ये आप देख सकते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज संग्रहालय और दमकोंडा फोर्ट किला और ये भाईखला स्टेशन। कुतुब शाही स्थापत्य के बारे में देख लेते हैं। यह इंडो इस्लामिक शैली में निर्मित होता है। ब्लैक बेसाल्ट पत्थर का उपयोग किया जाता है और इनका शासनकाल या कि विकास काल जो भी कुतुब शाही स्थापत्य कला का 1518 से सोलह सौ सतासी एडी तक माना जाता है। इनकी विशेषताएं, इसमें इमारतों के इमारतों में गुंबदों के स्थान पर मीनारों का प्रयोग किया जाता था। जैसे चार मीनार इनका फेमस उदाहरण है। गुंबदों के स्थान पर मीनारों का प्रयोग किया जाता था। इमारतों पर किया गया अलंकरण सजावट सजावटी या उत्कृष्ट तरीके से किया जाता था और विशेष रूप से इमारतों के मुंडेरों को अधिक अलंकृत किया जाता था। टाइल्स के उपयोग के साथ कहीं कहीं स्टुको या कट प्लास्टर का भी उपयोग किया गया। प्रमुख स्मारक कौन कौन से हैं? गोलकुंडा का किला और चार मीनार। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। कुतुब शाही सल्तनत को मकबरे, ये इतने सारे मकबरे हैं, इनके बारे में क्या पढ़ना। कुतुब शाही राजवंश के प्रमुख स्मारक गोलकुंडा किला और चार मीनार, इनके बारे में देख लीजिए। गोलकुंडा एक किलेबंद दुर्ग है और चार मीनार क्या है? इस ग्रेनाइट के मनमोहक चौकोर खंभों से बना है, जिन्हें उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम दिशाओं में स्थित चार विशाल मेहराबों पर निर्मित किया गया है। चार मीनार का निर्माण सोलहवीं शताब्दी में करवाया गया था और यह पहला ऐसा स्मारक है दुनिया का जिसका निर्माण चूने के गारे और ग्रेनाइट का इस्तेमाल करके किया गया था। चार मीनार में चूने के गारे और ग्रेनाइट का इस्तेमाल किया गया है। हो गया, और इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कुतुब शाही मकबरे, कुतुब शाही मकबरों में कुतुब शाही राजवंश के शासकों के प्रमुख सात मकबरे शामिल हैं। कुतुब शाही मकबरे जो हैं उसमें इसी राजवंश के चार, इसी राजवंश के सात मकबरे शामिल हैं और समग्र परिसर में तीस मकबरे हैं, मस्जिदें और एक सौ स्नानागार भी उपस्थित है। सामग्रियाँ हो गया, ये सब इम्पोर्टेंट नहीं है।
अब ये चार कमान स्मारक, इतने सारे मकबरे याद नहीं रख सकते हैं, इसको देख सकते हैं। दार उल सफ़ा, दार उल सफ़ा क्या है? यह यूनानी चिकित्सा का एक अस्पताल था। ये इसीलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि पंद्रह सौ पंचानवे में हॉस्पिटल था, तो लेकिन इंग्लिश हॉस्पिटल ना होके यह यूनानी चिकित्सा कला पर आधारित था। दार उल सफ़ा, ये याद रखिए, दार उल सफ़ा एक अस्पताल था जो कि पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में बनवाया गया था। कुतुब शाही राजवंश ये बहमनी साम्राज्य का उत्तराधिकारी था। कुतुब शाही का संस्थापक सुल्तान कुली कुतुब उल मुल्क, सुल्तान कुली कुतुब उल मुल्क। मुख्य शासक इब्राहिम कुली कुतुब शाह, मोहम्मद कुली कुतुब शाह जिसने हैदराबाद की संस्थापक की संस्थापना की, और अबुल हसन तानाशाह, ये इनके कुतुब शाही राजवंश के मुख्य शासक थे। मुख्य नगर इनके मोहम्मद नगर और हैदराबाद। मोहम्मद नगर हीरे और कीमती पत्थरों के व्यापार के लिए फेमस था और हैदराबाद योजना के निर्माण और स्थापत्य का श्रेय मोहम्मद कुली कुतुब शाह को दिया जाता है, जिसने हैदराबाद नगर की स्थापना की। संस्कृति क्या थी कि तुर्की कबीले कारा कारा क्यू यूनलू कारा क्यू यूनलू से संबंधित थे। इस कबीले का राज्य चिन्ह काली भेड़ थी और कुतुब शाही शासन के दौरान मंक, मंकल मैसाराम के नाम पर महाकाली यात्रा प्रतिवर्ष किया जाता था। कुतुब शाही शासन के दौरान मंकल मैसाराम के नाम पर महाकाली यात्रा प्रतिवर्ष किया जाता था। किसी भी मंदिर में जाने के लिए हिंदुओं पर कोई तीर्थ यात्रा कर नहीं था। भाषा क्या थी? दरबारी भाषा फारसी थी, जबकि तेलुगु आम लोगों की भाषा थी। इब्राहिम कुली कुतुब शाह ने राज्य में तेलुगु भाषा के विकास को बढ़ावा देने का काम किया। प्रशासन सार्वजनिक सेवा में धर्म, जाति और पंथ के आधार पर नियुक्ति में कोई भेदभाव नहीं किया जाता था। लिपिक से लेकर प्रधानमंत्री तक सभी पदों पर हिंदू और मुसलमान समान रूप से पात्र थे। सामाजिक धार्मिक स्थितियाँ। कुतुबशाही सुल, कुतुबशाही सुल्तान मुसलमानों के शिया संप्रदाय से संबंधित थे। इस काल में शिया लोगों को प्रशासन में उच्च पद प्राप्त थे। राज्य में निवास करने वाले हिंदुओं में बाल विवाह, दहेज प्रथा, सती प्रथा जैसी सामाजिक कुरीतियाँ प्रचलित थीं। समकालीन तेलुगु लेखक पोन्नग पोन्नगंती तेलगनार्य ने अपनी कृति ययाति चरित्र में समाज में महिलाओं की दयनीय स्थिति का विवरण दिया है। औरंगजेब ने गोलकुंडा के किले पर अधिकार कर लिया था। इसके बाद इस राजवंश का अंत हो गया। अगला टॉपिक हमारा महापाषाण स्थल। महापाषाण स्थल क्यों न्यूज में है? क्योंकि देश में कई महापाषाण स्थलों की खोज की गई है। हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इसको देख लेते हैं। महापाषाण क्या होते हैं? महापाषाण समाधि स्थलों या संरचना के निर्माण के लिए बड़े बड़े पत्थरों का इस्तेमाल इसमें किया जाता है। ये या तो शवाधान स्थल होते हैं या फिर घटना विशेष की स्मृति में गैर समाधि स्थल। दो तरीके होते हैं, या कि समाधि स्थल होते हैं या कि फिर गैर समाधि स्थल होते हैं।
ऐसा मतलब कंफ्यूजन होएगा कि महापाषाण सिर्फ और सिर्फ समाधि स्थल ही होते हैं। सिर्फ समाधि स्थल नहीं होते, महापाषाण समाधि के साथ साथ गैर समाधि स्थल भी होते हैं। यानी कि किसी की ऐसे ही स्मृति में वहाँ पे उसकी मृत्यु नहीं है, डेड बॉडी को दफनाया नहीं गया, फिर भी वहाँ पे कोई एक महापाषाण ऐसे रख के संरचना बनाई जा सकती है। और एक संरचना ऐसी बनाई जा सकती है कि किसी की जैसे डेड बॉडी है, डेड बॉडी है उसके ऊपर महापाषाण की संरचना बना दी जाती है। दो तरी, दोनों तरीके से बनते हैं महापाषाण, सिर्फ ये समाधानों के लिए उपयोग नहीं किया जाता। कुछ मुख्य महापाषाण स्थल हैं प्रायद्वीपीय दक्षिण, दक्कन के पठार में विंध्य और भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में मुख्य महापाषाण स्थल हैं। महापाषाण स्थल का जो समय काल है वह तेरह सौ ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी ईस्वी तक की अवधि के हैं। तेरह सौ ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी ईस्वी तक के महापाषाण स्थल पाए गए हैं। अभी कौन कौन से स्थल खोजे गए हैं? <clears throat> Assam के दीमा हसाओ जिले में महापाषाण स्थल खोजा गया है और कर्नाटक के कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ जिले में महापाषाण कालीन गुफा मिली है। दीमा हसाओ जिले में, असम के दीमा हसाओ जिले में महापाषाण कालीन पत्थर के मर्तबान मिले हैं। इस खोज ने भारत के पूर्वोत्तर और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच संभावित संबंधों पर ध्यान केंद्रित किया है। यह संबंध दूसरी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व से संबंधित हैं। असम में पाए गए पत्थर के मर्तबान लाओस और इंडोनेशिया में पाए गए पत्थर के मर्तबानों के साथ प्रतीकात्मक एवं रूपात्मक समानता रखते हैं। कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ में जो महापाषाण स्थल प्राप्त हुए उनके बारे में देख लेते हैं। कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ जिले के कदबा तालुक में महापाषाण काल की एक शैल कर्तित गुफा, एक शैल कर्तित गुफा मिली है। महापाषाण कालीन समाधि स्थलों में पत्थर के घेरे और मेनहिर पाए जाते हैं, लेकिन दक्षिण कन्नड़ में मिली गुफा में एक कब्र पर एक वृत्त या शून्य अंकित है। मतलब उनको जीरो का तो नॉलेज था ही, शुरू से ही पता, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है अभी भी। दक्षिण कन्नड़ जिले में मिली गुफा में एक कब्र मकबरे से संबंधित है, एक वृत्त या शून्य अंकित है। कब्र में वृत्त या शून्य अंकित है, मतलब कि वह इसको ऐसा दर्शाया गया होगा कि वह शून्य में मिल गया या कि फिर अनंत में मिल गया, ऐसा कुछ दर्शाने की प्रक्रिया की गई होगी। कहाँ पे मिला है? दक्षिण कन्नड़ जिले में, कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ जिले में है और असम के दीमा हसाओ जिले में महापाषाणकालीन स्थल मिले हैं। और कोई मुख्य विशेषता नहीं है इसमें कि कोई ऐसा एंटिक चीज़ हो जो एग्जाम में पूछा जा सके। कुछ सुर्खियां थी। मार्तंड सूर्य मंदिर जम्मू कश्मीर में स्थित है, ये आप जानते हैं। राजा ललितादित्य ने करवाया था इसका निर्माण 724 से 761 ईसा पूर्व के बीच में। मार्तंड का सूर्य मंदिर जम्मू कश्मीर में अवस्थित है। कोणार्क का सूर्य मंदिर लगभग सभी लोग जानते हैं, ये उड़ीसा में स्थित है। और यह शीघ्र ही, मतलब इसको न्यूज में इसलिए क्योंकि जगमोहन में कुछ नक्काशीदारी पत्थर किए गए हैं, उनको देखने के लिए न्यूज में आ गया ये। उड़ीसा के पूर्वी तट पर अवस्थित है। तेरहवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया गया। पूर्वी गंगवंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया। ये याद रखिए, कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण गंगवंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया। स्थापत्य शैली कलिंग शैली, उड़ीसा शैली या नागर शैली।
माहुली मंदिर समूह ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसको देखते हैं। राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण ने माहुली के मंदिरों के व्यापक विकास पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की। माहुली मंदिर समूह को दक्षिण काशी के नाम से जाना जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। माहुली मंदिर समूह को दक्षिण काशी के नाम से जाना जाता है। दक्षिण काशी के नाम से किसे जाना जाता है? माहुली मंदिर समूह को। इस मंदिर समूह में पांच मंदिर, पांच मंदिर को, पांच मंदिरों का एक समूह है माहुली मंदिर समूह, जिसे माहुली मंदिर समूह कहा जाता है। इनका निर्माण ग्यारहवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में करवाया गया और यह महाराष्ट्र के सतारा में कृष्णा और वेन्ना नदियों के संगम पर स्थित है। महाराष्ट्र के सतारा जिला में कृष्णा और वेन्ना नदियों के संगम पर स्थित है माहुली मंदिर समूह। ये दक्षिण काशी के नाम से भी जाना जाता है। ये हेमाड पंथ शैली में निर्मित है। माहुली मंदिर समूह हेमाड पंथ शैली में निर्मित है। हेमाड पंथ शैली, हेमाड पंथ क्या होता है? ये एक प्रधानमंत्री होते हैं जो आ, मतलब महाराष्ट्र में प्रधानमंत्री हेमाड पंत का दिया, मतलब सेउना यादव शासक थे जो उनके दरबार में जो प्रधानमंत्री होता था उसे हेमाड पंत कहा जाता था। हेमाड पंत। आप कई मराठी मूवी वगैरह की मराठी सीरियल जो भी देखते होंगे, जो भी मूवी आती है उसमें ये पंत यूज आता है, ये सब मंत्री के लिए यूज होता है। निर्माणकर्ता हेमाद्री पंडित थे जो कि प्रधानमंत्री थे देवना यादव शासकों के राज दरबार में। हेमाड हेमाद्र पंडित, इनके द्वारा हेमाडपंथी शैली का विकास किया गया। विशेषताएं, इस मंदिर समूह का परिसर सप्तभुजी है, सप्तभुजी परिसर है। इसमें सूखे पत्थरों की चिनाई से निर्मित गर्भगृह व मंडप है। साथ ही एकल पत्थर पर उकेरी गई एक लंबी संरचना अवस्थित है। तेलंगाना शैल कला पुरास्थल तेलंगाना के ययाद्री तेलंगाना के यदाद्री भुवनगिरी जिले में कसीपेटा के मध्य पाषाण कालीन शैल चित्रों से युक्त एक प्रागैतिहासिक शैलाश्रय महापाषाण काल की समाधि और सूक्ष्म पाषाण पाए गए हैं। शैलाश्रय एक सांप के फन के समान दिखाई देने वाली शैलों की एक विशाल संरचना के अंदर स्थित होता है। आदिचनल्लूर आदिचनल्लूर ये न्यूज में था क्योंकि पुरात पुरातात्विक स्थल आदिचनल्लूर का उत्खनन किया गया है। इस उत्खनन के दौरान एक विशाल एक विशाल कलश से एक सोने का मुकुट प्राप्त हुआ है। विशाल दफन कलश से सोने का मुकुट प्राप्त हुआ है आदिचनल्लूर में, इसलिए यह न्यूज में है। <clears throat> आदिचनल्लूर दक्षिणी तमिलनाडु के तूत्तुकुड़ी जिले में तामिरबरणी तामिरबरणी नदी के निचली घाटी में अवस्थित है। आदिचनल्लूर तूत्तुकुड़ी जिले के तामिरबरणी नदी की निचली घाटी में अवस्थित है। संगम साहित्य में वर्णित प्राचीन बंदरगाह कोरकई आदिचनल्लूर के समीप ही स्थित है। संगम साहित्य में एक बंदरगाह का वर्णन है, उसका नाम क्या है? कोरकाई। यह आदिचनल्लूर के पास ही स्थित है, तो इसको दोनों को लिंक किया जा रहा है, आदिचनल्लूर और कोरकोई को।
तमिलनाडु में स्थित यह एक महापाषाणकालीन स्थल है। आदिचनल्लूर तमिलनाडु में स्थित महापाषाणकालीन स्थल है। यह भारत में उत्खनित प्रथम पुरातात्विक स्थलों में से एक है। आदि आदिचनल्लूर प्रथम पुरातात्विक स्थलों में से एक है जिनका भारत में उत्खनन किया गया था। इसका उत्खनन अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में एक जर्मन अन्वेषक एंड्रयू जागोर ने किया था। बाद में एएसआई के अधीक्षक अलेक्जेंडर री ने इसका उत्खनन किया है। विशेषज्ञों का मानना है कि आदिचनल्लूर न केवल महापाषाण संस्कृति को दर्शाता है, बल्कि यह लौह युग, संगम युग की ओर संक्रमण काल को भी दर्शाता है। सिर्फ महापाषाण संस्कृति को नहीं दर्शाता, यह लौह युग और संगम युग इनके बीच का जो संक्रमण क्षेत्र है इसको भी दर्शाता है आदिचनल्लूर का क्षेत्र। दक्षिण भारत में सबसे पुराने लौह युग के स्थल लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व हल्लूर और कर्ण और आदिचनल्लूर हैं। दक्षिण भारत में लौह युग के सबसे पुराने स्थल लग, जो कि लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व के हैं, वह हल्लूर कर्नाटक में स्थित है और आदिचनल्लूर तमिलनाडु में अवस्थित है। आदिचनल्लूर महापाषाणी समाधि स्थल पर पाए गए कंकाल को विभिन्न नृजातीय मूल का बताया गया है। मतलब ये एक ही नृजातीय मूल के नहीं है, अलग अलग नृजातीय मूल के हैं और इससे ये निष्कर्ष लगाया जा रहा है कि यहाँ पे वैश्विक व्यापार भी, वैश्विक व्यापारी भी आते थे जिनकी डेथ होने पर उनका दफना दिया जाता था। तो इस इस तरह अलग अलग नृजातीय समूह के लोग के कंकाल मिले हैं। चेन्नई में बारह हज़ार वर्षों से मानव निवास के साक्ष्य मिले हैं। हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को चेन्नई के बाहरी इलाके में खुदाई से कुछ कलाकृतियां मिली हैं। इससे इस क्षेत्र में लगभग बारह हज़ार वर्षों से लोगों के निरंतर निवास का पता चला है। लोग निरंतर निवास कर रहे हैं बारह हज़ार साल से, लेकिन अब कोशिश की जा रही है कि इनको कैसे भी करके सब पाँच हज़ार साल में एडजस्ट कर देना है कि ये हड़प्पा सभ्यता के बाद से ही ये भारत में लोग घरों में रहना शुरू किए थे, पहले सब जंगलवासी ही थे। लेकिन यहाँ पे साक्ष्य मिला है बारह हज़ार वर्षों से निरंतर निवास का पता चला है एक ही जगह पे। ये कलाकृतियाँ मध्य पाषाण काल, लगभग मध्य पाषाण काल का टाइम पीरियड क्या है, दस हज़ार ईसा पूर्व से आठ हज़ार ईसा पूर्व के बीच में, से पल्लव काल चौथी शताब्दी की शुरुआत से नौवीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक इस क्षेत्र में मानव के निरंतर निवास का प्रमाण मिला है। यानी कि दस हज़ार से दस हज़ार साल ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईस्वी तक, ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक निरंतर निवास का प्रमाण मिला है। कहाँ से? ये चेन्नई से। चेन्नई से खुदाई में कौन कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई हैं? सतह के नी, नीचे की परत में मिला है मध्य पाषाण काल के हस्त कुठार, खुरचनी, क्लीवर्स सहित पत्थर के औजार पाए गए हैं निचली सतह से। ऊपरी सतह से क्या मिला है? संगम युग से।
संगम युग यानी कि लगभग 2000 वर्ष पूर्व से रोमन शैली के भांडखंड, कांच के मनके, सोने के आभूषण, टेराकोटा खिलौने प्राप्त हुए हैं। और सतह पर विष्णु और शिवलिंग की प्राचीन मूर्तियां, जिससे प्रारंभिक तथा उत्तर पल्लव युग का संकेत मिलता है। विष्णु और शिवलिंग की प्राचीन मूर्तियां भी मिली हैं जो कि 1200 से 1800 साल पहले तक का मानी जाती हैं। ये सतह पे मिली हैं। फिर ऊपरी सतह पे मिला है क्या, संगम युग, संगम युग के टाइम का रोमन शैली के के भांडखंड, कांच के मनके, सोने के आभूषण और टेराकोटा खिलौने। और निचली परत में क्या मिला है, लगभग बारह हजार साल पुराने हस्त कुठार, खुरचनी, क्लीवर्स वगैरह, पत्थर के औजार वगैरह मिले हैं। यहीं तक ये पहला टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम दूसरा टॉपिक डिस्कस करते हैं। हमारा अगला यूनिट है, दूसरी यूनिट है चित्रकला और अन्य भारतीय कलाएं। इसमें से पहला टॉपिक है पारंपरिक भारतीय वस्त्र, ट्रेडिशनल इंडियन टेक्सटाइल्स। इस सुर्खियों में क्यों है, क्योंकि 21वीं सदी के लिए हस्त निर्मित पारंपरिक भारतीय वस्त्रों की सुरक्षा नामक दस्तावेज जारी किया गया है यूनेस्को द्वारा। दस्तावेज में देश के 50 विशिष्ट और प्रतिष्ठित विरासत शिल्पों की सूची जारी की गई है। भारत के पारंपरिक वस्त्र, इनकी मतलब ये कब से कहा जा रहा है कि भारत में वस्त्र लोग पहन रहे हैं, पहनना स्टार्ट किए हैं। भारतीय वस्त्रों की उत्पत्ति सिंधु घाटी सभ्यता में खोजी जा सकती है। सिंधु घाटी सभ्यता में वस्त्र तो पहनते थे, ये सभी को पता है। कॉटन मिले हैं, एक एक अंकल थे जो कि साल ओढ़े हुए दिखाई दिए गए हैं सिंधु घाटी सभ्यता में, तो वहाँ पे कपड़े तो पहनते ही थे लोग। तो इसकी भारतीय वस्त्रों की उत्पत्ति सिंधु घाटी सभ्यता से मानी जाती है। यहाँ लोग अपनी पोशाकों की बुनाई करने के लिए घर पर तैयार धागे का प्रयोग करते थे। अपने वस्त्रों को रंगने के लिए नील का प्रयोग करते थे, ये भी याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नील का भी प्रयोग करते थे वस्त्रों को रंगने के लिए, ये एक एमसीक्यू का पॉइंट बनता है। नील का प्रयोग करते थे सिंधु घाटी के लोग, नील का प्रयोग करते थे और कपड़ों का प्रयोग करते थे, और उनके कपड़े जो घर में धागे तैयार किए जाते थे उनमें से ही वो बनाए बनाते थे। और भारतीय पारंपरिक वस्त्रों को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है, जैसे कढ़ाई वाले वस्त्र, प्रतिरोध रंज प्रतिरोध रंजित वस्त्र, छपाई वाले वस्त्र और हाथ से बुने हुए वस्त्र। कढ़ाई वाले वस्त्रों में कौन कौन सी श्रेणियाँ, कौन कौन सी कलाकारियाँ आती हैं, जैसे फुलकारी और चिकनकारी। फुलकारी और चिकनकारी ये कढ़ाई के द्वारा की गई कलाकारी है। और प्रतिरोध रंजित यानी कि रजिस्ट डाइड डाई का उपयोग करके जो वस्त्र में कलाकारी की जाती है उसमें कौन कौन से आते हैं, एक बंधनी और इकत, ये दोनों डाई के यूज डाई का यूज करके उसमें कलर वगैरह जो भी डिजाइन की जाती है वस्त्रों में की जाती है, बंधनी और इकत। छपाई वाले वस्त्र बगरू छपाई और कलमकारी। एक चिकनकारी है, ये कढ़ाई वाला है, और कलमकारी छपाई वाला है। फुलकारी कढ़ाई वाला है, कलमकारी छपाई वाला वस्त्र है, और बगरू छपाई तो नाम ही है।
हाथ से बुने हुए वस्त्र में बनारसी जरी और कश्मीरी शॉल वगैरह ये हाथ से बुने हुए वस्त्रों की श्रेणी में आते हैं। इसमें कुछ पहले दी गई हैं, ये देख ही लेते हैं, शायद आ ही जाए। परंपरागत शिल्प को बढ़ावा देने के लिए की गई पहले कौन कौन सी हैं? व्यापक हस्तशिल्प क्लस्टर विकास योजना, अंबेडकर हस्तशिल्प विकास योजना, हस्तशिल्प मेगा मिशन क्लस्टर मिशन और विपणन सहायता और सेवा योजना, राष्ट्रीय हस्त हस्तशिल्प विकास योजना। यह भारत सरकार द्वारा परंपरागत शिल्प को बढ़ावा देने के लिए की गई पहले हैं। विरासत, भारत में विरासत वस्त्रों की विरासत विरासत वस्त्रों, वस्त्र शिल्पों की सूची जारी की गई है यूनेस्को द्वारा, उसको देख लेते हैं। इसमें कुछ इम्पोर्टेंट जो भी भारत के विरासत वस्त्र शिल्पों की सूची है उनको देख लेते हैं। जैसे पहला ये इम्पोर्टेंट है थिगमा। थिगमा लद्दाख का है, जो कि ऊन ऊन बांधकर रंगाई के लिए हुए वस्त्र या बंधनी की टाई डाई का उपयोग इसमें किया जाता है। थिगमा, ये याद रखिएगा, थिगमा को रब कर देते हैं। थिगमा थिगमा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें एमसीक्यू ऐसे बना सकता है कि थिगमा एक वस्त्र शिल्पों की एक कला है, ये कहाँ प्रचलित है। उत्तर तो इसका लद्दाख है, लेकिन ऑप्शन दे सकता है सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, क्योंकि नाम उन्हीं के जैसे, उन लोगों के एक जैसे नाम रहते हैं तो इसमें कन्फ्यूजन हो सकता है। थिगमा लद्दाख का है, उत्तर भारत का है। और एक है कुनबी बुनाई। कुनबी बुनाई कहाँ की प्रचलित है? गोवा की। कुंगनी बुनाई गोवा की। और नंदना हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग जवाद, यह मध्य प्रदेश की है। मातानी पछेड़ी, ये भी न्यूज में था, ये अहमदाबाद की है, इससे तो अंदाज लगाया जा सकता है। अहमदाबाद में ये जो मातानी पछेड़ी का ही एक एक तरीके का शॉल होता है जिसमें कि जो कि देवी की पूजा को समर्पित करने के लिए हाथों से बुना जाता है। केरल में आयुर्वेदिक वस्त्र प्रचलित हैं। और हो गया बहुत सारे, इनको याद करना मुश्किल है, ऐसे ही आप दो चार इनमें देख लीजिएगा। भारतीय खिलौने, ये इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि भारत सरकार खिलौनों को डेवलप भारत में मतलब भारत निर्मित खिलौनों के लिए बहुत ज़्यादा प्रयत्नरत है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। ये खिलौनों की सुरक्षा के लिए दस पहलू के भारतीय मानक प्रकाशित किए गए हैं। किसने प्रकाशित किए हैं? भारत मानक ब्यूरो ने, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। इसके बारे में देख लेते हैं कि बीआईएस को भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 2016 के तहत भारत के राष्ट्रीय मानक निकाय के रूप में स्थापित किया गया है। इसका अधिनियम 2016 में पारित किया गया, राष्ट्रीय मानक निकाय के रूप में इसको पारित किया गया है, भारत स्टैंडर्ड मतलब ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड को।
यह उपभोक्ता मामलों के विभाग के अधीन आता है। उसका उद्देश्य क्या है? मानकीकरण, चिन्हांकन और गुणवत्ता प्रमाणन का सामंजस्यपूर्ण विकास करना, मानकीकरण और गुणवत्ता नियंत्रण को नया बल प्रदान करना। इनके पांच क्षेत्रीय कार्यालय हैं, एक है कोलकाता में, चेन्नई में, मुंबई, चंडीगढ़ और दिल्ली में। पांच क्षेत्रीय कार्यालय हैं किसके? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के। संरचना में इनमें पच्चीस सदस्य होते हैं। अध्यक्ष केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री होते हैं इसके अध्यक्ष बीआईएस के, और उपाध्यक्ष उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण राज्य मंत्री इसके उपाध्यक्ष होते हैं। खिलौने से जुड़े दस भारतीय मानक जो प्रकाशित किया गया है भारत सरकार द्वारा, यानी कि Bharat standard bureau of Indian standard द्वारा, उनमें से सात जो हैं तो वह खिलौने की सुरक्षा पर गुणवत्ता नियंत्रण का, का हिस्सा है। मतलब क्वालिटी मेंटेन की जाए, क्या कि बच्चे हैं मुंह में खिलौने रख लेते हैं जिसके कारण उनको स्वास्थ्य का भी हानि उठानी पड़ती है, इसलिए इनको खिलौने की सुरक्षा से संबंधित गुणवत्ता नियंत्रण पर आदेश दिए गए हैं। चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों के खिलौने सुरक्षा के साथ भारतीय मानकों के अनुरूप हों, साथ ही बीआईएस से लाइसेंस के तहत उनमें एक मानक चिन्ह हो, एक मानक चिन्ह हो जो कि ये बताए कि हाँ ये चौदह वर्ष तक से कम बच्चों, कम उम्र के बच्चों के लिए सुरक्षित है और इसमें कोई ऐसा केमिकल का उपयोग नहीं किया गया जो कि बच्चों के लिए हानिकारक हो। भारतीय खिलौने, इनको देख लेते हैं कि इनकी मार्केट वैल्यू क्या है। लगभग भारत में वर्तमान खिलौना बाजार लगभग 1.5 अरब डॉलर का है, जो कि वैश्विक खिलौना बाजार का केवल 0.5 परसेंट है। भारत सरकार द्वारा उठाए गए कदम खिलौना उद्योग के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना, हस्तशिल्प खिलौना क्लस्टर और राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ये याद रखिएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 में जारी की गई थी, इसमें भी छठी कक्षा से छात्रों के लिए खिलौना बनाने का पाठ्यक्रम शुरू किया जाएगा। छात्रों को खिलौना बनाना सिखाया जाएगा छठी कक्षा से ही। यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति का अंग है, इसको याद रखिएगा। एक एमसीक्यू इसमें बना सकता है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत क्या-क्या शामिल है। बच्चों को खिलौने बनाने का प्रशिक्षण देना, बच्चों को कंप्यूटर की शिक्षा देना, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल है। इसको राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत एमसीक्यू बनाया जा सकता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बच्चों को छठवीं क्लास से छठी छठी क्लास से ऊपर के बच्चों को खिलौना बनाने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। अब देख लेते हैं कि कुछ खिलौने खिलौने हैं और उनका विनिर्माण केंद्र कहाँ पे है, इसके बारे में देख लेते हैं। कर्नाटक में दो प्रकार के खिलौने प्रचलित हैं, चन्नपटना खिलौने, ये काफ़ी न्यूज में थे, और किन्नाली खिलौने, ये याद रखिए दोनों कर्नाटक के, चन्नपटना खिलौने और किन्नौ किन्नाली खिलौने। पंजाब के तो छनकाना घुंघरू वगैरह ये सब कोई जानता है। ठिंगड़ा ढिंगला ये गुजरात के खिलौने हैं, ठिंगड़ा ढिंगला ये गुजरात के खिलौने हैं।
और तमिलनाडु के चोप्पू सामान खिलौने हैं, ये तमिलनाडु में प्रचलित हैं। कोंडापल्ली खिलौने आंध्र प्रदेश में, एटिकोपा एटिकोप्पा खिलौने आंध्र प्रदेश में ही ये प्रचलित है। निर्मल खिलौना एक इम्पॉर्टेंट है। निर्मल खिलौना कहाँ पे प्रचलित है? तेलंगाना में। निर्मल खिलौने तेलंगाना में, चन्नपटना खिलौने कर्नाटक में, किन्नौली किन्नाली खिलौने भी कर्नाटक में ही प्रचलित हैं। और मणिपुर में लैफादिबी, मणिपुर में लैफादिबी खिलौने प्रचलित हैं। ये भी है क्योंकि पूर्वोत्तर में कम ही हैं खिलौने प्रचलित, जैसे मणिपुर में लैफादिबी नाम है उस जो खिलौना प्रचलित है। और असम में टेराकोटा खिलौने, ये तो शायद ही पूछेगा। उड़ीसा में संबलपुरी सब कोई जान जाएगा, पत्थर के खिलौने लगभग हर जगह हैं। बनारस ये भी नहीं पूछेगा। ये इंपॉर्टेंट कौन से हैं? कर्नाटक के चन्नपटना और किन्ना किन्नाली खिलौने, गुजरात के थिंगड़ा ढिंगला, तेलंगाना के निर्मल खिलौने, मणिपुर के लैफा देवी और तमिलनाडु के चोप्पू सामान खिलौने। सुर्खियों में रही कलाकृतियाँ, ये अभी पहाड़ी लघु चित्रकला या कांगड़ा शैली से निर्मित होती है। ये अभी सुर्खियों में थी क्योंकि <clears throat> लघु चित्रकला और पुस्तक चित्रकला एक ही शैली है। भारत में हिमालय की तलहटी की स्वतंत्र राज्यों में इसका विकसित हुई है। जो कांगड़ा शैली है ये हिमालय के तलहटी राज्यों में विकसित हुई है, जैसे उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, इन इन जगहों पे विकसित हुई है कांगड़ा शैली। यह चित्रकला कांगड़ा क्षेत्र के एक प्रमुख शासक राजा संसार चंद के संरक्षण में विकसित हुई है। कांगड़ा शैली अब तक की सबसे काव्यात्मक और गीतात्मक भारतीय शैलियों में से एक है। यह शैली अपने निर्मल सौंदर्य और निष्पादन सूचना के लिए जानी जाती है। इनके अनोखी विशेषताएं रेखाओं की सूक्ष्मता, रंग की चमक और अलंकारिक विवरणों की सूक्ष्मता है। इस शैली में चित्रित सबसे लोकप्रिय विषय हैं भागवत पुराण, गीत गोविंदम, नल दमयंती, बिहारी सतसई और बारह बारहमासा रागमाला आदि ये इसके मुख्य विषय हैं चित्र चित्रित करने के। किसके? पहाड़ी लघु चित्रकला जिसे कांगड़ा शैली चित्रकला भी कहते हैं। माता नी पछेड़ी, अभी इसको हम देख रहे थे, एक एक तरीके के कपड़े पे चित्रकारी है। माता नी पछेड़ी कह के मातृ देवी के पीछे। पछेड़ी एक धार्मिक हस्त निर्मित वस्त्र, वस्त्र का नाम है पछेड़ी, एक धार्मिक हस्त निर्मित वस्त्र है। इसके केंद्र में मातृ देवी का चित्र बनाया जाता है माता नी पछेड़ी के केंद्र में। ऐसा माना जाता है कि इसकी शुरुआत गुजरात के घुमंतु बाघरी समुदाय, बाघरी समुदाय कहाँ से है? गुजरात से। ये एक टर्म मिल गया, इसको याद रखिएगा। बाघरी समुदाय गुजरात से है। इनके लोगों ने की और इनको निचली जाति के कारण पूजा नहीं करने देते थे, इस कारण से ये एक इनोवेटिव आइडिया ले आए। इन्होंने अपने कपड़ों पे ही देवी माता के चित्रों को अंकित करना शुरू कर दिया और उनसे ही अपना स्वयं का पूजा स्थल बना लिया। ये ऐसे लोग होते हैं कि जो कि देश को हमेशा आगे ले जाने का काम करते हैं। ये विवाद नहीं उत्पन्न करते हैं कि नहीं अब हम ये धर्म छोड़ के वो धर्म चले जाएंगे, ये समस्या नहीं है, ये ये समाधान की बात करते हैं। ऐसे ही आपने अभी न्यूज़ में सुना होगा, एक राम नामी संप्रदाय है।
रामनामी संप्रदाय, उसमें भी कुछ बेवकूफ़ राजा लोग जो भी थे उन्होंने इनको आदिवासी आदिवासी लोग थे, इनको मंदिरों में नहीं जाने देते थे इन लोगों को। तो इन्होंने एक इनोवेटिव आइडिया निकाला। इन्होंने अपने पूरे शरीर में राम नाम, राम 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 ऐसे पूरा नाम अंकित करवा लिया। तो इसके जितने भी जो पुराने लोग थे वो सभी पूरे शरीर में अपने राम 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 नाम अंकित करा लिया। अब भाई रोक के दिखाओ कि मंदिर कैसे नहीं जाने दोगे। अब तो वो भाई इसको बोलते हैं कि सिया राम में सब जग जानी। तो ये इनोवेटिव लोग होते हैं। माता की मातानी पछेड़ी को गुजरात की कलमकारी भी कहा जाता है, क्योंकि यह दक्षिण भारत की कलमकारी कला से मिलती जुलती है। इस चित्रकारी की एक ही विधि अर्थात बांस से बनी कलम का उपयोग किया जाता है। इसमें बांस से बनी कलम का उपयोग किया जाता है मातानी पछेड़ी चित्रकारी में। पिथौरा चित्रकला, यह इसका इतिहास काफ़ी पुराना है। यह इसके हजारों वर्ष पुराने गुफा चित्रों में भी इस कला शैली के दर्शन होते हैं। पिथौरा चित्रकला गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में ये जो जनजातियों द्वारा बनाए गए चित्रों में देखने को मिलता है इनकी छवि। जैसे कौन कौन सी जनजातियाँ, राठवा, भील, नायक व ताड़ी जनजातियों द्वारा बनाए गए चित्रों में इनको देखने को मिलता है पिथौरा चित्रकला का। ये चित्रकारियाँ आदिवासियों के सामाजिक, सांस्कृतिक और पौराणिक जीवन एवं मान्यताओं के संबंध की जानकारी देते हैं। याद रखिएगा, पिथौरा चित्रकला आदिवासी चित्रकला से संबंधित है। इसमें सात घोड़ों का विशेष महत्व है। ये सात घोड़े उन सात सात पहाड़ियों का नेतृत्व करते हैं या प्रतिनिधित्व करते हैं जिन पे राठवा समुदाय के निवासी निवास करते थे। यानी कि जैसे राठवा समुदाय के निवासी निवास कर रहे हैं, इनके चारों ओर सात पहाड़ियाँ थी, इनका प्रतिनिधित्व सात घोड़े करते हैं। पिथौरा चित्रकला एक कला शैली से अधिक एक अनुष्ठान है। ये कला शैली से एक अनुष्ठान है। यह या तो भगवान के प्रति आभार प्रकट करने अथवा इच्छा या वरदान मांगने के लिए किया जाता था। सुलेमानी कटोरे, ये अकीक एक पत्थर होता है जिसे सुलेमानी कटोरे भी कहते हैं, जिसे कटोरा बनाते हैं उसे सुलेमानी कटोरा कहते हैं। यह मध्यम स्तर का मूल्यवान पत्थर है। यह राजपीपला की भूमिगत खानों में और रतनपुर की नदी तल में पाया जाता है। इस पत्थर को इन कटोरे जैसे अलग अलग सजावटी वस्तुएं बनाने के लिए निर्मित किया जाता है। अठारहवीं सदी में खंबात का बंदर खंबात का बंदरगाह खंबात की खाड़ी में अब सानंद जिले में है। सुलेमानी पत्थर का उद्योग केंद्र था। सुलेमानी पत्थर का उद्योग केंद्र अठारहवीं शताब्दी में खंबात का बंदरगाह था। पाटन पटोला, पाटन पटोला कहाँ ये गुजरात का है, उत्तरी गुजरात का है। जैसे पाटन क्षेत्र नाम से ही आपको अंदाज़ा लग जाना चाहिए कि यह गुजरात का पाटन क्षेत्र की कला है। यह शुद्ध रेशम से बुनी हुई दोहरी इकत या पटोला की प्राचीन कला है। इसमें दोनों तरफ डिजाइन किए जाते हैं, वस्त्र के एक ही तरफ नहीं, दोनों तरफ इसमें डिजाइन किए जाते हैं। बंधनी प्रक्रिया के रूप में इसे जाना जाता है। इसकी रंगाई तकनीक को बंधनी प्रक्रिया के बांधनी प्रक्रिया के तौर पर जाना जाता है। किन्नौरी शॉल।
यह किन्नौर हिमाचल प्रदेश में है, तो हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध शॉल है किन्नौरी शॉल। ज्यामितीय डिजाइन के पर मध्यम एशियाई संस्कृति का अत्यधिक प्रभाव है। इसकी डिजाइन में ऐसे रूपांकन शामिल हैं जो आमतौर पर धर्मों और संस्कृतियों के प्रतीक हैं। इसके आधार के रंग प्राकृतिक धूसर, काला भू काला भूरा, सफ़ेद हैं और इसके अलंकरण के रंग नारंगी, नीला, हरा आदि हैं। इन शालों को अधिकांशतः दो भागों में बुना जाता है, दो भागों में बुना जाएगा, फिर इनको सिलाई के द्वारा आपस में जोड़ दिया जाता है। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियाँ, रोगन चित्रकला। यह क्वाड मीटिंग के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री ने जापान के प्रधानमंत्री को एक सफ़ेद रोगन भेंट किया। रोगन चित्रकला का एक प्रति उनको भेंट की गई। रोगन वस्तुतः वस्त्र पर की जाने वाली चित्रकला का एक रूप है। कपड़े पे जो चित्रकारी की जाती है एक उसे मतलब कपड़े पे चित्रकारी का एक रूप है रोगन चित्रकला, जो कि जापान के प्रधानमंत्री को भारत के प्रधानमंत्री द्वारा गिफ्ट किया गया है। इसे चार शताब्दियों से अधिक पुराना माना जाता है। यह वर्तमान में गुजरात के कच्छ के निरोना में केवल एक ही परिवार द्वारा संरक्षित है। गुजरात के कच्छ के निरोना में केवल एक ही परिवार द्वारा संरक्षित है रोगन चित्रकला। रोगन चित्रकला केवल एक ही परिवार द्वारा संरक्षित है। रोगन फारसी शब्द का फारसी शब्द से निकला है। इसका अर्थ है तेल या वार्निश। इस इस कला में उबले हुए तेल और वनस्पति रंगों से बने पेंट का उपयोग किया जाता है। अरंडी के तेल से बने एक विशेष पेस्ट का उपयोग किया जाता है। इसमें समानता ज्यामितीय रूपांकनों को प्राथमिकता दी जाती है। रोगन चित्रकला याद रखिएगा, इसे एक ही परिवार द्वारा संरक्षित किया गया, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और यह गुजरात के कच्छ के निरोना में इसका निर्माण किया जाता है रोगानी चित्रकला का। सांझी चित्रकला ये भी इम्पोर्टेंट है। भारतीय प्रधानमंत्री ने क्वाड बैठक के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति को सांझी चित्रकला दी। इससे भी एमसीक्यू कहिए बना दे कि जापान के प्रधानमंत्री को रोगन चित्रकला दी और अमेरिका के प्रधानमंत्री को सांझी चित्रकला साझी चित्रकला भेंट की। इस चित्रकला का विकास पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी के दौरान उत्तर प्रदेश के वृंदावन में हुआ है। ये याद रखिएगा, सांझी चित्रकला का विकास कहाँ हुआ है? उत्तर प्रदेश के वृंदावन में। इसमें कृष्ण जीवन की घटनाओं पर आधारित चीज़ें बनाई जाती हैं। सांझी शब्द का अर्थ है सांझ या संध्या से लिया गया है और यह संध्या के समय मंदिरों में रंगोली बनाने की प्रथा से संबंधित है। सांझी चित्रकला संध्या के समय मंदिरों में रंगोली बनाने से संबंधित है। इसका विकास उत्तर प्रदेश के वृंदावन में हुआ है। पट्ट चित्रकला उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने वेटिकन सिटी में पोप फ्रांसिस से मुलाकात की और उन्हें पट्ट पट्ट चित्रकला या पट्ट पेंटिंग भेंट की। यह एक स्क्रॉल पेंटिंग उस उड़ीसा की विशिष्ट पेंटिंग है। इसका उत्पत्ति बारहवीं शताब्दी से मानी जाती है। विशेष कैनवास पर बनाया जाता है। सूती साड़ियों को इमली के घोल के साथ बिछाया जाता है और तत्पश्चात क्ले पाउडर से इसे लेपित किया जाता है। यह कला श्री जगन्नाथ पंथ और पुरी के मंदिर परंपराओं के निकटता से संबंधित है। इसमें अधिकतर ये पुरी के जो तीन त्रिदेव हैं, इनको ही विवरण किया जाता है।
अगला है रत्नागिरी की शैल नक्काशियाँ पेट्रोलिक्स। ये इसलिए अभी न्यूज़ में है क्योंकि रत्नागिरी में एक मेगा ऑयल रिफाइनरी प्रस्तावित थी। इसमें कह रहे थे कि अगर ये ऑयल रिफाइनरी स्थापित की जाएगी तो ये जो रत्नागिरी की शैल नक्काशियाँ हैं ये मतलब इनको नुकसान पहुंचेगा। तो पेट्रोल, जिनको पेट्रोग्लिफ्स कहते हैं, शैल चट्टान की तरह के हिस्से की सतह के हिस्से को काटकर बनाया जाता है। किसी शैल चट्टान, शैल की सतह के हिस्से को हटाकर निर्मित किया जाता है पेट्रोग्लिफ्स। यह शैल नक्काशियाँ प्रागैतिहासिक युग के दौरान कठोर लेटराइटिक शैल पर बनाई गई हैं जो रत्नागिरी में अवस्थित है। इन्हें यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की अनंतिम सूची में शामिल किया गया। अनंतिम सूची कौन सी सूची होती है? जैसे भारत सरकार ने यूनेस्को को कहा कि हमको रत्नागिरी की जो शैल कृतियाँ हैं <coughs> सॉरी, जो रत्नागिरी की शैल कृतियाँ हैं उनको हमको यूनेस्को की लिस्ट में, यूनेस्को की लिस्ट में शामिल करना है। तो जो प्रस्ताव भेजा भारत सरकार ने, तो वो अभी सूची में शामिल नहीं किया गया यूनेस्को की, तो वह यूनेस्को की अनंतिम अनंतिम सूची में, टेंटेटिव सूची में शामिल किया गया कि विचारशील है, कि विचार करेंगे, अगर इसको देखेंगे, अगर ये पूरे प्रमाण प्रस्तुत आप कर देते हैं कि सूची में शामिल करने लायक है तो हम शामिल करेंगे। जैसे आप फेसबुक में किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं तो अभी आप उसके फ्रेंड नहीं हुए हैं, आप उसकी अनंतिम सूची में भी लिस्टेड हैं, जब वो एक्सेप्ट हो जाएगी तो आप उसके फ्रेंड कहलाएंगे। ऐसा ही एक अनंतिम सूची होती है। तो रत्नागिरी को भेजा गया है भारत सरकार के द्वारा, जो कि अभी अनंतिम सूची में शामिल किया गया है। जिसे कोंकण क्षेत्र में एक हज़ार से अधिक शैल नक्काशियाँ हैं। इन्हें कातल शिल्प भी कहा जाता है। इन पर अलग अलग जानवरों, पक्षियों, ज्यामितीय संरचनाओं और प्राचीन चित्रलेखों को उकेरा गया है। भीमबेटका और मिर्जापुर नक्काशियों के विपरीत यहाँ जानवरों के शिकार के किसी भी दृश्य को चित्रित नहीं किया गया है। रत्नागिरी में जो शैल नक्काशियाँ हैं उन पर जानवरों के शिकार से संबंधित कोई भी दृश्य अंकित नहीं है, जबकि भीमबेटका और मिर्जापुर में जो नक्काशियाँ मिली हैं उनमें जानवरों के शिकार को दर्शाया गया है। भारतीय शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र, इसको देख लेते हैं। इनको चार प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है। अवनद्यवाद, अवनद्यवाद मतलब इसमें खींची हुई खाल के, की जीवों की, मरे हुए जीवों की चमड़ी को खींच के एक सेट किया जाता है, जैसे कि डमरू या कि नगाड़ा या ढोल, तबला वगैरह, ये अवनद्यवाद कहलाते हैं। धन घनवाद्य, घनवाद्य ये किसी ठोस चीज़ में होते हैं, सॉलिड के होते हैं, जैसे घंटी हो गया, चिमटा हो गया, ये सॉलिड मटेरियल से बने होते हैं। और ये जब इनको आपस में टकराया जाता है या किसी अन्य चीज़ से टकराया जाता है तो ये ध्वनि उत्पन्न करते हैं। ये कहलाते हैं कौन? घनवाद्य, जो घन चीज़ों से बने हों। सुशिरवाद्य, इनको एरोफोन या कि वायु यंत्र भी कहते हैं। सुशिर मतलब होता है हवा, वायु। ये वायु से उत्पन्न ध्वनि से, ये वायु से ध्वनि उत्पन्न करते हैं, जैसे शहनाई, बांसुरी आदि। तांतवाद्य जैसे हो गया गिटार, सारंगी वगैरह हो गया। यह ध्वनि, इसमें ध्वनि कहाँ से उत्पन्न होती है? दो बिंदुओं के बीच तारों के कंपन द्वारा ध्वनि उत्पन्न की जाती है। तांतवाद्य चार प्रकार से हैं, अवनद्धवाद, घनवाद, सुशिरवाद और तांतवाद। ये न्यूज में इसलिए क्योंकि एक पद्म पद्म विभूषण प्राप्त संतूर वादक थे पंडित शिव कुमार शर्मा, इनकी अभी निधन हो गया, इसलिए यह न्यूज में था। और ये इसका जो वर्गीकरण किया गया है ये कहाँ पे मिलता है? भरत मुनि द्वारा रचित नाट्य शास्त्र में इसका वर्गीकरण किया गया है। भारतीय पारंपरिक या कि शास्त्रीय वाद्य यंत्रों को चार समूहों में वर्गीकृत किया गया है। कहाँ पे? नाट्य शास्त्र नामक एक ग्रंथ है भरत मुनि द्वारा रचित, जो कि 400 से 200 ईसा पूर्व का माना जाता है। 400 से 200 ईसा पूर्व, यानी कि ईसा मसीह के 400 जन्म के 400 साल पहले भरत मुनि ने एक नाटक लिखा था नाट्यशास्त्र। इसमें भारतीय संगीत वाद्य यंत्रों को चार समूहों में वर्गीकृत किया गया है। रंग स्वाधीनता क्या है? संगीत नाटक अकादमी द्वारा रंग स्वाधीनता का आयोजन किया गया। रंग स्वाधीनता स्वतंत्रता सेनानियों की स्मृतियों को सजो सजोने के लिए एक उत्सव है। स्वतंत्रता सेनानियों की स्मृतियों को सजोने के लिए एक उत्सव है जिसे रंग स्वाधीनता नाम दिया गया है। इस इस दौरान देश भर में निम्नलिखित लोक संगीत परंपराओं का प्रदर्शन किया गया। पांडवों का कड़ा, ये कहाँ पे इसका मंचन किया गया? यह मेवात में इसकी उत्पत्ति, पांडवों का कड़ा मंचन की उत्पत्ति मेवात में हुई। यह आमतौर पर महाभारत के प्रसंगों और युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप की अद्भुत वीरता पर केंद्रित है, यानी कि यह राजस्थान में ज़्यादा प्रचलित है पांडवों का कड़ा। ओग्गु कथा, यह तेलुगु भाषी क्षेत्रों का एक लोक नाट्य रूप है। ओग्गु कथा तेलुगु भाषी क्षेत्र का लोक नाट्य रूप है। पंजाब की ढाड़ी ढाड़ी गायन परंपरा पंजाब की है। यह गुरु हरगोबिंद ने युद्ध के मैदान में शस्त्र हाथ में उठाए वीरों के बीच बहादुरी को प्रेरित करने के लिए की थी। इसकी शुरुआत गुरु हरगोबिंद सिंह ने की थी। पंजाब की ढाड़ी गायन परंपरा, ये याद रखिएगा। पोवाड़ा, यह महाराष्ट्र की लोकप्रिय गाथा गीत गायन की एक समृद्ध पारंपरिक शैली है पोवाड़ा। दस्तानगोई, दस्तानगोई ये तो नाम से ही इसमें स्पष्ट हो जाएगा कि ये पारंपरिक फारसी शैली है। दस्तानगोई करने वाले कलाकारों की ध्वन्यात्मक आवाज़ों में रानी लक्ष्मीबाई की वीर गाथा जीवंत हो उठी। दस्तानगोई जैसे किसी की दास्तां बताना, ऐसा है दस्तानगोई। दास्ता किस शब्द? फारसी शब्द, फारसी भाषा का शब्द है। शुभंग लीला, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप फाइव स्टार की रैंक दे सकते हैं। शुभंग लीला।
यह हाल ही में इम्फाल में अखिल मणिपुर सुभंग लीला महोत्सव के पचासवें संस्करण का आयोजन हुआ है। तो सुमंग लीला का के पचासवें संस्करण का आयोजन हुआ है, कहाँ पे हुआ है? मणिपुर के इम्फाल में। सुमंग लीला उन्नीसवीं से बीसवीं सदी में विकसित एक प्रांगण या नाटकी मणिपुर नाट्य कला है। सुमंग लीला एक नाट्य कला है। ऐसा माना जाता है कि यह मैतेई समुदाय के एक अनुष्ठान लाई हरोबा से प्रेरित है। मैतेई समुदाय का एक अनुष्ठान है लाई हरोबा, जिससे प्रेरित होकर सुमंग लीला का आयोजन किया गया। वर्तमान में यह नैतिक मूल्यों, एकता और अखंडता जैसे मुद्दों को संबोधित करता है। इस प्रकार लोगों को शिक्षित करने तथा समाज में सुधार लाने के लिए ये काम करता है सुमंग लीला। इसमें महिला कलाकारों की सभी भूमिकाएं पुरुष कलाकारों द्वारा निभाई जाती हैं। जो पुरुष थिएटर होंगे उसमें महिला कलाकारों की सभी भूमिकाएं पुरुष कलाकारों द्वारा निभाई जाएंगी और जो महिला थिएटर होंगे उसमें पुरुष पात्रों की सभी भूमिकाएं महिला कलाकारों द्वारा निभाई जाएंगी, यानी कि वाइसे वर्षा। ताड़ के पत्ते की पांडुलिपि केरल के तिरुवनंतपुरम में ताड़ के पत्ते की पंड ताड़ के पत्ते की पांडुलिपियों का प्रथम संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है। ये पांडुलिपियां ज्ञान को प्रसारित करने और संरक्षित करने के लिए मानव की सबसे प्राचीन व्यापक तकनीकों में से एक हैं। इन्हें दो प्रकार के ताड़ वृक्षों से प्राप्त किया जाता है, एक है पलमीरा और तालीपोटा। पलमीरा का पत्ता मोटा और कम लचीला होता है और यह समय के साथ कमजोर हो जाता है, जो जबकि तालीपोटा का पत्ता पतला और अधिक लचीला होता है। इसमें उत्कृष्ट स्थायित्व होता है। ऐसा कहा जाता है कि लगभग 600 वर्षों तक यथास्थिति में रह सकता है। पलमीरा और तालीपोटा ये ताड़ वृक्षों के दो प्राप्त हैं, दो प्रकार हैं जिनसे ये जो भी पाम लीफ में जो भी मैन्युस्क्रिप्ट लिखी जाती है वो इन दो प्रकार के पत्तों में लिखी जाती है, पलमीरा और तालीपोटा। इस भारतीय, नेपाली और दक्षिण पूर्व एशियाई संस्कृति एवं धर्म से जुड़े कई अनूठे स्रोत इसमें लिखे हुए हैं। ढोकरा कला ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको देखिएगा कि बंगाल का लाल बाजार गांव ढोकरा धातु शिल्प केंद्र का केंद्र धातु शिल्प का केंद्र बनता जाता है। ये भी एक तरीके की मोम आधारित कला ही है, मोम के द्वारा जो बनाए जाते हैं, जो धातु की मूर्तियां बनाई जाती हैं मोम आधारित, इनके अंदर मोम भर दिया जाता है, फिर ऊपर से सांचा बनाया जाता है और फिर अब इसमें मेटल को पोर कर दिया जाता है, तो फिर ये मोम पिघल के बाहर आ जाता है और ये मेटल मूर्ति का रूप ले लेता है। ये ढोकरा धातु शिल्प का केंद्र बनता जा रहा है। यह गांव बंगाल और झारखंड की सीमा पर स्थित है। ढोकरा गांव पश्चिम बंगाल में दो स्थान बिकना बांकुरा और दरियापुर वर्धमान जिला, यह ढोकरा कलाकृतियों के लिए फेमस हैं। पश्चिम बंगाल में दो जिले फेमस है, बांकुरा और वर्धमान। यहाँ पे एक दरियापुर गांव है और बिकना गांव है। ढोकरा धातु की एक ढलाई कला है। इसमें ढलाई के लिए प्राचीन लुप्त मोम विधि का उपयोग किया जाता है।
लॉस्ट वैक्स कास्टिंग का प्रयोग किया जाता है। यह तांबे और इसकी मिश्र धातुओं या कांस्य जैसी अलौह धातु का इस्तेमाल करने के कारण विशिष्ट है। यह एक प्राचीन परंपरा है और इसका उल्लेखित प्रगति इसका प्रलेखित इतिहास लगभग पाँच हज़ार वर्ष पुराना है। ढोकरा कला का इतिहास पाँच हज़ार वर्ष पुराना है। यह झारखंड की पारंपरिक कला है और यह मूर्ति निर्माण की कला, ढोकरा कला मूर्ति निर्माण की कला है, वस्त्र निर्माण की कला नहीं है, ये याद रखिएगा। ये दूसरा टॉपिक हमारा यहीं तक था। अब हम तीसरा टॉपिक डिस्कस करते हैं। तीसरा यूनिट संबंधित है मतलब न्यूज में रहे कुछ महत्वपूर्ण स्थल। आइए अब हम तीसरे यूनिट पे चलते हैं। थर्ड यूनिट का पहला सब यूनिट है साइक्लोपियन वॉल। साइक्लोपियन वॉल ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि बिहार सरकार ने एएसआई को, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को साइक्लोपियन वॉल को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में सूचीबद्ध करने का प्रस्ताव रखा, इसलिए यह न्यूज में है। अब देख लेते हैं यह साइक्लोपियन वॉल के बारे में। यह एक पत्थर की एक दीवार है जिसकी लंबाई लगभग 40 किलोमीटर है और यह ढाई हज़ार वर्ष से अधिक पुरानी है। और इस ये है कहाँ पे? बिहार का प्राचीन शहर एक राजगीर था, जो कि ये ढाई हज़ार सॉरी चालीस किलोमीटर लंबी दीवार से घिरा हुआ था। ये आप देख सकते हैं इसमें, इसके डायग्राम चित्र में, ये अनगढ़ पत्थरों से बनी हुई एक दीवार है जो लगभग 40 किलोमीटर तक फैली हुई है और यह राजगीर के चारों ओर फैली हुई है। राजगीर यह बिंबिसार और उसके पुत्र अजातशत्रु की राजधानी थी। राजगीर बिंबिसार और अजातशत्रु की राजधानी थी। दोनों शासक बुद्ध के समकालीन थे। ये याद रखिएगा, बुद्ध के समकालीन कई बार PCS वगैरह में पूछ लिया जाता है। बिंबिसार और अजातशत्रु ये बुद्ध के समकालीन थे। दीवार का निर्माण मौर्य पूर्व युग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पहले कराया गया था। यह पूर्व मौर्य युग, मौर्य साम्राज्य के स्थापित होने के पहले ही इस दीवार का निर्माण करवाया गया था। किस दीवार का निर्माण? साइक्लोपियन वाल का। साइक्लोपियन वाल का निर्माण मौर्य युग के दौरान नहीं किया गया, ये याद रखिएगा। ये इसे मौर्य युग के पहले ही इसका निर्माण करवाया गया है, साइक्लोपियन वाल का निर्माण। इसे बृहद्रथ वंश के दूसरे शासक राजा जरासंध ने निर्मित करवाया था। जरासंध का महाभारत में भी इसका जिक्र आता है, लेकिन वो जरासंध हो सकता है दूसरा हो, लेकिन इसको याद रखने के लिए आप याद कर सकते हैं। जरासंध काफ़ी ताकतवर राजा था, इसने साइक्लोपियन वॉल का निर्माण करवाया था, जो कि पत्थर से निर्मित 40 किलोमीटर लंबी दीवार है।
इसे राजगीर को बाहरी शत्रुओं और आक्रमणकारियों से बचाने के लिए निर्मित करवाया गया था। इस दीवार को विशाल अनगढ़ पत्थरों से बनाया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, UPSC में इसका एक कथन बना के दे सकता है प्री में। विश्व में साइक्लोपियन चिनाई के सबसे पुराने उदाहरणों में से एक है। साइक्लोपियन चिनाई क्या है? यह एक प्रकार के महापाषाण स्थापत्य का वर्णन करने के लिए उपयोग किया जाने वाला शब्द है। इसमें गारे के बिना, गारे या मोर्टार के बिना पत्थर के असामान्य रूप से बड़े खंडों का उपयोग करना शामिल है। प्रायः किलेबंदी हेतु इस प्रकार की चिनाई का उपयोग किया जाता था। ऐसा माना जाता है कि राजगीर में Cyclopean wall frontier of the Roman empire के समान है। फ्रंटियर ऑफ रोमन एम्पायर क्या है कि यह एक, ये एक तरीके की दीवार ही है जो कि जर्मनी, ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड से होकर गुजरती है। इसे frontier of the Roman empire कहते हैं। उससे तुलना की गई है साइक्लोपियन वॉल ऑफ बिहार की, जो कि राजगीर में अवस्थित है। विश्व धरोहर स्थलों की नामांकन प्रक्रिया क्या है? एक हो, इसमें सबसे पहले जब किसी भी देश को अपनी सीमाओं के भीतर किसी भी संरचना को महत्वपूर्ण प्राकृतिक या सांस्कृतिक विरासत स्थलों को इन्वेंटरी बनाकर उठाना चाहिए, मतलब ये पहला कदम है। जैसे ये साइक्लोपियन वॉल को अगर विश्व धरोहर स्थल में नामांकित करना है तो एएसआई यूनेस्को के पास अपना प्रस्ताव भेजेगी, तो यूनेस्को की वह अनंतिम सूची में लिस्ट हो जाएगा। अब नामांकन फाइल करने के लिए यूनेस्को द्वारा स्थल को अनंतिम सूची में शामिल करने के बाद उस देश को आवश्यक दस्तावेज और नक्शे के साथ एक नामांकन दस्तावेज तैयार करना होता है। इसे सलाहकार निकायों के मूल्यांकन के लिए भेजा जाता है। अब अगर ये इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, नामांकित मूल्यांकित मूल्यांकित करने के बाद यह विश्व विरासत समिति पर निर्भर है कि वह विश्व विरासत सूची में अपने अभिलेख पर अंतिम निर्णय लें, उसे विश्व विरासत स्थल की सूची में ऐड करना है या नहीं। वह होता है अंतिम अभिलेख। तीन चरण इसके होते हैं किसी भी स्थल को विश्व विरासत में नामांकित करने के लिए। अब यूनेस्को दर्जे का अर्थ क्या होता है? इसके लिए यह केवल स्थलों के लिए ही नहीं बल्कि उस राज्य के अन्य ऐतिहासिक स्थलों को भी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन को बढ़ावा देता है। पर्यटकों की संख्या स्वतः ही बेहतर सुविधाओं और समुदाय के लिए आय को यहाँ लाएगी, जिससे विरासत जहाँ पे विरासत स्थल स्थित है वहाँ अगर अधिक पर्यटन पर्यटक आएंगे तो अपने आप ही उस एरिया की सुविधाओं में, रख रखाव की व्यवस्थाओं में, होटल वगैरह पर्यटन की सुविधाएं से जो रिलेटेड व्यवस्थाएं होती हैं उनमें सुधार होगा। एक बार जब कोई स्थल विश्व विरासत स्थल की सूची में आ जाता है तो उसकी ये प्रतिष्ठा नागरिकों और सरकार के बीच इसके संरक्षण के प्रति जागरूकता को बढ़ावा देती है।
देश में इन स्थलों के संरक्षण के लिए विश्व विरासत समिति से वित्तीय सहायता और विशेषज्ञ राय भी प्राप्त हो सकती है। इन स्थलों को युद्ध के समय भी जेनेवा समझौते के तहत संरक्षण मिलता है। जो भी स्थल यूनेस्को की लिस्ट में सूचित हो जाते हैं उनको युद्ध के समय पर भी उनको डैमेज नहीं किया जा सकता है। ये ऐसा जेनेवा समझौता कहता है कि विश्व विरासत स्थल में शामिल स्थानों को किसी भी युद्ध के समय पर भी उनको नष्ट नहीं किया जाएगा। अब इसमें यूनेस्को के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है जो कि इसमें इम्पोर्टेंट टर्म भी है। यूनेस्को की स्थापना 1945 में की गई है। लगभग एजुकेशन से रिलेटेड रिलेटेड चीज़ों में दिया जाता है। एजुकेशन इन द सेंस जैसे साइंस हो गया, संचार, सूचना, ये सारे एजुकेशन से संबंधित हैं। इसका उद्देश्य क्या है? सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और आजीवन सीखने की व्यवस्था उपलब्ध कराना, उभरती हुई सामाजिक और नैतिक चुनौतियों से निपटना। इसके एक सौ पंचानवे देश हैं और आठ एसोसिएट सदस्य हैं। इसकी संरचना क्या है? यूनेस्को को सचिवालय की अध्यक्षता, यूनेस्को के सचिवालय की अध्यक्षता इसके महानिदेशक करते हैं। यह जनरल कॉन्फ्रेंस और कार्यकारिणी बोर्ड के निर्णयों को लागू करता है। यूनेस्को से संबंधित पुरस्कार, सांस्कृतिक विरासत संरक्षण कार्यक्रम के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार और यूनेस्को फेलिक्स हॉफ हॉफोएट बेइगनी शांति पुरस्कार, हॉफोएट बोइगनी शांति पुरस्कार, ये दो पुरस्कार यूनेस्को के द्वारा दिए जाते हैं। इसे निजी व्यक्तियों और संगठनों को सम्मानित सम्मानित किया जाता है एशिया प्रशांत पुरस्कार के द्वारा। और जो हॉफोएट बोइगनी शांति पुरस्कार है यह जीवित व्यक्तियों व सक्रिय संस्थाओं को शांति का शांति को बढ़ावा देने के लिए प्रदान किया जाता है। इसमें ये इम्पोर्टेंट जानकारी है। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य समूह का भी सदस्य है यूनेस्को। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य समूह का भी एक सदस्य है। अब इसमें ये दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यूनेस्को के तीन सदस्य संयुक्त राष्ट्र के सदस्य नहीं हैं। यूनेस्को के ऐसे तीन सदस्य हैं जो संयुक्त राष्ट्र यूएन के सदस्य नहीं। कौन कौन से हैं? एक है कुक आइलैंड्स, न्यू आइलैंड और फिलिस्तीन। ये तीन सदस्य यूनेस्को के तो सदस्य हैं लेकिन संयुक्त राष्ट्र के सदस्य नहीं हैं। फिल, फिलिस्तीन, न्यू और कुक आइलैंड्स, ये याद रखिएगा। और तीन ऐसे सदस्य देश हैं जो यू संयुक्त राष्ट्र के तो सदस्य हैं पर यूनेस्को के सदस्य नहीं हैं। वो कौन कौन से हैं? इजराइल यूनेस्को का सदस्य नहीं है, लिechtenstein यूनेस्को का सदस्य नहीं है और यूएसए यूएसए जनरली अगर ये ऑप्शन में दे देता है तो कोई सोच भी नहीं सकता है कि जिस जिसने ना पढ़ा होगा तो वो ये नहीं गेस कर पाएगा कि यूएसए यूनेस्को का सदस्य नहीं होगा, ऐसा हो सकता है क्या? तो ये इसको गलत कर देंगे, लेकिन याद रखिएगा यूनेस्को यूनेस्को का सदस्य यूएसए नहीं है। संयुक्त राष्ट्र का तो है ही, उसी की चलती संयुक्त राष्ट्र में, लेकिन वह यूनेस्को का सदस्य नहीं है संयुक्त राज्य अमेरिका। और यूनेस्को में ऐसे तीन सदस्य हैं जो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य नहीं हैं, कुक आइलैंड्स, नीयू और फिलिस्तीन, ये याद रखिएगा।
आगे चलते हैं। बिहार में अन्य यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल हैं, जैसे एक नालंदा विश्वविद्यालय है, बोधगया महाबोधि मंदिर। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने की पाँचवीं शताब्दी की शुरुआत में, और यह बारहवीं शताब्दी तक कार्यशील रहा। और इसके बाद मुगल आक्रमण का जो भी मुस्लिम आक्रमणकारी आए उन्होंने इसको नष्ट कर दिया। इसे सरकार द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। अब बोधगया का महाबोधि मंदिर, इसे 2002 में सूचीबद्ध किया गया था यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में, और नालंदा को भी 2002 में ही सूचित की सूचीबद्ध किया गया था। बोधगया वह स्थान है जहां भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। मूल इस यह जो मंदिर है यहाँ पे, इसकी मूल संरचना सम्राट अशोक द्वारा बनवाई गई थी और इसके बाद इसे गुप्त काल के अंत में पूरी तरह से ईंटों से बनाया गया था। वर्तमान का जो मंदिर है वह पाँचवीं से छठवीं शताब्दी के बीच का मंदिर है। ये है बोधगया मंदिर और ये है नालंदा यूनिवर्सिटी। अन्य संबंधित सुर्खियां हैं। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि मोहनजोदड़ो के संरक्षण और जीर्णोद्धार पर तत्काल ध्यान नहीं दिया जा, जाता है तो इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची से हटा दिया जाएगा। अगर ये पाकिस्तान में पड़ता है, अगर इस पर पर्याप्त इसके संरक्षण के लिए सरकार द्वारा ध्यान नहीं दिया जा रहा है तो इसके यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची से हटा दिया जाएगा। किसे? मोहनजोदड़ो से। ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है आर्कियोलॉजी के हिसाब से, इसीलिए ये इसको आप फाइव स्टार रेटिंग दे सकते हैं इंपॉर्टेंस के लिए, फाइव स्टार रेटिंग। ये इसे कथन बना के एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब तक के तीन धरोहर हैं जिनको यूनेस्को की विश्व विरासत सूची से हटाया जा चुका है। पहला है ओमान की अरेबियन ऑरिक्स सेंचुरी, इसे 2007 में इस पे खिलाफ एक्शन लिया गया था। जर्मनी के ड्रेसडेन में स्थित एल्बे वैली, इसे 2009 में हटाया गया था विश्व विरासत स्थल की सूची से। और इंग्लैंड का लिवरपूल, इसे हाल ही में 2021 में हटाया गया। इंग्लैंड का लिवरपूल, जर, जर्मनी का एल्बे वैली और ओमान का अरेबियन ऑरिक्स सेंचुरी, इन तीन को हटाया जा चुका है विश्व विरासत के विश्व विरासत की सूची से। ये हटाने की प्रक्रिया क्या है? पहले तो ये चेतावनी देंगे कि भाई आप यूनेस्को के प्रोटोकॉल का उल्लंघन कर रहे हैं, अगर उस पर एक्शन नहीं लेगा तो उन्हें खतरे में विश्व धरोहर नामक एक खतरे में विश्व धरोहर स्थल नामक एक सूची होती है उसमें रखा जाएगा और उसके अंत अंत में फिर सूची से हटा दी दिया जाएगा। तीसरे यूनिट तीसरे यूनिट का सेकंड टॉपिक है आयरन एज। आयरन एज के बारे में देखते हैं। तमिलनाडु के मयिलादुथुरई में एक अभी उत्खनन हुआ है जो कि वो ये बताता है कि भारतीय लगभग बयालीस सौ वर्ष पहले, चार हज़ार दो सौ वर्ष पहले आयरन का इस्तेमाल कर रहे थे। मयिलादुथुरई में खोजे गए लोहे के औजारों के आधार पर तमिलनाडु में लौह युग का संबंध इक्कीस सौ बहत्तर ईसा पूर्व से सोलह सौ पंद्रह ईसा पूर्व तक का माना जा रहा है। इक्कीस सौ बहत्तर से सोलह सौ पंद्रह ईसा पूर्व तक का।
इसमें एक ये महत्वपूर्ण पूरा स्थल है, मलियादम्परई एक महत्वपूर्ण पूरा स्थल है। इसमें पहले भी एक एक्सकेवेशन किए जा चुके हैं। इससे जो सामग्रियां प्राप्त हुई हैं, सूक्ष्म पाषाण जो कि लगभग तीस हज़ार ईसा पूर्व के हैं और प्रारंभिक ऐतिहासिक ऐतिहासिक के जो भी पाषाण मिले हैं वो छः सौ ईसा पूर्व के, इन दोनों के बीच में तीस हज़ार ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व के बीच के इसमें सूक्ष्म पाषाण मिले हैं। कहाँ पे? मयिलादम्परई, यह तमिलनाडु में स्थित एक एक पूरा स्थल है जहाँ पे लोहे के यूज की जानकारी मिलती है कि ये यहाँ के यहाँ पे जो लोग रहते थे वह लगभग बयालीस सौ वर्ष पहले आयरन का यूज कर रहे थे। यहाँ से प्राप्त संस्कृत सांस्कृतिक साक्ष्यों से पता चलता है कि स्थल का समयकाल नवपाषाण काल के ऐतिहासिक काल के मध्य तक था। स्थल का जो समयकाल है, मलिया दम्परई स्थल का जो समय काल है वह नवपाषाण काल से ऐतिहासिक काल के मध्य तक का है। सूक्ष्म इसे पांच चरण में डिवाइड किया गया है। जो भी सांस्कृतिक समय काल है उसे पांच चरण में डिवाइड किया गया है। पहला है सूक्ष्म पाषाण काल, फिर नवपाषाण काल, लौह युग, आरंभिक या पूर्व ऐतिहासिक और ऐतिहासिक काल। इन पांच सांस्कृतिक चरणों में इनको डिवाइड किया गया है और इन्हीं मिट्टी के पत्र, लोहे के उपकरण जैसे चीज़ों से इनके मतलब जो अवशेष प्राप्त होते हैं उनके आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। तमिलनाडु के उत्तर नवपाषाण चरण की शुरुआत बाईस सौ ईसा पूर्व पहले हुई थी। यह निष्कर्ष दिनांकित स्तर से नीचे पाए गए 25 सेंटीमीटर मोटाई के सांस्कृतिक निक्षेपों के अध्ययन पर आधारित है। और पुरातत्वविदों ने यह भी पाया है कि काले और लाल मृदभांड का नवपाषाण काल के अंत में उपयोग शुरू हुआ था, न कि लौह युग में। अभी तक ये समझा जा रहा था कि जो काले और लाल मृदभांड हैं, black and red ware pottery जो है, वह ऐसा समझा जा रहा था कि यह लौह युग लौह युग के शुरुआत में इनका उपयोग किया गया, लौह युग के दौरान इनका उपयोग किया गया। लेकिन अब जो नया इसमें एनालिसिस हुआ है उसमें यह पता चला है कि यह नवपाषाण के अंत में ही इसका उपयोग शुरू हो गया था, ना कि लौह युग के अंत में, काले और लाल मृदभांड, black and red ware pottery में। इसमें नवीनतम खोज से पहले तमिलनाडु के लिए लोहे का प्रयोग प्रथम लोहे के प्रयोग का प्रथम साक्ष्य मेट्टूर के समीप तेलुंगुनूर और मंगडू को माना जाता था, जो कि पंद्रह सौ ईसा पूर्व के आसपास का है। इससे फायदा क्या होगा? कालक्रम के पुनर्निर्धारण में सहायता होगी और लौहयुगीन संस्कृति आधार 2000 ईसा पूर्व में स्थापित हुआ यह माना जा सकता है। और तिथि निर्धारण ने सिंधु घाटी सभ्यता और तमिलगम दक्षिण भारत के संगम काल के बीच के अंतर को बहुत कम कर दिया है, जो कि द्रविड़ संस्कृति और सिंधु घाटी सभ्यता दोनों को अलग माना जा रहा था। द्रविड़ और सिंधु घाटी सभ्यता को अलग माना जा रहा था कि दोनों भिन्न भिन्न संस्कृतियां हैं, इनके बीच की जो अंतर है उसको भी यह खोज कम करने का काम कर रही है। भारत में विभिन्न स्थानों पर विभिन्न कालखंड में लौह युग प्रारंभ हुआ। उन पे कुछ एक उसका एक डेट देख लेते हैं। जैसे तमिलनाडु के मयिलादमपरै में अभी हाल ही में पता चला कि इक्कीस सौ बहत्तर ईसा पूर्व से सोलह सौ पंद्रह ईसा पूर्व के बीच का लौह युग प्रारंभ हुआ। और वाराणसी के निकट उन्नीस सौ से दो हज़ार ईसा पूर्व के बीच में वाराणसी के निकट एक मल्हार है और उत्तर कर्नाटक में ब्रह्मगिरी है। इन दोनों जगहों पे उन्नीस सौ से दो हज़ार ईसा पूर्व के बीच में लोहे का यूज शुरू हुआ। और मध्य गंगा घाटी में सत्रह सौ से अठारह सौ ईसा पूर्व के बीच, तमिलनाडु के मेट्टूर में पंद्रह सौ ईसा पूर्व के बीच और राजस्थान के आहार संस्कृति है वहाँ पे तेरह सौ ईसा पूर्व से, ये आहार संस्कृति मूलतः ताम्र ताम्रपाषाणिक संस्कृति थी, उसके बाद यहाँ पे तेरह सौ ईसा पूर्व के आसपास लोहे का उपयोग स्टार्ट हुआ। भारतीय सभ्यता में धातु के प्रयोग की प्रासंगिकता क्या है? उन धातुओं की, ये इतिहास उन धातुओं के उपयोग से जुड़ा है जो कृषि के लिए आवश्यक हैं और जो बदले में सभ्यता की सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों को आकार प्रदान करते हैं। तांबे के उपयोग के दौरान जो समाज था उसमें तांबा तो व्यापक रूप से उपयोग किया जाता था, लेकिन उसके उपकरण कमज़ोर होते थे, जिसके कारण बहुत ज़्यादा गहराई तक हल खेत को नहीं जोत पाते थे, जिससे उत्पादन उतना ज़्यादा नहीं होता था जितना लौह युग के दौरान हुआ। लोहे के औजार जितने मजबूत नहीं होते थे, साथ ही प्रौद्योगिकी और बड़े पैमाने पर दोहन के लिए तांबे की अनुपलब्धता ने देश के अन्य क्षेत्रों को पाषाण युग में रहने के लिए विवश कर दिया। इसलिए आप देखेंगे जहाँ जहाँ ताम्र पाषाण संस्कृति ताम्र संस्कृति चल रही थी, वहाँ साथ में ताम्र संस्कृति के साथ में ताम्र संस्कृति के साथ में पाषाण संस्कृति भी साथ साथ ही चल रही थी, क्योंकि तांबे की उपलब्धता लिमिटेड थी, इतनी ज़्यादा उपलब्धता नहीं थी कि हर जगह व्यापक तौर पर तांबे का उपयोग एक साथ ही शुरू कर लिया जाए। जब लोहे का उपयोग शुरू हुआ तब समाज में क्या बदलाव आया? उत्तर वैदिक काल के दौरान आर्य संस्कृति के विस्तार का मुख्य कारक लगभग एक हज़ार ईसा पूर्व लोहे के उपयोग की शुरुआत थी। जो आर्य संस्कृति का इतना विस्तार हुआ उसका मुख्य कारक क्या था कि एक हज़ार ईसा पूर्व लोहे का उपयोग व्यापक तौर पर होने लगा। इससे क्या हुआ कि इसे कृषि औजारों और हथियारों का निर्माण हुआ। इस प्रकार कृषि उत्तर वैदिक लोगों के जीवन का महत्वपूर्ण या मुख्य आधार बन गई। इसके अतिरिक्त भारत के उत्तर पूर्वी हिस्सों में घने वनों को साफ करने के लिए भी लोहे के औजारों का उपयोग किया जाता था और इससे पर्याप्त अतिरिक्त जमीन मिली। इस ज़मीन में फिर खेती हुई, सरप्लस उत्पादन हुआ, इससे साम्राज्य स्थापित होने लगे। तीसरा तीसरा टॉपिक है राखी गढ़ी। राखी गढ़ी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इसमें अभी एएसआई ने उत्खनन करवाया है राखी गढ़ी का, जहां से कुछ घरों की संरचना, गलियों और जल निकासी की व्यवस्था का पता चला है राखी गढ़ी में। राखी गढ़ी के बारे में देख लेते हैं। यह उपमहाद्वीप के, भारतीय उपमहाद्वीप के पांच सबसे बड़े हड़प्पा स्थलों में से एक है। भारतीय उपमहाद्वीप में मतलब जो भी हड़प्पा स्थल हैं वह भारतीय उपमहाद्वीप में ही हैं, उनमें से राखी गढ़ी का स्थान पांचवा है उनके एरिया के हिसाब से। सिंधु घाटी सभ्यता के अन्य बड़े स्थल पाकिस्तान में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, गनवेरीवाल तथा भारत में धोलावीरा हैं। इसके बाद राखी गढ़ी का नंबर आता है। राखी गढ़ी ये फिफ्थ नंबर है। फोर्थ नंबर धोलावीरा, पहला हड़प्पा, दूसरा मोहनजोदड़ो, तीसरा गनवेरीवाल, और ये तीनों हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, गनवेरीवाल ये पाकिस्तान में अवस्थित हैं और धोलावीरा और राखी गढ़ी भारत में अवस्थित हैं। इस उत्खनन से पता चला है कि परिपक्व हड़प्पा चरण का प्रतिनिधित्व योजनाबद्ध नगर प्रणाली द्वारा किया गया था। इसमें कच्ची ईंटों के साथ साथ पकी हुई ईंटें ईंटों के घर तथा उनमें उचित जल निकासी की व्यवस्था थी। अभी तक तो ऐसा हम लोग समझते थे कि धोलावीरा में उचित जल निकासी की व्यवस्था थी, लेकिन अब राखी गढ़ी में भी उचित जल निकासी की व्यवस्था देखी गई है। और इसमें राखी गढ़ी में राखी गढ़ी में कच्ची ईंटों के साथ साथ पक्की ईंटें भी, कच्ची प्लस पक्की ईंटें दोनों का यूज साथ साथ में ही किया गया है घरों के निर्माण में। अब मोहनजोदड़ो की खोज को सौ वर्ष पूरे हो गए हैं, इसलिए इससे एक एमसीक्यू तो बनता है। प्री में इसका चांस ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि इसके खोज को सौ वर्ष पूरे हुए हैं। क्योंकि 1922 में आपको याद ही है कि राखालदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का उत्खनन शुरू किया था। वे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के एक अधिकारी थे राखालदास बनर्जी, इनके बारे में भी पूछा जा सकता है। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था प्राचीन मुद्रा, एंशियंट करेंसी। ये 1914 में प्रकाशित हुई थी। इस ये किस विषय पे थी? इसमें सिक्कों का अध्ययन पर केंद्रित ये ये बुक थी जिसे मुद्रा शास्त्र कहा जाता है। मुद्रा शास्त्र यानी सिक्कों का अध्ययन, इसी सब्जेक्ट पे बुक लिखी थी 1914 में प्राचीन मुद्रा। किसने लिखी थी? राखाल दास बनर्जी ने, जिन्होंने 1922 में मोहनजोदड़ो की स्थल की उत्खनन का कार्य आरंभ किया था। इन्होंने बंगाली और अंग्रेजी में कई विनिबंध, मोनोग्राफ एवं पुस्तकें और उपन्यास लिखे। वे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में प्राचीन भारतीय इतिहास और संस्कृति के शिक्षक थे। इसके इनके बारे में, राखाल दास बनर्जी के बारे में भी एक क्वेश्चन बन सकता है। इसमें मिट्टी में बने फर्श और कच्ची ईंटों से निर्मित पशु बलि पशु बलि गर्तों तथा त्रिभुजाकार व वृत्तीय अग्नि देवताओं के साक्ष्य तथा वृत्तीय अग्नि वेदिकाओं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। राखीगढ़ी में पशु बलि की भी पशु बलि के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और अग्नि वेदिकाओं के भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, जो कि कच्ची ईंटों से बने हुए फर्श पर कच्ची ईंटों से बने हुए थे। जैसे पशु बलों पशु जहाँ पे पशु बलि देते थे वहाँ पे नीचे थोड़ा सा गड्ढा करके ऐसे गर्त टाइप का बना देते थे, और जहाँ पे यज्ञ वगैरह करते थे वहाँ पे अग्नि वेदिकाएँ भी मिली मिली हैं।
हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देख लेते हैं। यह दक्षिण एशिया की प्रारंभिक सभ्यता थी। इसे कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है और ये मेसोपोटामिया, मिस्र और चीन के समकालीन थी। इसे आमतौर पर सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। प्राक हड़प्पा तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है हड़प्पा सभ्यता को। एक है प्राक हड़प्पा यानी कि स्टार्टिंग का, फिर परिपक्व हड़प्पाई जो कि अपने यौवन काल में थी, और उत्तर हड़प्पाई जो कि प्रौढ़ावस्था में थी। तो प्राक हड़प्पाई का टाइम पीरियड माना जाता है थर्टी थ्री हंड्रेड ईसा पूर्व से ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड ईसा पूर्व के बीच, और परिपक्व हड़प्पाई ट्वेंटी सिक्स से उन्नीस सौ के बीच, और उत्तर हड़प्पाई नाइनटीन हंड्रेड से सेवनटीन हंड्रेड ईसा पूर्व के बीच का समयकाल माना जाता है। इनकी लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा चुकी है, लेकिन ये मोहरों पर एक पंक्ति के रूप में लिखते थे। इनके अभिलेख छोटे हैं और यह दाएं से बाएं लिखी गई है लिपि। ये याद रखिएगा, हड़प्पा लिपि जो है वह दाएं से बाएं की ओर लिखी गई है। और ये किस पद्धति से लिखी गई है? यह बेस्ट्रोफेडन पद्धति से लिखी गई है। इसमें क्या होता है कि जहाँ लेखन दाएं से बाएं और फिर बाएं से दाएं शुरू होता है। जैसे ये दाएं से बाएं ऐसे लेखन शुरू हो रहा है, ऐसे लेखन शुरू हो रहा है। अब ये इसी को फिर यहाँ से ऐसे शुरू कर देंगे, ये फिर ऐसे लाइन जाएगी, ये ऐसे लेखन शुरू करते थे। अभी हम लोग कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं, फिर ऐसे लिखते हैं, फिर ऐसे लिखते हैं। और जो अरबी लिपि है वह दाएं से बाएं लिखी जाती है ऐसे, लेकिन इसमें क्या था, बेस्ट्रोफेडन प्रगति थी। ये दाएं से बाएं लिखते हैं, फिर उसी क्रम में बाएं से दाएं चले आते हैं। सिनौली में एक योद्धा वर्ग की उपस्थिति का भी पता चला। सिनौली में अभी करंट में ही इसमें तीन चार साल पहले इसमें एक्सकेवेशन हुआ था, जो कि यूपी में है। सिनौली स्थल यूपी में है। यहाँ पे योद्धा वर्ग की उपस्थिति का भी संकेत मिलता है। हाल ही के उत्खनन के दौरान कौन कौन से साक्ष्य मिले हैं? इसमें दो महिलाओं के कंकाल मिले हैं जो लगभग पाँच हज़ार वर्ष पुराने माने जाते हैं। अंत्येष्टि अनुष्ठानों के हिस्से के रूप में इन कंकाल अवशेषों के साथ पात्र और अन्य कलाकृतियां दफन हुई भी मिली हैं। इसमें कलाकृतियां क्या मिली हैं? सेल खड़ी निर्मित मुहर मिली है, टेराकोटा से बनी हुई चूड़ियाँ मिली हैं। कहाँ पे? राखी गढ़ी की बात हम लोग कर रहे हैं। वहाँ पे सेल खड़ी निर्मित मुहर, टेराकोटा से बनी चूड़ियाँ, हाथी के रूपांकन के साथ टेराकोटा की मुहर और हड़प्पा लिपि के साक्ष्य मिले हैं। और एक टीला नंबर तीन है यहाँ पे, जहाँ पे एक कुलीन बस्ती के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। यानी कि यहाँ पे इम्पोर्टेंट लोग जो कि हो सकता है शासन में भागीदार रहे हों या कि फिर व्यवसाय कार्य में लीन रहे हों, उनकी एक बस्ती मिली है जिसे कुलीन बस्ती कहा गया है। यह टीला नंबर थ्री पे मिली है। अब तक उत्खनित सभी हड़प्पा स्थलों में त्रिस्तरीय अधिवास के एक समान संकेत प्राप्त हुए हैं। कच्ची ईंट की दीवारों वाली सामान्य बस्तियां, कच्ची ईंट की दीवारों के साथ साथ पकी हुई ईंटों की दीवार वाली कुलीन बस्ती और संभावित मध्य स्तर की बस्तियां मिली हैं।
शोधकर्ताओं ने अभी तक यह निर्धारित नहीं किया है कि यह अधिवास विशेषता समुदाय या व्यवसाय पर आधारित थी या नहीं, यह अभी तक निर्धारित नहीं किया जा सका है। लेकिन यह जरूर है कि एक कुलीन बस्ती थी और एक सामान्य बस्ती, ऐसी वर्गीकरण था हड़प्पा इस समय पर। आभूषण निर्माण पाँच हज़ार वर्ष पुरानी आभूषण निर्माण के भी अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह संकेत मिलता है कि इस नगर में व्यापार भी किया जाता था। इसके अन्य स्थल हैं धोलावीरा, जो कि गुजरात में है। यह खादिर के शुष्क द्वीप पर धोलावीरा सिंधु घाटी सभ्यता का पांचवा सबसे बड़ा नगर है धोलावीरा। और यहाँ से सेल खड़ी सेल खड़ी अथवा चूना पत्थर की दीवारों से युक्त एक दुर्गीकृत गढ़ी, निचला नगर, मध्य नगर के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा स्थलों से कच्ची ईंटों से निर्मित दीवारों के साक्ष्य भी मिले हैं। इसमें जलाशयों की सोपानी श्रृंखला के साथ परिष्कृत जल प्रबंधन प्रणाली भी मौजूद है। अब यही प्रणाली राखीगढ़ी में भी देखने को मिली है। यहाँ से एक बड़े कब्रिस्तान के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और जो हड़प्पा की मृत्यु के प्रति अनूठे अनूठे दृष्टिकोण के बारे में जानकारी देते हैं। हड़प्पाई शहरों के साथ साथ मेसोपोटामिया और ओमान प्रायद्वीप के शहरों के साथ भी अंतर क्षेत्रीय व्यापार चलता था, इसके भी साक्ष्य मिले हैं। आभूषण निर्माण कला का भी केंद्र था धौलावीरा, आभूषण निर्माण कला का भी केंद्र था। वहाँ से आभूषण, सीप, अर्धकीमती पत्थरें जैसे गोमेद के पत्थर, इनसे आभूषण बनाए जाते थे और यहाँ से काष्ठ का भी निर्यात किया जाता था धौलावीरा, जो कि गुजरात में है। लोथल क्या है? यह एक तरीके का गोदीवाड़ा है, यानी कि यहाँ पे इसको कह सकते हैं जहाँ पे जहाज़ वगैरह रुकते हैं आके सामान वगैरह अपलोड या वहाँ से नीचे उतारते हैं, उसे गोदीवाड़ा कहते हैं। यह एक पत्तन नगर है। इसकी संरचना कच्ची ईंटों से निर्मित थी। लोथल की संरचना कच्ची ईंटों से निर्मित थी, ना कि पक्की ईंटों से। यह खंबात की खाड़ी के पास भोगवो और साबरमती नदियों के बीच में स्थित है। यह भी कई बार पूछा जा चुका है PCS में। लोथल का किसके पास है? भोगवो और साबरमती नदियों के बीच में स्थित है लोथल, दो नदियों के बीच में, भोगवो और साबरमती के बीच में। एक कब्रिस्तान से 21 मानव कंकाल मिले हैं, ये तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से तांबे के बर्तन बनाने वाले ढलाई घर की भी खोज की गई है। हड़प्पा में तांबे के बर्तन बनाने वाले ढलाई घर की भी खोज की गई है और अर्ध कीमती पत्थरों, सोने आदि के आभूषण भी मिले हैं लोथल गुजरात से। हड़प्पा जो कि पाकिस्तान में है, यह सिंधु घाटी की सबसे विशिष्ट कलाकृति है। यहाँ पे जो मुहर प्राप्त हुई है, हड़प्पा मुहर उसको कहते हैं, वह सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट कलाकृतियों में से एक मानी जाती है। यह सेलखड़ी नामक पत्थर से बनी हुई थी और यह अक्सर जानवरों के रूपांकन और एक लिपि के चिन्ह लिपि के चिन्ह इसमें अंकित होते हैं, जैसे मछली का रूपांकन मिलता है, बाघ का रूपांकन मिलता है। ये सारी इसकी हड़प्पा मुहर की विशेषताएं हैं।
यह लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। यह यहाँ से एक अन्नागार भी प्राप्त हुआ है। इसमें ईंट से निर्मित गोलाकार चबूतरों की पंक्तियाँ थी। इनका उपयोग भूसी निकालने के लिए किया जाता था। मतलब एक प्लेटफॉर्म बनाते थे, प्लेटफॉर्म के ऊपर अनाज रख दे, एक कुल मिला के एक चक्की टाइप का काम होता था, जहाँ से जैसे धान है, धान की जो भूसी निकलेगी उसको निकालने का काम किया जाता था गोलाकार चबूतरों के द्वारा। इसको विश्व धरोहर की अनंतिम सूची में शामिल किया गया है। ये याद रखिएगा, हड़प्पा को विश्व धरोहर की अनंतिम सूची में शामिल किया गया है, विश्व धरोहर की विरासत स्थल की सूची में शामिल नहीं किया गया है। अनंतिम सूची में शामिल करने का मतलब है कि जो पाकिस्तान में है, ये पाकिस्तान की सरकार ने रिक्वेस्ट किया है कि इसको विश्व विरासत स्थल में शामिल किया जाए, लेकिन अभी तक इसको शामिल नहीं किया गया है, इसलिए यह अनंतिम सूची में शामिल है। मोहनजोदड़ो भी पाकिस्तान में, इसको तो देखें, इसको तो अब निकालने की बात हो रही है विश्व विरासत स्थल से। यह दक्षिण एशिया में सबसे अच्छी अच्छी सं सबसे अच्छी संरक्षित नगरीय बस्ती थी, लेकिन अब ये डिस्टर्ब हो चुकी है। इसमें पकी हुई ईंटों से बने नियोजित नगर के दो खंड, पश्चिम में गढ़ी और पूर्व में निचला नगर मिलते हैं। दूसरी शताब्दी ईस्वी में बिना पकी ईंटों से एक बौद्ध स्तूप का यहीं पे निर्माण करवाया गया था और सड़कों के किनारे, इमारतों को सड़कों के किनारे पर बनाया गया था। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ये तो सब कोई जानता है। यहाँ पे सार्वजनिक स्नानागार प्राप्त हुआ है मोहनजोदड़ो में, और इसमें एक अपशिष्ट जल के निपटान के लिए सोख्ता गर्त और एक बड़ा अन्नागार है। अन्य महत्वपूर्ण प्रमाण क्या है कि यहाँ पे बुने हुए कपड़े का एक टुकड़ा मिला है, कान से निर्मित नर्तकी की मूर्ति और एक दाढ़ी वाले बाबा मिले हैं मोदी जी से जिनकी शक्ल मिलती है। ये शॉल ओढ़े हुए हैं, इससे क्या संकेत मिलता है कि यहाँ के लोग कपड़ों को बुनना जानते थे और ये कपड़े कहाँ पे बुनते थे, उसका धागा घर में ही बनाते थे। मोहनजोदड़ो के लोग धागा घर में ही बनाते थे और उसी धागे को धागे से फिर कपड़े बुन के पहनते थे। इसका साक्ष्य कौन दे रहा है, एक दाढ़ी वाले मोदी जी हैं, हड़प्पा में भी थे, उन वो शॉल ओढ़े हुए हैं, उससे साक्ष्य पता चलता है। कालीबंगा राजस्थान में कालीबंगा, बंगा मतलब होता है बैंग, बैंगल्स, शायद चूड़ियों को बैंगल्स बोलते हैं। काली मतलब काली रंग, तो काले रंग की चूड़ियों के का इसके नाम से बना कालीबंगा। इसके टीले आ, इस मतलब इसको पता कैसे चला, क्योंकि चूड़ियों के टुकड़े यहाँ पे बहुत सारे मिले हैं। कालीबंगा के स्थान पर चूड़ियों के टुकड़े मिले हैं, इससे यहाँ पे पता चला कि ये चूड़ियों का भी एक कारखाना था यहाँ पे। यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कालीबंगा का निचला स्तर दुर्गीकृत। जुते हुए खेत के साक्ष्य कैसे प्राप्त हुए हैं, जैसे इसमें एक बैल लगा हुआ था और उसके उसके साथ में एक हल लगा हुआ, खिलौने प्राप्त हुए हैं यहाँ से कालीबंगा से। इससे इससे पता चलता है कि यहाँ पे खेतों की जुताई भी होती थी, ये स्थायी रूप से खेती की जाती थी।
बनावली हरियाणा में है। यहाँ पे केंद्रीकृत योजना के लिए जाना जाता है। बनावली केंद्रीकृत योजना के लिए जाना जाता है। केंद्रीकृत मतलब यहाँ पे अन्य नगरों की जगह जितने भी हड़प्पा स्थल हैं वहाँ पे जो सड़कें हैं वह समकोण पर एक दूसरे को काटती हैं, लेकिन बनावली एक ऐसी जगह है जहाँ पे समकोण पे ना काट के मुख्य सड़कें घुमावदार होती थी। जो जैसे अभी आप देखते होंगे कि जो बड़े बड़े चौराहे होते हैं राउंड शेप में होते हैं, ऐसे वहाँ पे मुख्य सड़कें सीधी होने के बजाय घुमावदार, ऐसे घुमावदार होती थी, ना कि सीधी होती थी मुख्य सड़कें। ये बनावली की विशेषता है। उत्खनन से तीन प्रकार के सांस्कृतिक अनुक्रम प्राप्त हुए हैं, पूर्व हड़प्पा, हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा। हर जगह से पूर्व हड़प्पा, उत्तर हड़प्पा और हड़प्पा के साक्ष्य नहीं प्राप्त हुए हैं। उनमें से एक बनावली है जहाँ पे हड़प्पा संस्कृति के तीनों अवस्थाएं देखने को मिलती हैं। तीन अवस्थाएं कौन कौन सी हैं? पूर्व हड़प्पा अवस्था यानी कि प्रारंभिक हड़प्पा, जब ये शुरू हो रही थी तैंतीस सौ से उन्नीस सौ के बीच में, हड़प तैंतीस सौ से छब्बीस सौ के बीच में सॉरी, और छब्बीस सौ से उन्नीस सौ ईसा पूर्व के बीच में हड़प्पा यानी कि यह अपने यौवन अवस्था में थी। और उत्तर हड़प्पा मतलब जब ये अपने नीचे की मतलब इसका विनाश हो रहा था इस संस्कृति का, या कि अपना क्षरण की अवस्था में थी, वह उत्तर हड़प्पा। तो ये तीनों के साक्ष्य मिलते हैं कहाँ से? बनी बनावली हरियाणा से। फोर्थ टॉपिक है महाकालेश्वर मंदिर। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पे अभी मोदी जी ने महाकाल को लोक कॉरिडोर का एक उद्घाटन किया था। महाकाल लोक कॉरिडोर का, महाकाल उज्जैन में है, उज्जैन एमपी में है, जो कि एमपी की राजधानी भोपाल से समीप है, लगभग 200 किलोमीटर 180 किलोमीटर के आसपास एरिया पड़ता है उज्जैन। महाकाल लोक मेगा कॉरिडोर परियोजना है। इस परियोजना के तहत महाकालेश्वर मंदिर परिसर के, परिसर के क्षेत्र का विस्तार किया जाएगा। इससे श्रद्धालु तो आएंगे ही। इसमें विशेषता क्या है? इसमें 108 अलंकृत स्तंभों वाली एक समानांतर स्तंभ पंक्ति होगी। इसमें भगवान शिव के आनंद तांडव स्वरूप को दर्शाया जाएगा और यह 50 से अधिक भित्ति चित्रों वाला रनिंग पैनल स्थापित किया जाएगा। इसमें शिव पुराण की कथाओं को चित्रण किया जाएगा। महाकालेश्वर मंदिर के बारे में इसकी स्थापना का सही समय ज्ञात नहीं है, लेकिन पुराणों के अनुसार सबसे पहले इसकी स्थापना प्रजापति ब्रह्म ने की थी। सबसे पहले महाकाल मंदिर की स्थापना प्रजापति ब्रह्म ने की थी। आगे चलकर राजकुमार कुमार सेन, जो कि प्रद्योत वंश के राजा थे, चंड प्रद्योत के पुत्र थे कुमार सेन, इन्होंने छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में महाकाल मंदिर की कानून और व्यवस्था के प्रबंधन का दायित्व संभाला। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की बात हो रही, वहाँ पे महाकाल मंदिर की कानून और व्यवस्था का दायित्व संभाला, ना कि इन्होंने बनवाया था। इसका मतलब इससे पहले भी बना हुआ था। प्रद्योत वंश ने आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से छठी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच अवंती पर शासन किया था। और ये जो चंड प्रद्योत के पुत्र थे कुमार सेन, ये किस वंश, प्रद्योत वंश के शासक थे। और प्रद्योत वंश कब तक, इसका समयकाल क्या है? यह आठवीं से छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के बीच में उज्जैन पर शासन करता था। उस समय पर उज्जैन को अवंती कहा जाता था।
इसके बारे में देख लेते हैं। यह क्षिप्रा नदी के तट पर है। ये देखिएगा, इसमें ऑप्शन दे सकता है कि नर्मदा के तट पर है, लेकिन नर्मदा के तट पर नहीं है। महाकालेश्वर मंदिर क्षिप्रा नदी के तट पर है। ये तीन मंजिला मंदिर है। यहाँ सबसे नीचे मध्य और ऊपरी भागों में सबसे सबसे नीचे महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग है और मध्य में ओमकारेश्वर ओमकारेश्वर का शिवलिंग है और सबसे ऊपर सबसे ऊपर नागचंद्रेश्वर लिंग अवस्थित है। नागचंद्रेश्वर लिंग साल में सिर्फ एक बार ही खुलता है, वो भी शायद महाकाल शायद नाग पंचमी के दिन, होली के बाद जो नाग पंचमी आती है उसी दिन ये नाग नागेश्वर चंद्र चंद्र नागचंद्रेश्वर का लिंग का जो मंदिर है उसके पट खुलते हैं। तीन मंजिला मंदिर है, याद रखिएगा। तीन मंजिला में तीन तीन तरीके के इनके लिंग अवस्थित हैं। महाकालेश्वर सबसे नीचे, उसके बाद फिर बीच में ओमकारेश्वर, फिर सबसे ऊपर नागचंद्रेश्वर। शिव का स्वरूप क्या है यहाँ पे? महाकाल, अर्थात समय और मृत्यु के देवता के रूप में स्थापित किया गया है। यहाँ पे गर्भगृह में ये एक इम्पॉर्टेंट है, अगर एमसीक्यू से बनाएगा तो बना सकता है कि गर्भगृह में सिर्फ महाकाल की महाकाल के लिंग की स्थापना की गई है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे ज्योतिर्लिंग के अलावा गणेश, कार्तिकेय और पार्वती की मूर्ति, मतलब कि महाकाल यहाँ पे सपरिवार व्यवस्थित हैं। महाकालेश्वर मंदिर में सपरिवार उपस्थित हैं। गणेश, कार्तिकेय और पार्वती जी की मूर्तियाँ उपस्थित हैं। छोटी मीनारों वाले शिखर अत्यंत भव्य हैं। मंदिर परिसर में कोटि तीर्थ नामक कुंड भी मौजूद है। कोटि नामक तीर्थ कुंड कहाँ मौजूद है? महाकाल मंदिर में। अवंती के बारे में कुछ और जानकारी देख लेते हैं। यहाँ पे कालिदास ने अपने महाकाव्य रघुवंशम में इस मंदिर को निकेतन के रूप में वर्णित किया है। कालिदास ने अपने महाकाव्य रघुवंशम में इस मंदिर को निकेतन के रूप में वर्णित किया गया है। संभवतः इसका कारण यह था कि मंदिर की छतें अधिकतर सम, समतल थी। कालिदास के टाइम पे मंदिर की छतें समतल थीं। इस मंदिर में इस मंदिर में पुनर्विकास और पुनर्निर्माण का कार्य कई शताब्दियों तक चलता रहा। इसके परिणामस्वरूप मंदिर परिसर में भूमिजा, चालुक्य और मराठा स्थापत्य शैली का प्रभाव देखने मिलता है। महाकाल मंदिर में भूमिजा, चालुक्य और मराठा स्थापत्य शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। और ये भूमिजा शैली क्या है? भूमिजा शैली में मंदिरों की विशेषता मतलब केंद्रीय है, केंद्रीय शिखर होती है। मतलब कि जो गर्भगृह होता है, गर्भगृह के ऊपर ऐसे केंद्र केंद्र गर्भगृह के केंद्र के ठीक ऊपर ही शिखर होता है, जो कि चारों ओर से ऊपर की ओर पतला होता चला जाता है। यहाँ से जब यहाँ पे मतलब जो मंदिर का जो समतल भाग होगा, यहाँ से जब इसका शिखर ऊपर उठना शुरू होता है, तब पहले तो शिखर की मोटाई अधिक होती है, लेकिन जैसे जैसे ऊपर जाता जाता है तो शिखर पतला होता चला जाता है।
ये कौन सी शैली होती है? भूमिजा शैली, मतलब भूमि से ऊपर जाते हुए शिखर पतला होता चला जाए और इसमें छोटे छोटे शिखर भी होते हैं जो केंद्रीय शिखर को अलंकृत करते हैं, वह होती है भूमिजा शैली। और चालुक्य शैली भी इसमें देखने को मिलती है महाकाल मंदिर में। उसकी अनूठी अनूठी विशेषता क्या है? इस शैली के मंदिरों की तारकीय आधार से सीढ़ीनुमा निर्माण योजना है। चालुक्य शैली की विशेषता है कि इसमें स्टार के रूप में मंदिर को व्यवस्थित किया जाता है। ये ऐसे ऐसे मंदिरों को व्यवस्थित किया जाता है। ये स्टार एक रूप में है, यहाँ यहाँ इन मंदिरों को व्यवस्थित किया जाएगा और बीच में एक स्पेस दे दिया जाता है। मराठा शैली की विशेषता क्या है? इसमें लकड़ी के सब सभा मंडप लकड़ी के बने होते थे और यह साइप्रस के वृक्ष के आकार जैसे इसमें स्तंभ बनाए जाते थे। यह पत्थर से निर्मित इसमें फव्वारे भी चलते थे। किस ये किसकी विशेषता है? मराठा शैली की। और ईंट एवं चूने से निर्मित शिखर होते थे मराठा शैली में। भारत में बारह ज्योतिर्लिंग सबसे प्रसिद्ध हैं और उनमें से महा मतलब बारह ज्योतिर्लिंग हैं भारत में, जिसमें से महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग सबसे प्रसिद्ध माना जाता है। शेष जो ग्यारह ज्योतिर्लिंग है उनका सभी का मुख उत्तर या पूर्व दिशा में है, लेकिन महाकाल ऐसा ज्योतिर्लिंग है जिसका मुख दक्षिण दिशा में अवस्थित है। दक्षिण की मुख और मुख होने का ऐसा कारण माना जाता है कि दक्षिण की दिशा यम यानी मृत्यु के देवता की दिशा होती है और महाकाल मृत्यु मृत्यु या महाकाल के स्वामी हैं। इस शिव इस तथ्य के प्रतीक हैं कि वे मृत्यु या महाकाल के स्वामी हैं, इसीलिए इसे महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। महाकालेश्वर यानी कि महाकाल के भी जो ईश्वर हैं वो महादेव हैं। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग को स्वयंभू अर्थात प्रकट हुआ माना जाता है, जबकि अन्य ज्योतिर्लिंगों को अनुष्ठानिक रूप से स्थापित माना जाता है। स्वयंभू ज्योतिर्लिंग क्या होते हैं? स्वयंभू ज्योतिर्लिंग वे होते हैं जो कि स्वयं ही पृथ्वी से प्रकट हुए होते हैं, इनको स्वयं भी ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। लेकिन जब मानव के द्वारा उनको स्थापित किया जाता है, जब इंसान के द्वारा स्थापित किया जाता है किसी भी शिवलिंग को, तो ये कहलाते हैं अनुष्ठानिक रूप से स्थापित शिवलिंग। तो महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग स्वयंभू शिवलिंग है। महाकालेश्वर मंदिर की सबसे प्रसिद्ध विशेषताओं में एक यहाँ की जाने वाली भस्म आरती है। भस्म आरती सूखी लकड़ी और गाय के गोबर की राख का उपयोग करके की जाती है। पहले शायद ऐसे ही एक मान्यता थी कि पहले किसी इंसान की चिता से ताज़ी राख उसकी लाते थे, उसको छान उनके यहाँ पे उपयोग करते थे, लेकिन अब वो परंपरा शायद बंद हो चुकी है। यह आरती अत्यंत विशिष्ट है और इसमें महिलाओं को देखने की अनुमति नहीं होती। महाकालेश्वर में जो भस्म आरती होती है उसमें महिलाओं को देखने की अनुमति नहीं होती। पहले ऐसी मान्यता थी कि ये इतनी विकराल आरती होती है कि कई महिलाएं वहाँ बेहोश होकर गिर पड़ती थी, तो वहाँ पे बंद ही कर दिए जाने के लिए। इसमें देख लेते हैं मैप में कि बारह ज्योतिर्लिंग हैं।
इन बारह ज्योतिर्लिंगों की अवस्थिति आपको देखना है। UPSC इनसे एमसीक्यू बना सकता है। जैसे इसको आप नॉर्थ टू साउथ सेट करिए, नॉर्थ टू साउथ और वेस्ट टू ईस्ट, कोई भी एक वेस्ट टू ईस्ट इनको सेट करने की कोशिश करिए, वेस्ट टू ईस्ट। अब इसमें इम्पोर्टेंट जैसे हैं, मतलब UPSC कैसे क्वेश्चन बना सकता है, जैसे एक सीध में है केदारनाथ, लगभग एक सीध में है, इसलिए एक बार ऐसा क्वेश्चन बना चुका था कि दिल्ली, जैसे दिल्ली, बेंगलुरु और शायद गांधीनगर और एक और ऐसा कोई शहर था, इन चारों को दे दिया था कि इनको जो लॉन्गिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड में east to west to east set करना था, लॉन्गिट्यूड में वेस्ट टू ईस्ट सेट करना था, ऐसा इसमें क्वेश्चन बना के दे दिया गया था। तो इससे भी बनाया जा सकता है कि जो भी बारह ज्योतिर्लिंग है उनको वेस्ट टू ईस्ट कैसे सेट करेंगे। इसमें तो दे, थोड़ा देख लेते हैं इसको। सबसे सबसे नॉर्थ में कौन सा ज्योतिर्लिंग है? केदारनाथ। याद रखिएगा बद्रीनाथ ज्योतिर्लिंग नहीं है, बद्रीनाथ ज्योतिर्लिंग नहीं है, इसको याद रखिएगा। ज्योतिर्लिंग कौन है? केदारनाथ, उत्तराखंड में ही है। उसके बाद ये सबसे नॉर्थ में है केदारनाथ, सबसे साउथ में है रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग, सबसे साउथ में है रामेश्वरम, सबसे नॉर्थ में है केदारनाथ। ईस्ट में सबसे ज़्यादा ईस्ट में कौन सा है? वैद्यनाथ, जो कि झारखंड में, इसको देवघर बाबा भी कहते हैं। और सबसे वेस्ट में है नागेश्वर, जो कि द्वारकापुरम में है, गुजरात में, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग। तो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, इन चारों को तो इनकी लोकेशन याद रखना मस्ट है कि एमसीक्यू से बना सकता है। सबसे वेस्ट में है नागेश्वर, ईस्ट में है वैद्यनाथ, नॉर्थ में है केदारनाथ और साउथ में है रामेश्वर। और अगर आप लॉन्गिट्यूड में इनको सेट करने के लिए बोलेगा तो ऑप्शन यही देगा, ज़्यादातर संभावना इसी की है कि केदारनाथ ऑप्शन में होगा, इसमें मल्लिकार्जुन ऑप्शन में होगा और रामेश्वरम ऑप्शन में होगा। इनको गूगल पे सर्च करके इनका सभी का लेटीट्यूड देख के इनकी लोकेशन ट्रेस कर लीजिए। और वेस्ट टू ईस्ट अगर देता है तो दो तो ज़रूर होंगे, एक होगा महाकालेश्वर, एक होगा ओमकारेश्वर, क्योंकि ये दोनों आसपास हैं, इन्हीं भी कंफ्यूजन होता है, महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर। और फिर दे सकता है काशी, काशी तो नहीं देगा क्योंकि ये लगभग सभी लोग को लोकेशन पता है, यूपी में है। वैद्यनाथ झारखंड में है, इसको लोग कंफ्यूज कर कर जाते हैं कि बिहार में है। बिहार वाला बैजूनाथ है, वो वैद्यनाथ नहीं है, वो ज्योतिर्लिंग में नहीं काउंट होता है। इनको कुछ जो इम्पोर्टेंट है, महाकालेश्वर, ओमकारेश्वर, केदारनाथ, नागेश्वर, सोमनाथ, रामेश्वर और वैद्यनाथ, इनका आप और मल्लिकार्जुन, इनकी लोकेशन अच्छे से ट्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक है यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की अनंतिम सूची।
विश्व धरोहर स्थलों की अनंतिम सूची, tentative list of world heritage site, ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि गुजरात के वडनगर शहर को, मोढेरा स्थित प्रतिष्ठित सूर्य मंदिर को, जो कि गुजरात में ही है मोढेरा सूर्य मंदिर, और त्रिपुरा की उनाकोटी की शैल कर्तित मूर्तियों को, तीन तीन स्थल हैं, वाड़नगर, मोढेरा स्थित सूर्य मंदिर और त्रिपुरा की उनाकोटी की शैल कर्तित मूर्तियों को शामिल किया गया किसमें? अनंतिम सूची में। अनंतिम सूची में आपको पहले ही बताया जा चुका है कि अनंतिम सूची उन शहरों की सूची है जिन्हें प्रत्येक पक्षकार देश विश्व धरोहर का दर्जा दिलाने का इच्छुक होता है, उन्हें अनंतिम सूची में शामिल किया जाता है। इसमें शामिल होने के बाद यूनेस्को विचार करता है कि इन्हें विश्व धरोहर स्थल का दर्जा दिया जाए या नहीं। अनंतिम सूची में अभी बावन स्थल हैं। इन तीन स्थलों के बारे में देख लेते हैं। वडनगर गुजरात, वडनगर जहाँ से मोदी जी आते हैं, यह प्रधानमंत्री मोदी का गृहनगर है वडनगर, और यह एल आकार का एक शहर है। वडनगर एल आकार में बसा हुआ शहर है। इसके उत्तर पूर्वी किनारे पर शर्मिष्ठा झील भी है। यह बहुस्तरीय बहुसांस्कृतिक व्यापारिक बस्ती है। इस नगर का इतिहास लगभग आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से शुरू होता है। आठवीं शताब्दी ईस्वी से नहीं, आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से शुरू हो रहा है। भगवान बुद्ध लोगों के पहले से शुरू हो रहा है वडनगर शहर का इतिहास। वडनगर में दो प्रमुख प्राचीन व्यापारिक मार्ग एक दूसरे को काटते हैं। उनमें से एक मध्य भारत को सिंध से और आगे उत्तर पश्चिम क्षेत्रों से जोड़ता था। दूसरा गुजरात तट पर स्थित बंदरगाह शहरों को उत्तर भारत से जोड़ता था। इसमें भीतरी बंदरगाह, शंख और मनकों के उद्योगों का केंद्र, धार्मिक केंद्र, मंदिरों का शहर आदि है वडनगर। इसका उल्लेख किसने किया है? वेन सांग ने। इसका उल्लेख वेन सांग ने, एक चीनी यात्री वेन सांग, इन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत में वडनगर शहर का उल्लेख किया है। मेढोरा का सूर्य मंदिर ये गुजरात में ही है। मेहसाणा जिले में पुष्पावती नदी के तट पर है। मेह, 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 मेढोरा मेढोरा का सूर्य मंदिर गुजरात के मेहसाणा में है, पुष्पावती नदी के किनारे है। पुष्पावती रूपन नदी की एक सहायक नदी है। यह मारू गुर्जर स्थापत्य शैली में निर्मित है। मेढोरा का सूर्य मंदिर मारू गुर्जर स्थापत्य शैली में निर्मित है, जो कि सोलंकी वंश के संरक्षण में इसका, इस शैली का विकास हुआ है। इस मंदिर का निर्माण सोलंकी राजा भीमदेव प्रथम के शासनकाल के दौरान हुआ था। इस मंदिर का निर्माण सोलंकी राजा भीमदेव प्रथम के शासनकाल में हुआ था। और सबसे पहले, सबसे पुराने दिलवाड़ा मंदिर और रानी की बाव, जो कि रानी उदयमती ने इसका निर्माण करवाया था, भी यही इनके भीमदेव के शासनकाल में ही बनाए गए थे। इस मंदिर, इस मुख्य मंदिर में शामिल हैं गर्भगृह, एक सभागार, गर्भगृह, एक सभागार गढ़ मंडप, बाहरी सभा कक्ष सभा मंडप और एक पवित्र सरोवर कुंड, जिसे अब रामकुंड कहा जाता है। इसी मंदिर में, मेढोरा के सूर्य मंदिर में ही अवस्थित हैं।
इसका निर्माण चमकीले पीले बलुआ पत्थर से हुआ है। यहाँ पे आदम कद की प्रतिमाएं शामिल हैं और वो किस किन देवों की शामिल प्रतिमाएं, किन की प्रतिमाएं शामिल हैं मेढोरा के सूर्य मंदिर में? आदित्य की, लोकपाल और देवियाँ। ये आदित्य देवों का एक वर्ग होता है, आदित्य, लोकपाल और देवियाँ। तो ये तीनों की स्थिति, तीनों की मूर्तियाँ यहाँ पे हैं मेढोरा के सूर्य मंदिर में। इसे इस प्रकार डिजाइन किया गया है कि प्रत्येक विषु जो इक्विनॉक्स होता है उसके दौरान सूर्य उदय होते ही पहली किरण सूर्यदेव के सिर पर स्थित हीरे के ऊपर पड़े। जो सूर्यदेव के सिर पे एक मुकुट लगा हुआ है, जो सूर्यदेव की आदम कद मूर्ति बनी हुई है, ये मान लेते हैं सूर्यदेव की मूर्ति बनी, यहाँ पे इनके सर पे एक हीरा लगा हुआ है। तो जो इक्विनॉक्स होता है, इक्विनॉक्स का जो सूर्योदय का पहला जो किरण होती है वह इस हीरे के ऊपर पड़ती है। ये मेढोरा के सूर्य मंदिर की विशेषता है। तीसरा है जो अनंतिम सूची में शामिल है, उनाकोटी श्रृंखला में शैल कर्तित मूर्तियां और उभरी हुई नक्काशियां। उनाकोटी श्रृंखला कहाँ है? यह त्रिपुरा के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में स्थित है। त्रिपुरा में है उनाकोटी की लोकेशन याद रखिए, यह त्रिपुरा में अवस्थित है। उनाकोटी का शाब्दिक अर्थ है एक करोड़ से कम, जैसे सौ है तो निन्यानवे हम लोग कहते हैं, तो एक करोड़ से कम को कहते हैं उनाकोटी। उनाकोटी यानी कि एक कोटि से एक कम, एक कोटि मतलब एक करोड़, एक करोड़ उससे एक कम मतलब उनाकोटी। उनाकोटी की जो शैल करते मूर्तियां हैं वह कहाँ पे हैं? त्रिपुरा में है। यह आठवीं से नौवीं शताब्दी ईस्वी के बीच शैव उपासना का प्राचीन प्रमाण प्रस्तुत करता है। यहाँ पे हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों को उकेरा गया है। चट्टानों को काटकर बनाई गई शैल कर्तित मूर्तियाँ तथा अलग अलग मूर्तियों में वर्गीकृत इनको किया गया है। प्रसिद्ध आकृतियों और मूर्तियों में शामिल हैं उना उनाकोटीश्वर काल भैरव, गंगाधर, बोधिसत्व का चित्रण, चतुर्मुख लिंग और एक मुखी लिंग आदि इनकी कलाकृतियों को उकेरा गया है। उनाकोटियों में एक जलधारा तीन कुंड का निर्माण करती है। ये तीनों कुंड वार्षिक अशोकाष्टमी मेले का हिस्सा। वार्षिक अशोकाष्टमी मेला कहाँ लगता है? यह त्रिपुरा में ही लगता है। वार्षिक अशोकाष्टमी मेला, अशोकाष्टमी मेला यह कहाँ पे लगता है? त्रिपुरा में। उनाकोटी कहाँ पे है? त्रिपुरा में। उनाकोटी की लोकेशन त्रिपुरा में। यहाँ पे अधिकतर हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों को उकेरा गया है, जो कि आठवीं से नौवीं शताब्दी के आसपास से संबंधित है। अगला है टॉपिक अनंत अनंगताल लेक, अनंगताल झील। अनंगताल झील इसका निर्माण किसने करवाया था? तोमर वंश के अनंगपाल द्वितीय ने करवाया था। तोमर वंश के शासक अनंगपाल द्वितीय ने करवाया था अनंगताल झील का निर्माण। और ये कहाँ पे अवस्थित है? यह कुतुब परिसर के उत्तर पश्चिम में जोगमाया मंदिर के उत्तर में स्थित है। कुतुब परिसर जो है उसके उत्तर पश्चिम में एक जोगमाया मंदिर है, उसके पास उत्तर दिशा में अवस्थित है अनंगताल झील।
अब ये वहाँ पे तोमर वंश दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में ही इन्होंने शासन किया था, इसलिए उन्होंने दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में ही ये अनंगताल झील का निर्माण करवाया है। इस वंश ने 8वीं और 12वीं शताब्दी के बीच हरियाणा और दिल्ली के कुछ हिस्सों पर शासन किया। इसमें कुछ पुरा पुरावशेष भी हैं जो राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है। प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारक पुरास्थल एवं अवशेष अधिनियम 1951 की धारा 3 और 4 के तहत इनको राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है। और राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 126 के तहत भी इनको राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ऐसे स्मारकों की सुरक्षा और संरक्षण के लिए जिम्मेदार है। कौन? ASI, archaeological survey of India, जिनको राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर दिया जाता है उनके संरक्षण के लिए जिम्मेदार है एएसआई। कोई भी राज्य सरकार नहीं जिम्मेदार होती, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जिम्मेदार होता है। तोमर वंश का एक ब्रीफ हिस्ट्री देख लेते हैं। इनका शासनकाल 8वीं से 12वीं शताब्दी के बीच का है। तोमर वंश का शासनकाल 8वीं से 12वीं शताब्दी के बीच का है। इनके संस्थापक अनंगपाल प्रथम हैं। अनंगपाल द्वितीय इनके महत्वपूर्ण एक शासक हुए जिन्होंने दिल्ली को आबाद करने के लिए में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई अनंगपाल द्वितीय ने। और पृथ्वीराज चौहान के एक शासक हैं जिन्होंने मोहम्मद गौरी से तराइन में युद्ध लड़ा था। पृथ्वीराज चौहान भी तोमर वंश के ही शासक माने जाते हैं। इनकी राजधानी शुरू में अनंगपुर फरीदाबाद के नज़दीक थी और कई बार बदलती गई। बाद में इसको ढिलिकापुर, दिल्ली को ढिलिकापुर के नाम से इन्होंने बसाया था, जो कि तोमर वंश की राजधानी बनाया गया। इस क्षेत्र की स्थिति हरियाणा और दिल्ली के आसपास की है। संस्कृति क्या है इनमें? इन्होंने लाल कोट का निर्माण करवाया था। अनंगपाल द्वितीय, अनंगपाल तोमर द्वितीय ने ना, लाल कोट का निर्माण करवाया था। बाद में पृथ्वीराज चौहान ने लाल ने इसे किला राय पिथौरा में विलय कर दिया। लाल कोट का निर्माण करा जिसे किला राय पिथौरा में इसका विलय कर दिया गया पृथ्वीराज चौहान के द्वारा। उदयगिरी से महरौली स्थित लौह स्तंभ अनंगपाल द्वितीय ही दिल्ली लेकर आया था। ये जो दिल्ली में एक लौह स्तंभ है मेहरौली में, वह पहले उदयगिरी में था। उदयगिरी से इसको दिल्ली कौन लाया है? अनंगपाल। ये भी याद रखने वाला एक टॉप पॉइंट है। अनंगपाल ने लौह स्तंभ को उदयगिरी उदयगिरी से दिल्ली ट्रांसफ़र करवाया था अनंगपाल द्वितीय ने। इन्होंने गांव अनंगपुर गांव के निकट अनंगपुर बांध बनाया था। सूरजकुंड जलाशय तथा सूरज राजा सूरजपाल ने बनवाया था। सूरजकुंड जलाशय का निर्माण सूरजकुंड जलाशय का निर्माण राजा सूरजपाल ने बनवाया था। एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है मानगढ़ पहाड़ी। इसको आप 5 स्टार की रेटिंग दे सकते हैं प्री के हिसाब से। 2023 ये पूछा जा सकता है, ये न्यूज में था। राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक का दर्जा देने की मांग की है राजस्थान के सरकार ने। ये क्यों फेमस है, इनके बारे में पहले जान लेते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों है। इन इनसे रिलेटेड एक पर्सनालिटी है गोविंद गुरु। ये गोविंद गुरु कौन है?
ये आदिवासियों के क्रांतिकारी नेता थे। किन आदिवासियों के? ये ये राजस्थान के उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, गुजरात के ईडर और मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के कुछ आदिवासी ग्रुप के ये क्रांतिकारी नेता थे। वह भील और गरसिया आदिवासी समुदायों के बीच आदिवासियों को एकजुट करने वाले महान नेताओं में से एक माने जाते हैं। भीलों की स्थिति में सुधार के लिए गोविंद गुरु ने 1908 में भगत आंदोलन की शुरुआत की। ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। गोविंद गुरु ने 1908 में भगत आंदोलन की शुरुआत की। भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की? गोविंद गुरु ने। गोविंद गुरु कौन है? यह आदिवासियों के क्रांतिकारी नेता हैं। इस आंदोलन में उन्होंने शाकाहारी भोजन करने और शराब से दूर रहने पर बल दिया था। उन्होंने अपने समर्थकों से बंधुआ मजदूरी से इनकार करने, अपने अधिकारों से लड़ने के लिए भी आह्वान किया था। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करने के लिए, जबरन श्रम से इनकार करने के लिए, लड़कियों को शिक्षित करने और जनजातियों के बीच आपसी मतभेद को अदालतों में ले जाने के बजाय आपसी समझौते से हल करने पर बल दिया था। किन्होंने? गोविंद गुरु ने। ये इनके बारे में है, इनसे एमसीक्यू भी बन सकता है। कौन सा एमसीक्यू बन सकता है? गोविंद गुरु कौन है? यह आदिवासियों के क्रांतिकारी नेता है। भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की? गोविंद गुरु ने की 1908 में। इन पर मुख्य फोकस क्या किसमें था? इनमें फोकस था कि आदिवासियों को शाकाहारी भोजन के लिए प्रेरित करना और शराब से दूर रहने पर बल देना। अब मानगढ़ पहाड़ी क्यों न्यूज में है, इसके बारे में देख लेते हैं। मानगढ़ पहाड़ी इसलिए न्यूज में क्योंकि मानगढ़ पहाड़ी पे एक नरसंहार हुआ था। जनरली लोग कम जानते हैं इसके बारे में। वर्ष 1913 में कुछ भीलों ने एक समाज सुधारक गोविंद गुरु और पुंजा के नेतृत्व में ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह किया था। कब? 1913 में। सैकड़ों आदिवासी मानगढ़ पहाड़ी पर शांतिपूर्ण सभा के लिए एकत्र एकत्र हुए थे। उसी समय पर ब्रिटिश सैनिक ने घेर कर उनको गोली मार दी। यही मानगढ़ नरसंहार के रूप में जाना जाता है। इस घटना को छोटा जलियांवाला बाग नरसंहार के नाम से भी जाना जाता है। मानगढ़ मानगढ़ को छोटा जलियांवाला बाग नरसंहार के रूप में भी जाना जाता है। अब किसी भी स्थल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित करने के लिए क्या मानदंड होने चाहिए? मिनिमम सौ वर्ष पुराना होना चाहिए, उसका ऐतिहासिक या पुरातात्विक काल कालात्मक महत्व होना चाहिए और जनता को ऐसे राष्ट्रीय ऐसे स्थल को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करने से कोई बहुत बड़ी आपत्ति नहीं होनी चाहिए। मतलब किसी भी एक वर्ग को, जनता के एक वर्ग को आपत्ति नहीं होनी चाहिए कि इसे मानगढ़ इस पहाड़ी को राष्ट्रीय स्मारक का घोषित करना है या नहीं। अब इसको सौ वर्ष पूरे हो चुके हैं क्योंकि उन्नीस उन्नीस सौ तेरह की घटना है, ये इसको पूर्ण करता है। अगर लोगों को आपत्ति नहीं होगी तो ये भी पूर्ण करता है और उसका ऐतिहासिक महत्व तो है ही, तो इसको राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया जा सकता है टेक्निकली। 1913 में ये घटना हुई थी। राष्ट्रीय महत्व की घोषणा कौन करता है? एएसआई प्राचीन स्मारक और पुरातत्वीय स्थल के अवशेष अधिनियम 1958 के तहत स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करने का विचार करता है, बशर्ते कुछ मानदंडों को पूरा करता हो। तो राष्ट्रीय महत्व की घोषणा कौन करता है? भारत सरकार नहीं करती है। कौन करता है? Archaeological survey of India.
राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण ने निम्नलिखित दो स्थलों को राष्ट्रीय महत्व के स्मारक घोषित करने की सिफारिश की है। पहला स्थल है बड़ोदरा में संकल्प भूमि वट वृक्ष परिसर है, जिसे राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया है। यह डॉक्टर अंबेडकर ने 23 सितंबर 1917 को अस्पृश्यता उन्मूलन का संकल्प लिया था यहाँ पे। और दूसरा स्थल है महाराष्ट्र के सतारा में Prataprao Bhosle high school. Prataprao Bhosle high school क्या है, यहाँ पे अंबेडकर को प्राथमिक शिक्षा प्राप्त हुई थी। पहली बार इन्होंने 1917 में अस्पृश्यता के उन्मूलन का संकल्प लिया था बड़ोदरा में, और उनके जो प्रारंभिक स्कूल स्कूली शिक्षा प्राप्त हुई थी वो क्या, क्या नाम है उसका, प्रतापराव भोसले हाई स्कूल, इसलिए इनको राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित करने की बात की जा रही है। अगला टॉपिक है प्रसाद परियोजना। प्रसाद परियोजना काफ़ी समय से न्यूज में है। राष्ट्रपति ने प्रसाद परियोजना के तहत कई परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। संबंधित तथ्य क्या है, राष्ट्रपति ने प्रसाद योजना के तहत आंध्र प्रदेश में श्रीशैलम मंदिर के विकास श्रीशैलम मंदिर के विकास की परियोजना का उद्घाटन किया है। राष्ट्रपति ने तेलंगाना में प्रसाद योजना के तहत दो मंदिर हैं, एक तेलंगाना में भद्राचलम और रुद्रेश्वर मंदिर, इनको इनके परियोजना की आधारशिला रखी गई है। प्रसाद योजना का पूरा नाम क्या है, राष्ट्रीय तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन अभियान। राष्ट्रीय तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक संवर्धन अभियान प्रसाद का फुल फॉर्म है। श्रीशैलम मंदिर ये कुर्नूल आंध्र प्रदेश में है। मल्लिकार्जुन स्वामी यानी कि भगवान शिव को और देवी पार्वती को समर्पित है। यह रेड्डी शासकों के समय इसका स्वर्ण युग इसका माना जाता है, जो कि इक्ष्वाकु शासकों का संरक्षण भी इसको प्राप्त था। श्रीशैलम मंदिर को इक्ष्वाकु शासकों का संरक्षण प्राप्त था। टाइम पीरियड क्या है, 200 से 300 ईस्वी के बीच में इक्ष्वाकु शासकों का संरक्षण प्राप्त था आंध्र प्रदेश के कुर्नूल में अवस्थित श्रीशैलम मंदिर का, जो कि रेड्डी शासकों के समय इसका स्वर्णयुग माना जाता है। आंध्र प्रदेश का स्वर्णयुग रेड्डी शासकों के समय पर माना जाता है। चालुक्य, काकतीय और विजयनगर साम्राज्य ने भी इसके विकास में योगदान दिया था। इनके स्थापत्य संबंधी विवरण देख लेते हैं। इनके पीठासीन देवता लिंगम के आकार में भ्रमराम्बा मल्लिकार्जुन स्वामी हैं। इसे भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक और पार्वती के अठारह महाशक्ति पीठों में से एक माना जाता है। मतलब एकमात्र ऐसा मंदिर है जो शैव और शाक्त दोनों उपासकों के लिए पवित्र है। इसे पाडल पोत्रा स्थलम में से एक के रूप में वर्गीकृत किया गया है, जिसे तमिल तेवरम भजनों में गौरवान्वित किया गया है। पाडल पोत्रा स्थल, पाडल पोत्रा स्थल क्या होते हैं, ये तमिल तेवरम में वर्णित किए गए हैं। पाडल पोत्रा स्थलम, जहाँ पे भजनों का भजनों का गायन किया जाता था, पाडल पोत्रा स्थलम इनका नाम है। इसका प्राचीनतम उल्लेख सातवाहन राजवंश के प्रमुख पुल पुलमावी के दूसरी शताब्दी में नासिक शिलालेख से भी प्राप्त होता है। श्रीशैलम मंदिर का प्राचीनतम उल्लेख कहाँ पे मिलता है? सातवाहन राजवंश के शासक पुलु पुलमावी के दूसरी शताब्दी ईस्वी के नासिक शिलालेख में प्राप्त होता है श्रीशैलम मंदिर का, जो कि आंध्र प्रदेश में अवस्थित है।
अगला मंदिर है रुद्रेश्वर मंदिर, जिसे रामप्पा मंदिर भी कहते हैं। इसको रामप्पा मंदिर से कंफ्यूज मत करिएगा कि यह राम जी का मंदिर नहीं है, यह ये भी शिव को ही समर्पित मंदिर है। रामप्पा मंदिर राम जी का मंदिर नहीं है, यह भगवान शिव को ही समर्पित है, जो कि तेलंगाना में अवस्थित है। रामप्पा मंदिर तेलंगाना में अवस्थित है, भगवान शिव को राम रामलिंगेश्वर स्वामी को समर्पित है। रामप्पा नाम इसलिए पड़ा क्योंकि शिल्पकार का नाम रामप्पा था और इनका निर्माण काकतीय राजा गणपति देव ने करवाया था। मतलब गणपति देव के सेनापति एक थे रेचारला, रेचारला रुद्र, इन्होंने करवाया था रामप्पा मंदिर का निर्माण। रामप्पा क्या इसका नाम था, शिल्पकार का नाम था। इनकी स्थापत्य कला, रामप्पा मंदिर की स्थापत्य कला क्या है? यह बलुआ पत्थर से निर्मित मंदिर है और काकतीय काल की विशिष्ट शैली, तकनीक और सजावट को दर्शाता है, जैसे अलंकृत ग्रेनाइट और डॉलराइट के बीम एवं स्तंभों की जटिल नक्काशी है। इसमें ग्रेनाइट और डॉलराइट के बीम जो हैं, डॉलराइट और ग्रेनाइट के बने हुए हैं, जिसपे जटिल नक्काशी की गई है। यह विशेषता काकतीय शैली, काकतीय स्थापत्य शैली की विशिष्ट शैली है। हल्की झरझरा ईंटों, झरझरा ईंटें कौन होती हैं, जिनको मतलब ऐसा कहा जाता है कि ये तैरने वाली ईंटें होती हैं। इनसे बना एक अद्भुत और पिरामिड नुमा विमान क्षैतिज सीढ़ीदार बुर्ज है। अन्य प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? इसे यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था 2021 में। किसको? रामप्पा मंदिर को विश्व विरासत सूची में 2021 में शामिल किया गया था। और यह हजार स्तंभ, यह हजार स्तंभ मंदिर और रामप्पा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। हृदयेश्वर मंदिर हजार स्तंभ मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इसके रामप्पा मंदिर, हजार स्तंभ मंदिर और रुद्रेश्वर मंदिर कहते हैं। एक मंदिर है श्री सीता रामचंद्र स्वामीवरी देवस्थानम भद्राचलम, तेलंगाना में अवस्थित है। यह भगवान राम को समर्पित है। कंचेरला गोपन्ना द्वारा निर्मित या पुनर्निर्मित है। उसे गोलकुंडा के सुल्तान अबुल हसन कुतुब शाह के शासनकाल में भद्राचल रामदासु राजस्व अधिकारी या तहसीलदार के नाम से भी जाना जाता था। कंचेरला गोपन्ना ये कौन था कि जो गोलकुंडा के सुल्तान अबुल हसन कुतुब शाह के शासनकाल में ये कंचेरला गोपन्ना एक तहसीलदार था। इन्होंने निर्माण करवाया था भगवान राम का मंदिर श्री सीता रामचंद्र स्वामीवरी देवस्थानम। यह गोदावरी नदी के बाएं तट पर अवस्थित है। यह पर्णासाल गांव, दंडकारण्य वन और रावण द्वारा माता सीता के अपहरण स्थल के करीब है। माता सीता का अपहरण कहाँ पे हुआ था? दंडकारण्य में, जिसे पर्णासाल गांव, अभी करंट में पर्णासाल गांव कहा जाता है। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां क्या हैं? इसमें अंकोर वाट का मंदिर परिसर है जो कि कंबोडिया में है। यहाँ पे विदेश मंत्री ने सभ्यता सभ्यतागत संबंधों के कारण अंकोर वाट मंदिर परिसर का जीर्णोद्धार करने के भारत के प्रयासों पर प्रकाश डाला है। अंकोर वाट का मतलब है मंदिरों का शहर। अंकोर।
वाट, इसका मतलब होता है मंदिरों का शहर। इस प्राचीन मंदिर परिसर का निर्माण बारहवीं शताब्दी बारहवीं शताब्दी की शुरुआत में सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा करवाया गया था। अंकोर वाट मंदिर का निर्माण सूर्य सूर्यवर्मन द्वितीय द्वारा शुरू करवाया गया था। यह प्रारंभ में हिंदू देवताओं शिव, ब्रह्मा और विष्णु को समर्पित था। बाद में इसे बौद्ध मंदिर में परिवर्तित कर दिया गया। यह मंदिर कंबोडिया के सीएम रीप प्रांत में अवस्थित है। दुनिया की सबसे बड़ी धार्मिक संरचना है। कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर दुनिया की सबसे बड़ी धार्मिक संरचना है। इसमें कई मंदिर, जलीय संरचनाएं और संचार मार्ग आदि शामिल हैं। अंबेडकर सर्किट क्या है कि जो अंबेडकर जी से संबंधित महत्वपूर्ण स्थान है उन पे एक विशेष पर्यटक ट्रेन चलाने की योजना है जो जो कि अंबेडकर सर्किट के अंतर्गत चलाई जाएगी। स्थान कौन कौन से हैं? मध्य प्रदेश में एक महू है जहाँ पे उनका जन्म हुआ था। महाराष्ट्र का नागपुर जहाँ पे उन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया। दिल्ली का निवास जहाँ पे वे जीवन के अंतिम वर्षों के दौरान रहते थे, जहाँ पे उनकी डेथ हुई। महाराष्ट्र का दादर जहाँ उनके पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार किया गया। तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, दिल्ली, ये तीन ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे, जहाँ से अंबेडकर जी का संबंध है। मध्य प्रदेश के महू की जन्मस्थली है, नागपुर में बौद्ध धर्म को अपनाया, दिल्ली जहाँ पे रहते थे और दादर में उनके पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार किया गया। ये था हमारा थर्ड टॉपिक। अब हम चलते हैं अपने फोर्थ टॉपिक पर। हमारा फोर्थ टॉपिक है प्रमुख व्यक्ति या प्रमुख व्यक्तित्व। ये UPSC के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें किसी न किसी के हैप्पी बर्थडे को सौ साल हुआ है, किसी का स्वर्गवास को दो सौ ढाई सौ साल हुआ है। तो ये जो राउंड अप फिगर वाले जो भी घटनाएँ होती हैं ये UPSC इनमें से एक न एक क्वेश्चन पूछता है। जैसे 2018 के पेपर में चंपारण के बारे में पूछ लिया था, जो चंपारण सत्याग्रह हुआ था 2017 में, उसके बारे में उससे पूछ लिया था। तो UPSC एक न एक क्वेश्चन इनसे ज़रूर पूछता है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखेंगे हम लोग। सुर्खियों में क्यों है? पहला टॉपिक हमारा आदि शंकराचार्य। आदि शंकराचार्य को हम पढ़ेंगे। इनका ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि प्रधानमंत्री ने केरल के कलाड़ी गांव में श्री आदि शंकराचार्य जन्मभूमि क्षेत्र का दौरा किया था। आदि शंकराचार्य के बारे में देख लेते हैं कि आदि शंकराचार्य को जगत गुरु श्री आदि शंकराचार्य के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें भगवान शिव का अवतार भी माना जाता है। उन्हें अद्वैत वेदांत और दशनामी संप्रदाय के लिए भी जाना जाता है। आदि शंकराचार्य को दशनामी संप्रदाय और अद्वैत वेदांत के लिए जाना जाता है। अद्वैत वेदांत तो सभी को जानता है, दशनामी संप्रदाय याद करने के वाली बात है। दशनामी संप्रदाय आदि शंकराचार्य से संबंधित है। उन्होंने सनातन धर्म का उत्थान करने के लिए भी कार्य किया है।
अब इन्होंने चार मठ की स्थापना की है, इनको देख लेते हैं। आदि शंकराचार्य द्वारा चार वैदिक मठ स्थापित किए गए हैं। उनमें से उत्तर में, सबसे उत्तर में कौन सा है? जोशी मठ। इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनता है UPSC में, क्योंकि जोशी मठ बहुत ज़्यादा न्यूज में है, तो जोशी मठ को ध्यान से पढ़ना है। जोशी मठ एक चार वैदिक मठ में शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार वैदिक मठों में से एक है जोशी मठ, जो कि भारत के उत्तरी भाग में में श्री ज्योतिर्पीठम या ज्योतिर्मठ, जो कि अथर्ववेद से संबंधित है, मतलब इस अथर्ववेद को समर्पित है ये। और द्वारका में पश्चिमी भाग में अवस्थित है, द्वारका में, द्वारका यानी गुजरात में अवस्थित है। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार वैदिक मठ हैं, एक द्वारका में अवस्थित है, पहला है उत्तर, सबसे उत्तर में है जोशी मठ, पश्चिम का है द्वारका। भारत के पश्चिमी भाग में श्री शारदा पीठम या द्वारका शारदा पीठम नाम है इस मठ का, जो द्वारका में अवस्थित है और यह सामवेद को समर्पित है। द्वारका का जो मठ है वह साम सामवेद को समर्पित है और जोशी मठ का वध मठ जो है वह अथर्ववेद को समर्पित है। फिर श्रृंगेरी, श्रृंगेरी ये दक्षिण भाग में अवस्थित है। इस भारत में दक्षिणी भाग में श्री शारदा पीठम या श्री श्रृंगेरी मठ जो कि यजुर्वेद को समर्पित है, श्रृंगेरी मठ यजुर्वेद को समर्पित है और पुरी मठ ऋग्वेद को समर्पित है। यह पुरी मठ पूर्वी भाग में है। पूरी भाग पुरी सभी को जानता है, ये उड़ीसा क्षेत्र में है और श्रृंगेरी कर, कर्नाटक में है, द्वारका गुजरात में है और जोशी मठ उत्तराखंड में है। ये चारों की लोकेशन याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनसे एक नई क्वेश्चन बनने की संभावना है। खासकर ये रीज़न ये है कि जोशी मठ चर्चा में था और जनरली वैदिक मठ लोग यहाँ पे जैसे हरिद्वार है, इसको भी समझ लेते हैं लोग कि हरिद्वार भी एक मठ है। हरिद्वार मठ नहीं है, ये मठ कौन, चार वैदिक मठ जो आदि शंकराचार्य ने स्थापित किया। पहला वो सबसे उत्तर में जोशी मठ, दक्षिण में श्रृंगेरी, पश्चिम में द्वारका और पूर्व में पुरी। इनके संबंधित वेद भी याद रखना है। जोशी मठ अथर्ववेद से संबंधित है और द्वारका मठ सामवेद से संबंधित है, श्रृंगेरी मठ यजुर्वेद से और पुरी मठ ऋग्वेद से। ये याद रखने वाली बात है। पुरी ऋग्वेद, जोशी मठ अथर्ववेद, द्वारका सामवेद और श्रृंगेरी यजुर्वेद से संबंधित है। आदि शंकराचार्य के गुरु के बारे में देख लेते हैं। इनके गुरु का नाम गोविंद भगवत पाद था। इनके गुरु का नाम गोविंद भगवत पाद था। ये वेदांत संप्रदाय के दार्शनिक थे। आदि शंकराचार्य ने इनसे गौड़पाद कारिका, गौड़पाद कारिका, ब्रह्मसूत्र, वेद और उपनिषदों का ज्ञान प्राप्त किया था। गौड़पाद कारिका क्या है? यह हिंदू धर्म ग्रंथ है, इसको याद रखिएगा। एमसीक्यू इसमें ऐसे बना सकता है कि गौड़पाद कारिका बौद्ध धर्म ग्रंथ है या जैन धर्म ग्रंथ है या आजीवक आजीविका आजीवक संप्रदाय का ग्रंथ है। गौड़पद कारिका हिंदू संप्रदाय का ग्रंथ है, ये याद रखना है। यह सबसे पुराना प्रचलित अद्वैत वेदांत का ग्रंथ है गौड़पद कारिका। गौड़पद को स्पर्श योग या अजातिवाद की शुरुआत के लिए भी जाना जाता है। आदि शंकराचार्य का दर्शन क्या है? आदि शंकराचार्य वेदांत दर्शन से संबंधित थे, जिन्होंने अद्वैत वेदांत दर्शन का प्रतिपादन किया था। अद्वैत वेदांत को ज्ञान कांड या अद्वैतवाद के नाम से भी जाना जाता है। वेदों को उपनिषदों के साथ जोड़ने वाले वेदांत दर्शन के तहत यह पहला मुख्य उपदर्शन है अद्वैत वेदांत, जो कि वेदों को उपनिषदों के साथ जोड़ता है। इन्होंने कहा कि व्यक्ति अपनी जीवात्मा यानी कि आत्मा और ब्रह्म परमात्मा के बारे में सच्चा ज्ञान प्राप्त करके अपने जीवन में ही मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। उसको मृत्यु की आवश्यकता नहीं है, वह अपने जीते जी ही मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। अपनी आत्मा और परमात्मा के बीच के बारे में जो संबंध है उसके बारे में सच्चा ज्ञान प्राप्त कर ले तो वह जीते जी ही मोक्ष प्राप्त कर सकता है। ऐसा किन्होंने कहा? आदि शंकराचार्य ने। इनका, इन्होंने विरोध किसका किया? मीमांसा दर्शन का विरोध किया, क्योंकि उसमें कर्मकांड को बढ़ावा देने और मृत्यु के बाद मोक्ष प्राप्त करने के विचार को समर्थन दिया गया था। मीमांसा दर्शन क्या कहता है? वह कर्मकांड को बढ़ावा दे, देता है और मोक्ष कब प्राप्त होगा? जब मृत्यु हो जाएगी, मृत्यु के बाद मोक्ष प्राप्त करने को समर्थन करता है। तो इसका आदि शंकराचार्य जी ने विरोध किया है। ध्यातव्य है कि मीमांसा दर्शन भारत के छह आस्तिक या रूढ़िवादी दर्शनों में से एक है। इन्होंने मीमांसा दर्शन पर मंडन मिश्र और उनकी पत्नी उभया भारती के साथ शास्त्रार्थ किया था, जिस कारण से जिसमें उन्हें पराजित किया गया था किसे? मंडन मिश्र को। और फिर मंडन मिश्र इनके श्री आदि शंकराचार्य के शिष्य बन गए थे। इस शास्त्रार्थ में हुई अपनी हार पर मंडन मिश्र शंकराचार्य के शिष्य बन गए थे। मंडन मिश्र को ही बाद में सुरेश्वर, सुरेश्वराचार्य के नाम से जाना गया था। अब आदि शंकराचार्य के चार मुख्य शिष्य हुए पद्मपाद, तोटकाचार्य, हस्तामलक और सुरेश्वराचार्य। सुरेश्वराचार्य कौन है? ये मंडन मिश्र हैं, मंडन मिश्र। इन सभी को आदि शंकराचार्य जी ने शास्त्रार्थ में हराया था। शास्त्रार्थ में हरा, हारने के बाद इन्होंने आदि शंकराचार्य को अपना गुरु स्वीकार कर लिया था। उनके नाम कौन कौन से हैं? पद्मपाद, तोटकाचार्य, हस्तामलक और सुरेश्वराचार्य। इन सभी ने आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठों का अलग अलग नेतृत्व किया था। नाम याद रखना है, पद्मपाद, तोटकाचार्य, हस्तामलक और सुरेश्वराचार्य। इनका मुख्य योगदान देख लेते हैं कि इन्होंने कौन कौन सी संप्रदाय परंपराएं स्थापित की। एक षण्मत उप षण्मत, षण्मत यानी कि छह धर्म, यह छह उप संप्रदायों का संश्लेषण है। छह उप संप्रदायों से मिलकर बना है षण्मत। इनमें से प्रत्येक उप संप्रदाय में किसी एक प्रमुख देवता की उपासना की जाती है और इन देवताओं में शिव, विष्णु, शक्ति, गणेश, सूर्य, स्कंद, स्कंद यानी कुमार, ये कुमार देवताओं के एक वर्गीकरण है। जैसे अश्विनी कुमार, अश्विनी कुमार, इनका वर्णन ऋग्वेद में भी है। ये शामिल हैं, छह देवता शामिल हैं और इन्हीं छह देवताओं को अलग अलग उप संप्रदाय के लोग इनका पूजन करते हैं, वो कहलाते हैं षण्मत, यानी कि छह छह मत, छह मत, षड मतलब होता है छह, मत यानी कि लोगों के विचार, और वही विचारों के समूह के लोगों को अलग संप्रदाय में वर्गीकृत कर दिया गया, जो कि षण्मत में, षण्मत के नाम से प्रसिद्ध हैं। और यह शिव, विष्णु, शक्ति, गणेश, सूर्य और स्कंद को पूजते थे। ये छह प्रमुख देवता एक ईश्वरीय शक्ति का भाग हैं। षण्मत इन सभी का विलय किया गया। इनके अनुयायियों को स्मर्त, स्मार्त परंपरा के रूप में भी जाना जाता है। मूलतः स्मृति धर्म का पालन करने वाले को स्मार्त कहा जाता था। स्मार्त किसे कहते थे? जो स्मृतियों का पालन करते थे, स्मृतियों का पालन करते थे। स्मृति जनरली, स्मृति वो कहलाती है कि जो लिखी नहीं जाती थी, जिसको लोग पीढ़ी दर पीढ़ी एक अपने एक मतलब अपने शिष्यों को याद करवा देते थे। उनकी स्मृति में जो संजोई रहती थी वो स्मृति कहलाती थी। फिर बाद में इनको लिपिबद्ध किया गया। ये लगभग गुप्त काल में इनको लिपिबद्ध किया गया था स्मृतियों को। और इन्होंने दस दशनामी संप्रदाय की भी स्थापना की। ये हमने ऊपर भी देखा, दशनामी संप्रदाय। यह आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित हिंदू धर्म की एक मठवासी परंपरा है। यह परंपरा मठवासी जीवन जीने की शिक्षा देती है, जिसमें भिक्षुओं को दस अलग अलग उपाधियों के तहत वर्गीकृत किया जाता है। भिक्षुओं को दस नामी, दस अलग अलग उपाधियों में वर्गीकृत किया जाएगा। उनको अलग अलग नाम दिया जाएगा कि कोई ए प्रकार का भिक्षु है, कोई बी प्रकार का भिक्षु है, ऐसे दस नाम अलग अलग दिए जाएंगे। उन्हें कहते हैं दशनामी संप्रदाय। किसके द्वारा स्थापित किया गया? श्री जगतगुरु आदि शंकराचार्य के द्वारा। इनके द्वारा धार्मिक ग्रंथ कौन कौन से, धार्मिक ग्रंथ में क्या क्या योगदान हुआ? इन्होंने ब्रह्मसूत्र, उपनिषद, भगवत गीता जैसे धार्मिक ग्रंथों पर भाष्य लिखे। उदाहरण के लिए ब्रह्म ब्रह्मसूत्र भाष्य, यह ब्रह्मसूत्र पर सबसे प्राचीनतम उपलब्ध भाष्य या टीका है। ब्रह्मसूत्र पर सबसे प्राचीनतम जो उपलब्ध है अभी भाष्य, वो किसने दिया है? श्री आदि शंकराचार्य जी ने। उन्होंने उपदेश शास्त्री नामक एक हजार शिक्षाएं नामक ग्रंथ की रचना की। इसको भी ध्यान देना, उपदेश शास्त्री ना तो भगवान बुद्ध ने दिया, ना महावीर ने दिया और ना ही किसी और ने दिया। ये किसने दिया?
आदि शंकराचार्य ने। उपदेश सहस्त्री यानी कि एक हज़ार शिक्षाएं, सहस्त्र मतलब होता है हजार, उपदेश मतलब शिक्षाएं, तो एक हज़ार शिक्षाओं का एक इन्होंने ग्रंथ ग्रंथ रचा। इसमें क्या था उपदेश शास्त्री में क्या था? इसमें अद्वैतवाद के उनके दर्शन का विस्तृत विवरण मिलता है। उपदेश शास्त्री में अद्वैतवाद के दर्शन का विस्तृत विवरण मिलता है। इनकी अन्य रचनाएं कौन कौन सी हैं? विवेक चूड़ामणि, आत्मबोध और वाक्यवृत्ति। उपदेश शास्त्री, विवेक चूड़ामणि, आत्मबोध और वाक्यवृत्ति। उपदेश शास्त्री, आत्मबोध, विवेक चूड़ामणि और वाक्यवृत्ति, ये इनके चार रचनाएं हैं। इनको याद रखना है क्योंकि ये आदि गुरु आदि आदि शंकराचार्य जी से संबंधित हैं। उपदेश शास्त्री, विवेक चूड़ामणि, आत्मबोध और वाक्यवृत्ति। उन्होंने सौंदर्य लहरी, शिव आनंद लहरी, निर्वाण शतकम, मनीषा पंचकम जैसे बहत्तर भक्तिमय तथा धन्यपूर्ण स्तुतियों को भी रचना की है। इंपॉर्टेंट यही चार हैं, विवेक चूड़ामणि, आत्मबोध, वाक्यवृत्ति और उपदेश शास्त्री। दशनामी संप्रदाय जगत गुरु शंकराचार्य के द्वारा स्थापित किया गया था। इसमें शिष्यों को दस अलग अलग उपाधियों के साथ बांट दिया जाता था, फिर वो अनुसरण करते थे इनकी शिक्षाओं का। अद्वैत वेदांत क्या है? इसमें ये ऐसा कहा गया है कि ब्रह्मा या आत्मा ही परम सत्य है, आत्मा ही परम सत्य है जो बदलता नहीं है। यह तत्व तत्व मीमांसा की दृष्टि से सत्य है या सत्ता मीमांसा की दृष्टि से सटीक। जीवात्मा इससे अभिन्न है, जीवात्मा परमात्मा से अभिन्न है और ब्रह्म से अलग संसार का कोई पृथक अस्तित्व नहीं है। <clears throat> इसको आप ऐसे ऐसे इसको समझ सकते हैं इस सेंटेंस को कि जैसे श्री रामचरितमानस में लिखा है कि ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिभेद का है, यानी कि जो ब्रह्मांड रूपी एक निकाय है यह माया के द्वारा बनाया गया है। किसके माया के द्वारा? ईश्वर की माया के द्वारा। और यह ईश्वर के रोम रोम में एक एक ब्रह्मांड समाया हुआ है। ईश्वर मान ईश्वर को एक मान लीजिए ऐसी कोई बॉडी है, अगर ईश्वर इनके शरीर में जितने रोम है तो उनके एक रोम में एक ब्रह्मांड है। इस ब्रह्मांड में करोड़ों लाखों आकाश गंगाएं हैं, इन आकाश गंगाओं में लाखों तारे हैं, इन लाखों तारों में से एक तारा हमारा सूर्य है। इस सूर्य में आठ ग्रह हैं, उसमें से एक ग्रह है पृथ्वी, उसमें हम लोग रहते हैं। इसीलिए इसमें कहा गया है कि जीवात्मा इससे अभिन्न है और ब्रह्मा से अलग संसार का कोई अस्तित्व नहीं है, ब्रह्म में ही संसार समाया हुआ है।
अब इसमें आगे देखते हैं, परिवेश या भौतिक वातावरण भ्रम या माया द्वारा निर्मित सदा परिवर्तन होने वाला व्यवहार या अनुभवजन्य वास्तविकता है। मिथ्या और अविद्या के कारण ही जीव अनेकत्व को देखता है या ब्रह्म से खुद को अलग देखता है। मतलब अगर जीव खुद को ब्रह्म से अलग मानता है, उसका मेन रीजन अद्वैतवाद में क्या बताया गया है? अविद्या। दो एक विद्या होती है और एक अविद्या। तो विद्या सत्य की बात करती है, अविद्या असत्य की बात करती है। ज्ञान जीव को देहांतरण और सांसारिक बंधनों के चक्र से मुक्ति मुक्त करने के लिए परम सत्य तक पहुंचने में मदद करता है। इसे वेदांत द्वारा निम्नलिखित तीन शब्दों में वर्णित किया गया है। सत्यचित आनंद। सत्यचित आनंद कहाँ पे वर्णित है? वेदांत में वर्णित है, जिसका अर्थ है सत्य, चेतना और आनंद। इनके अनुसार आत्मा ही एकमात्र सत अथवा परम सत्य है। मनुष्य परम सत्य की चे, चेतना या ज्ञान प्राप्त करके ही आनंद या सुख को प्राप्त करता है। भारत दर्शन के छह मुख्य हैं षड दर्शन मुख्य संप्रदाय, उत्तर मीमांसा या वेदांत दर्शन, न्याय दर्शन, योग दर्शन, वैशेषिक दर्शन, पूर्व मीमांसा दर्शन और सांख्य दर्शन। पूर्व मीमांसा यह विशुद्ध रूप से अनुष्ठानिक प्रथाओं पर आधारित है, इसीलिए पूर्व मीमांसा दर्शन का आदि गुरु शंकराचार्य जी ने विरोध किया था। ये अलौकिक रूप से ज़्यादा बातें करता है, इसलिए आदि शंकराचार्य का अद्वैतवाद ये उत्तर मीमांसा का है, वेदांत का वेदांत का एक हिस्सा है, वेदांत दर्शन के अंतर्गत आता है आदि शंकराचार्य का अद्वैतवाद। और इसमें क्या है कि आत्मा और ब्रह्म एक ही है, इस अंतर का ज्ञान प्राप्त करने से मोक्ष मिलता है। इसी में रामानुजाचार्य का विशिष्टाद्वैत है, जो कि वेदांत दर्शन के अंतर्गत ही आता है। इसमें समस्त भिन्नता का मूल केंद्र एक ही तत्व में निहित है। ये भी अल्टीमेटली कह वही ही रहे हैं कि जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे एक वृक्ष है, इसमें चाहे जितने सारे पत्ते हों, लेकिन इनका मूल कौन है? ये वृक्ष ही है। माधवाचार्य का द्वैतवाद, ब्रह्मा और आत्मा दोनों अलग अलग हैं तथा भक्ति शाश्वत मोक्ष का मार्ग है। ये जो माधवाचार्य हैं ये बोलते हैं कि ये ब्रह्म है और ये आत्मा दोनों अलग अलग हैं, अब इससे मिलना पड़ता है तब जाके मोक्ष मिलता है। और ये मिलने का मार्ग क्या बताए हैं? ये भक्ति को मार्ग बताएं कि इन्होंने, माधवाचार्य ने। <clears throat> निम्बार्काचार्य का द्वैताद्वैतवाद, मतलब ये अद्वैत में भी द्वैत की बात करते हैं, जिसे द्वैताद्वैतवाद कहते हैं, जो कि निम्बार्काचार्य द्वारा किया गया है। अद्वैत में द्वैत की बात करना। ब्रह्म सभी को नियंत्रित करने वाली सर्वोच्च और वास्तविक सत्ता है, ये निम्बार्काचार्य द्वारा कहा गया। वल्लभाचार्य का शुद्धाद्वैतवाद क्या है? यह ब्रह्म और आत्मा एक ही तत्व हैं तथा इनमें कोई भेद नहीं है, यह शुद्धाद्वैत की बात करता है। और चैतन्य महाप्रभु अचिंत भेदा भेद भाव, भेदा भेदवाद, भेदभाव नहीं, भेदा भेदवाद, यानी कि भेद भेद के अंदर भी भेद की बात कर रहे हैं कौन? चैतन्य महाप्रभु। इन्होंने जीवात्मा का ब्रह्म से भेद है और नहीं भी, इन्होंने मतलब स्पष्ट रूप से नहीं कहा कि जीवात्मा का मनुष्य से भेद, सॉरी ब्रह्म से भेद है कि नहीं, लेकिन ये कहते हैं कि भेद है भी और भेद नहीं भी है। दूसरे इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व हैं रामानुजाचार्य। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन शायद ही बनेगा क्योंकि इसमें बहुत सारा कन्फ्यूजन है। जैसे केंद्रीय गृह मंत्री ने श्रीनगर में स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया। इसमें श्री रामानुजाचार्य की प्रतिमा का नाम क्या है? स्टैचू ऑफ पीस। पीस कहाँ अनावरण किया? श्रीनगर के सोनवर क्षेत्र में। 2022 में प्रधानमंत्री ने हैदराबाद में स्वामी रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का भी अनावरण किया था। यानी कि इनके दो नाम हो गए, एक हो गया स्टैचू ऑफ पीस, एक हो गया स्टैचू ऑफ इक्वलिटी। अब इसमें से क्वेश्चन शायद ही बनाएगा UPSC, क्योंकि कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन वो नहीं बनाते हैं जनरली। श्रीनगर की स्टैचू ऑफ पीस प्रधानमंत्री द्वारा जैन भिक्षु आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर की राजस्थान में अनावरण की गई स्टैचू ऑफ पीस से अलग है। अब स्टैचू ऑफ पीस भी दो दो हो गई, एक तो हो गई रामानुज स्वामी रामानुजाचार्य की और एक हो गई जैन भिक्षु श्री वल्लभ सुरीश्वर जी की। तो इससे क्वेश्चन नहीं बनेगा, इसमें समय व्यतीत करना सही नहीं है। स्टैचू ऑफ यूनिटी सभी जानते हैं जो कि वल्लभ सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को समर्पित है, विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है अभी। रामानुजाचार्य जी ये ग्यारहवीं शताब्दी में इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ और ये प्रतिष्ठित उपाधि एम पेरुम अनार से सम्मानित थे। एम पेरुम अनार का मतलब क्या है? ये आप हमसे आगे हैं। ये उपाधि किसने दी? उनके गुरु ने दी। ये इतने प्रतिभाशाली थे कि इनके गुरु ने इनको कहा कि तुम अपने गुरु से आगे हो। एम पेरुम अनार। इनके एक दार्शनिक के रूप में इनका क्या योगदान था? ये अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। अलवार कौन है? विष्णु के उपासक। एक एक होते हैं अलवार, अलवार ये विष्णु के उपासक हैं, और एक होते हैं नयनार, ये होते हैं शिव जी के उपासक। इनको इनमें अंतर कैसे रखेंगे? जिसमें वाह आ रहा है वो विष्णु, ऐसे आप इनको थोड़ा सा लिंक बैठाइए। अलवार इसमें वाह आ रहा है तो ये विष्णु से रिलेटेड कर दीजिए, और जिसमें फिर कुछ नहीं आ रहा, जो शेष बचा दो ही संप्रदाय हैं, अलवार और नयनार, एक विष्णु के उपासक है और एक शिव के उपासक। तो अलवार वाह आ रहा है विष्णु के, जो बचे वो शिव जी के उपासक। दो प्रकार के ये उपासक हैं दक्षिण भारत में, अलवार और नयनार। तो रामानुजाचार्य अलवार संतों से अलवार संतों से बहुत प्रभावित थे। इन्होंने विशिष्टाद्वैत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया श्री रामानुजाचार्य ने। ये भक्ति आंदोलन को पुनर्जीवित करने का काम श्री रामानुजाचार्य को दिया जाता है। इन्हें इन्हें अन्नमाचार्य, राम भक्त, भक्त रामदास, त्यागराज, कबीर और मीराबाई जैसे कवियों के लिए प्रेरणा का स्रोत माना जाता है। नौ शास्त्रों के रचनाकार, इन्होंने श्रीभाष्य, गीताभाष्य, वेदार्थ संग्रह सहित नवरत्नों के नाम से विख्यात नौ शास्त्रों की रचना की थी। इन्हें वैदिक शास्त्रों पर भाष्यों की भी रचना की है। इनका सामाजिक समानता के समर्थन के रूप में इनका क्या योगदान है? इन्होंने सभी के लिए अपने दरवाजे खोलने के लिए प्रोत्साहित किया। शाही दरबार के लोगों के साथ समान व्यवहार करने पर भी बल दिया। मतलब शाही दरबार के जो लोग हैं वह सामान्य लोगों के साथ भी समान व्यवहार करें, ऐसा इन्होंने इनका मानना था। वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा को प्रतिपादित किया। वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा को प्रतिपादित करने में का श्रेय किसको है? मतलब वर्तमान समय में श्री रामानुजाचार्य को। यह मूल रूप से कहाँ पे है? महोपनिषद, महाउपनिषद में है ये। इन्होंने भगवान की भक्ति, करुणा, विनम्रता, समानता तथा आपसी सम्मान के माध्यम से सार्वभौमिक मोक्ष की बात की। इसे श्री वैष्णव संप्रदाय के रूप में जाना जाता है। श्री रामानुजाचार्य के दर्शन में क्या है? यह विशिष्टाद्वैत की बात करता है। इनके अनुसार परमात्मा के साथ एक होने पर भी आत्मा अलग रहती है। इस दर्शन की मान्यता है कि सर्वोच्च सत्ता सगुण ब्रह्म है। सर्वोच्च सत्ता सगुण ब्रह्म है। यह अनगिनत अच्छे गुणों वाला एक प्राणी है। यह एक योग संपूर्ण है जिसमें ब्रह्म आत्मा है तथा जीव व जगत शरीर का गठन करते हैं, जिसका संपूर्ण के साथ एक अविभाज्य संबंध है। यद्यपि एक अद्वैत संपूर्ण है, फिर भी इसमें आंतरिक भिन्नताओं की विशेषता है। विशिष्टाद्वैत ऐसा कहता है। यही कारण है कि इस वास्तविकता को विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। इसका अर्थ है योग अद्वैतवाद। इसे विशिष्टता द्वैत नाम रामानुजन द्वारा नहीं दिया गया था, बाद के लोगों ने इस शब्द को प्रयोग किया, विशिष्टाद्वैत। थर्ड पर्सनालिटी है हमारे पास संत तुकाराम जी। संत तुकाराम जी की न्यूज में है, प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र के मंदिर शहर देहू में, मंदिर शहर महाराष्ट्र के मंदिर शहर देहू में संत तुकाराम शिला चट्टान मंदिर का उद्घाटन किया है। संत तुकाराम जी के बारे में दे, देख लेते हैं। इन्हें तुकोबा, तुकाराम, बोल्होबा, अम्बिले आदि नाम से जाना जाता है। यह महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के संतों में से एक थे संत तुकाराम जी। शिवाजी महाराज उनका बहुत सम्मान करते थे। किनका? संत तुकाराम जी का। महात्मा गांधी ने यरवदा सेंट्रल जेल में अपनी कारावास अवधि के दौरान उनकी कविताएं पढ़ी और उनका अनुवाद किया। ये होता है कि जब कोई बहुत ज़्यादा फेमस हो जाता है तो वो जेल में क्या कर रहा है ये भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि वो कौन सी कविता पढ़ी, कौन सी बुक पढ़ी। इनका साहित्यिक कार्य क्या है?
अभंग काव्य के रचनाकार, रचनाकर्ता के रूप में इनको जाना जाता है। यह साहित्य की एक मराठी शैली है जो आध्यात्मिक विषयों के साथ लोक कथाओं पर केंद्रित है। उनके कीर्तन हिंदू भगवान विष्णु के अवतार विठोबा या विट्ठल को समर्पित हैं। संत तुकाराम जी विठोबा या विट्ठल को समर्पित कीर्तन करते थे। तुकाराम गाथा के संकलन करता इनकी रचना मराठी भाषा में की गई है। यह अभंग गाथा के नाम से भी लोकप्रिय था। तुकाराम जी की जो भी जो भी रचनाएं थी उनके उनके संकलन को अभंग गाथा के नाम से जाना जाता है। इन्होंने समाज से सुधार के क्षेत्र में क्या काम किया? जाति व्यवस्था को अस्वीकृत किया और कर्मकांडों का विरोध किया। तुकाराम जी ने जाति व्यवस्था को अस्वीकृत किया और कर्मकांडों का विरोध किया। इन्होंने अखिल भारतीय भक्ति साहित्य में वारकरी परंपरा का विस्तार करने में मदद की। वारकरी परंपरा के विस्तार में किसका योगदान है? संत तुकाराम जी का। इन्होंने वारी तीर्थयात्रा शुरू करने, इनको वारी तीर्थयात्रा शुरू करने का श्रेय दिया जाता है। वारकरी संप्रदाय के बारे में देख लेते हैं। वारकरी संप्रदाय ये उस व्यक्ति या समूह के रूप में इसे संदर्भित किया जाता है जो महाराष्ट्र के पंढरपुर शहर में भगवान विठोबा या विट्ठल मंदिर की तीर्थ यात्रा करते हैं। महाराष्ट्र के एक पंढरपुर शहर है, वहाँ पे भगवान विठोबा का या विट्ठल मंदिर है, उनके लिए जो तीर्थ यात्रा करते हैं उन्हें हम कहते हैं क्या? वारकरी। वारकरी। जैसे जो एक शिव जी के लिए जल लेके जो लोग जाते हैं, सावन के महीने में कांवड़ कांवड़ लेके जाते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? कांवड़ यात्री। ऐसे ही जो भगवान विट्ठल के मंदिर की यात्रा करते हैं उनको क्या कहा जाता है? वारकरी। ये याद रखिएगा, वारकरी। वारकरी को शुरू करने का श्रेय दिया जाता है संत तुकाराम जी को। पंढरपुर की यात्रा महाराष्ट्र के विभिन्न शहरों और कस्बों से शुरू होती है। इस प्रत्येक तीर्थयात्री मध्य युग के महत्वपूर्ण कवि संतों द्वारा शुरू किए गए पथ, कस्बों और शहरों में, मतलब जो भी मध्य युग के महत्वपूर्ण कवि या संत जो भी जिस रास्ते का अनुसरण करते थे उन्हीं रास्तों का अनुसरण करते हुए ये वारकरी लोग जाते हैं। और कस्बों और शहरों में जलगांव, पैठण, दौलताबाद, आलंदी, देहू तथा कई अन्य शहर शामिल हैं। प्रत्येक शहर या कस्बा महाराष्ट्र के भक्ति आंदोलन से एक अधिक संतों जैसे मुक्ताबाई, एकनाथ, जनार्दन स्वामी, ज्ञानेश्वर, तुकाराम में तुकाराम से जुड़ा हुआ है। संत तुकाराम महाराज गाथा मंदिर के बारे में, यह गाथा मंदिर पुणे स्थित देहू नामक गांव में स्थित है। यह सफ़ेद संगमरमर से बना है और संत तुकाराम महाराज के पुराने मंदिर के निकट इंद्रायणी नदी के तट पर स्थित है। ये इम्पोर्टेंट है। लचित बोर फुकन, ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये नॉर्थ ईस्टर्न के एक वॉरियर हैं और ये बहुत न्यूज में रहता है नॉर्थ ईस्टर्न, इसलिए हो सकता है इससे क्वेश्चन बन जाए। ये कौन है लचित बोरफुकन? यह अहोम राजवंश के सेनापति थे लचित बोरफुकन। इनकी फोर हंड्रेड जयंती मनाई जा रही है, चार सौवीं जयंती मनाई जा रही है, जिसका दिल्ली में इनका उत्सव मनाया गया। लचित बोरफुकन ये सत्रहवीं शताब्दी के अहोम सेना के सेनापति थे। इनको राजा चक्रध्वज सिंह द्वारा अहोम साम्राज्य के पांच बोरफुकनों में से एक के रूप में चुना गया था। पांच बोरफुकनों में से तो जूम जूम इन कर देते हैं। अहोम चक, राजा चक्रध्वज सिंह द्वारा पांच बोरफुकनों में से एक के रूप में चुना गया था। पांच बोरफुकनों में से एक के रूप में चुना गया था। सराई घाट, ये इन्होंने इनका जो योगदान है क्या है? सराई घाट का युद्ध फेमस है लचित बोरफुकन से। सराई घाट का युद्ध क्यों फेमस है? क्योंकि इस युद्ध में सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी में इन्होंने मुगलों को पराजित किया था। लचित बोरफुकन ने सोलह सौ इकहत्तर में सराई घाट के युद्ध में मुगलों को पराजित किया गया था। इनके पार्थिव शरीर का अवशेष लचित मैदान में रखे गए हैं। इस मैदान का निर्माण सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में स्वर्गदेव उदयराज सिंह ने कराया था। अब देख लेते हैं अहोम राजवंश का, इसके बारे में कुछ डिटेल। इनके संस्थापक कौन है? अहोम राजवंश के संस्थापक छोलुंग सुकफा। छोलुंग सुकफा अहोम राजवंश के संस्थापक हैं छोलुंग सुकफा। इनका राजवंश का शासनकाल क्या है? तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच में इन्होंने शासन किया। इनके मुख्य शासक कौन कौन से? छोलुंग सुकफा जिन्होंने इसकी स्थापना की, और सुदंगफा। छोलुंग सुकफा माओ मोंग माओ कबीले का शान राजकुमार था। छोलुंग सुकफा मोंग माओ कबीले का शान राजकुमार था और सुदंगफा इन्होंने अपने शासनकाल में हिंदू धर्म अपना लिया था। प्रमुख नगर कौन से थे इनके शासनकाल में? चराईदेव जो गुवाहाटी के पूर्व में स्थित है, यह अहोम राजवंश की प्रथम राजधानी थी चराईदेव। फिर पश्चातवर्ती राजधानी नगर चारागुआ, गढ़गांव, रंगपुर, जोरहाट आदि अलग अलग स्थापत्य शैलियों का इनमें मिश्रण था। संस्कृति, इनकी संस्कृति कैसी थी? मूंगा रेशम कीट पालन के अगुआ थे ये। मूंगा रेशम कीट पालन के अगुआ थे। मूंगा रेशम से निर्मित वस्त्र पहनते थे। कवियों और विद्वानों को भूमिदान दिया जाता था तथा नाट्य कला को भी प्रोत्साहित किया जाता था। बुरंजी इतिवृत्तियों को गद्य परंपरा में लिखा जाता था। बुरंजी इतिवृत्त किससे संबंधित हैं? ये अहोम राजवंश से संबंधित हैं। विस्तृत समाधान मकबरों, मोईदाम या मैदान में, में इसका निर्माण करवाया जाता था। शिवडोल, देवी डोल, विष्णु डोल जैसे महत्वपूर्ण मंदिरों का निर्माण हुआ था। इसमें डोल का मतलब मंदिर। शिवडोल, देवी डोल, विष्णु डोल जैसे महत्वपूर्ण मंदिरों का निर्माण हुआ अहोम राजवंश के दौरान।
भाषा इनकी अहोम या ताई अहोम भाषा थी, बाद में असमी भाषा को अपनाया गया। महत्वपूर्ण संस्कृत ग्रंथों का स्थानीय भाषा में अनुवाद करवाया गया। अहोम शासक स्वर्गदेव कहलाते थे। अहोम शासकों को स्वर्गदेव कहा जाता था, ये इंपॉर्टेंट है प्रशासनिक इनका। मंत्रिपरिषद को पात्र मंत्री कहा जाता था। सैन्य व न्यायिक प्रधान को बोर बरुआ, जो सैन्य व न्यायिक प्रधान होगा उसे बोर बरुआ तथा सैन्य व असैन्य अधिकारी को बोर फुकन, जो प्रधान होगा उसे बोर बरुआ, जो अधिकारी होगा उसे बोर फुकन कहा जाता था। उन्हीं में से एक, इन्हीं में से सैन्य सैन्य अधिकारी में से एक थे लचित बोर फुकन, जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं। लचित बोर फुकन ये बहुत ही महत्वपूर्ण अधिकारी होते थे। पांच प्रकार के बोर फुकन होते थे, पांच बोर फुकन होते थे, उनमें से सैन्य व असैन्य अधिकारी को बोर फुकन कहा जाता था। उन्होंने भूइयां, भूइयां यानी कि जमींदार को पुरानी राजनीतिक प्रणाली को बदल दिया था। अहोम सेना में पैदल सेना, नौसेना, तोपखाने, हाथी, घुड़सवार सेना, गुप्तचर भी शामिल थे। ये गुरिल्ला युद्ध में निपुण थे। सामाजिक धार्मिक परिस्थितियां, समाज को कुलों में विभाजित किया गया था जिन्हें खेल कहा जाता था। समाज को कुलों में विभाजित किया गया था जिन्हें खेल कहा जाता था। एक खेल अक्सर कई गांवों को नियंत्रित करता था। समाज को कुलों में विभाजित किया गया था जिन्हें खेल कहा जाता था और एक खेल अक्सर कई गांवों को नियंत्रित करता था। उन्होंने हिंदू धर्म के कई तत्वों जैसे वर्ण व्यवस्था को अपनाया हुआ था। शुरुआत में वे आदिवासी देवताओं की पूजा करते थे। उन्होंने उन्होंने सुदांगफा सुदांगफा जो तेरह सौ संतानवे से चौदह सौ सात के बीच में शासन शासन करते थे, उन्होंने हिंदू धर्म को अपनाया था। अन्य व्यक्तित्व हैं राजा राम मोहन राय। इनसे इस बार के पीटी में क्वेश्चन बनता है क्योंकि इनकी ढाई सौवीं जयंती मनाई जा रही है। राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय को विभिन्न उपनाम से जाना जाता था। वर्ष 1831 में मुगल सम्राट अकबर सेकंड ने इन्हें राजा की उपाधि प्रदान की। ये तो लगभग सभी को जानते हैं गोपाल, लेकिन इसमें दिक्कत है, कई लोग में वो कर जाते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले उन्हें आधुनिक भारत का जनक कहते थे और रविन्द्रनाथ टैगोर भारत पथिक, भारत पथिक रविन्द्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले आधुनिक भारत का जनक। जैसे अब इसको ऐसे कैसे याद रखेंगे, भारत पथिक एक मतलब साहित्यिक भाषा लगता है, पथिक इसमें लगा, भारत पथिक साहित्यिक भाषा लगता है। और साहित्यकार कौन थे? रविंद्रनाथ ठाकुर। गोपाल कृष्ण गोखले ये इन्होंने आधुनिक भारत का जनक, जो फिर बचेगा उसमें गोपाल कृष्ण गोखले को रख देना। आधुनिक भारत के जनक के रूप के जनक के रूप में किसको जाना जाता है? राजा राम मोहन राय को। और राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक किन्होंने कहा? गोपाल कृष्ण गोखले ने। और राजा राम मोहन राय को भारत पथिक किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर ने।
इनका जन्म 22 मई 1772 को बंगाल प्रेसिडेंसी के हुगली ज़िले में हुआ। आधुनिक शिक्षा के साथ साथ उन्होंने वेदों, उपनिषदों, कल्पसूत्र, अन्य जैन ग्रंथों का भी अध्ययन किया। इसके अतिरिक्त उन्होंने हरिहरानंद तीर्थ स्वामी की सहायता से तांत्रिक कृतियों का भी अध्ययन किया। उन्होंने इस्लाम और ईसाई धर्म के धार्मिक ग्रंथों का भी, लगभग सभी धर्म जो प्रचलित थे उनका सभी का अध्ययन किया। वे बहुभाषाविद थे, इनको बहुत सारी भाषाएं आती थी। बंगाली, फारसी, अरबी, संस्कृत, अंग्रेजी भाषा की ज्ञाता थे और इनको हिब्रू भाषा भी आती थी। हिब्रू भाषा भी इन्होंने सीखा हुआ था। बहुत प्रतिभाशाली इंसान थे। जीविका जीविका इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की सेवाओं में क्लर्क के रूप में प्रवेश किया और बाद में वे दीवान के पद तक इनका प्रमोशन हुआ था। मृत्यु 1833 में ब्रिस्टल शहर में हुई, इंग्लैंड में। और इन रीजन क्या था? मेनिनजाइटिस, मस्तिष्क का आवरण शोथ से इनकी मृत्यु हुई थी। इनका योगदान देख लेते हैं। इन्होंने बंगाल सती विनिमय 1829, इन्होंने बंगाल में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगवा दिया। उस और उस समय पर गवर्नर जनरल कौन थे? विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक के प्रशासन काल में पारित हुआ था बंगाल सती विनियम अठारह सौ उनतीस। इस विनियम में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया। ईश्वर चंद्र विद्यासागर के साथ मिलकर सती प्रथा के खिलाफ अथक प्रयास किए थे, जिनके परिणामस्वरूप यह पारित किया गया था। महिलाओं को समान अधिकार के प्रयास किए, समान विरासत के अधिकार की मांग करते हुए बाल विवाह और बहुविवाह का भी कड़ा विरोध किया था राजा राम मोहन राय ने। शैक्षिक सुधार में क्या किया इन्होंने? शिक्षा के आधुनिकीकरण, विशेष रूप से पश्चिमी पाठ्यक्रम की शुरुआत के लिए अभियान चलाया था। इसी भावना से उन्होंने संस्कृत कॉलेज की स्थापना का भी विरोध किया था। ये याद रखिएगा, राजा राम मोहन राय ने संस्कृत कॉलेज की स्थापना का विरोध किया था। उन्होंने वर्ष 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की। इसका क्रोनोलॉजी याद रखना है कि मतलब असेंडिंग या डिसेंडिंग आर्डर में सबसे पहले किस कॉलेज की स्थापना की, सबसे बाद में किसकी स्थापना की। 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की, 1822 में आंग्ल वैदिक स्कूल की स्थापना की, 1826 में वेदांत कॉलेज की और 1830 में महासभा की महासभा की संस्था, जिसे कि स्कॉटिश चर्च कॉलेज भी कहा जाता है, स्कॉटिश चर्च कॉलेज की स्थापना की 1830 में। सीक्वेंस कैसे याद रखेंगे? सबसे पहले हिंदू कॉलेज मतलब एक धर्म हुआ, इस धर्म के अंदर क्या है, वैदिक वैदिक सभ्यता है, यानी कि वेद वगैरह हैं। अब वेदों में वेदांत है, वेदों के अंदर वेदांत है, और इसके बाद फिर अंग्रेज आ गए तो स्कॉटिश चर्च कॉलेज बना। आप इनको ऐसे ही दिमाग में रख सकते हैं। 1817 में हिंदू कॉलेज, 1822 में आंग्ल वैदिक स्कूल, 1826 में वेदांत कॉलेज और 1830 में स्कॉटिश चर्च कॉलेज की स्थापना की गई। किसके द्वारा? राजा राम मोहन राय के द्वारा।
इन्होंने ब्रह्म सभा या ब्रह्म समाज की भी स्थापना की। हिंदू धर्म के एकेश्वरवादी संप्रदाय के रूप में स्थापित की 1828 में। और राजा राम मोहन राय की मृत्यु के साथ ब्रह्म समाज की प्रगति मंद हो गई थी। द्वारकानाथ टैगोर के पुत्र देवेंद्र नाथ टैगोर के नेतृत्व में इसकी नई शुरुआत के लिए प्रयास किया गया 1842 में। अठारह में केशव चंद्र सेन इसमें शामिल हुए। फिर आगे इसका डिवीजन वगैरह होता रहा। धार्मिक योगदान क्या है? ये हिंदू सुधारक के रूप में इनका क्या क्या योगदान था? इन्होंने वेदांत और महानिर्वाण तंत्र से हिंदू शास्त्रों पर एकात्मक प्रतिक्रिया दी। उन्होंने निम्नलिखित स्थापना की, आत्मीय सभा की स्थापना की 1814 में। इसकी स्थापना वेदांत में एकेश्वरवाद के विचार पर दार्शनिक चर्चाओं को घोषित कर, को पोषित करने के लिए की गई थी। साथ ही यह मूर्ति पूजा, जातिवाद, बाल विवाह, अन्य सामाजिक बुराइयों के खिलाफ अभियान चलाने पर भी केंद्रित था। ब्रह्म सभा की स्थापना 1828 में की गई। इसकी स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्र नाथ टैगोर के साथ की गई थी। इन्हें इस <clears throat> इसे ब्रह्म समाज के नाम से भी जाना जाता है। मुस्लिम रक्षक, इन्होंने मतलब इसके बारे में क्या, मुस्लिम धर्म के बारे में इनके क्या विचार थे? इन्होंने तुहफात उल मुवाहिदीन, तुहफात उल मुवाहिदीन यानी एकेश्वरवादियों को एक उपहार, तुहफात मतलब तोहफा मान लीजिए, उल मुवाहिदीन, मुवाहिदीन मतलब एकेश्वरवादी, तो एकेश्वरवादियों को एक तोहफा नाम से एक बुक की रचना की। और मोनोजौतुल आदियाँ, मोनोजौतुल आदियाँ नाम की भी रचना की। ये दोनों दोनों ग्रंथ शास्त्रार्थ संबंधी ग्रंथ थे। तुहफात उल मुवाहिदीन इसकी रचना राजा राम मोहन राय ने की। मोनोजौतुल आदियाँ भी, इसकी भी रचना राजा राम मोहन राय ने की। इन दोनों को याद रखना जरूरी है क्योंकि ये हो सकता है जैसे अभी नया पैटर्न दे दिया है युग मिलाने के लिए तो दे सकता है। तुहफात उल मुवाहिदीन किसी मुस्लिम नेता का नाम दे देगा कि उन्होंने रचना की या किसी राजा का नाम राजा राम मोहन राय ने की है तुहफात उल मुवाहिदीन की रचना। ईसाई धर्म के बारे में इनका क्या योगदान है? उन्होंने ईसाई मिशनरियों के साथ अपने वाद विवाद में पुराने और नए शास्त्रों को संपूर्ण ढांचे का एकात्मक संस्करण दिया है। प्रेस की स्वतंत्रता में इनका क्या योगदान था? उन्होंने अठारह सौ उनतीस और 1830 में प्रेस की स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश शासन के समक्ष याचिका दायर की। उन्होंने निम्नलिखित समाचार पत्रों का भी प्रकाशन किया। Sambad Kaumudi, moon of intelligence, Sambad Kaumudi की इन्होंने प्रकाशित किया 1821 में। यह किसी भारतीय भाषा में साप्ताहिक रूप से प्रकाशित होने वाला प्रथम समाचार पत्र था। बंगाली भाषा में सब प्रकाशित होता था संवाद कौमुदी। संवाद कौमुदी बंगाली भाषा में प्रकाशित होता था और किसी भी तरह की, की भारतीय भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार था संवाद कौमुदी, जो कि 1821 में प्रकाशित किया गया था।
मिरात उल अखबार, मिरर ऑफ न्यूज, यह 1822 में, दोनों एक साल के अंतर में, पहले संवाद कौमुदी फिर मिरात उल अखबार। यह भारत का पहला फारसी समाचार पत्र था। मिरात उल अखबार फारसी भाषा में प्रकाशित किया जाता था और राय इस अखबार के पहले संपादक भी थे, राजा राम मोहन राय। आर्थिक सुधार में इनका क्या योगदान था, ये इम्पोर्टेंट है, इससे भी एमसीक्यू बन सकता है। भारत के आर्थिक शोषण के लिए अंग्रेजों को उत्तरदायी ठहराया, गरीब किसानों के लिए आवाज़ उठाई, मुगल बादशाह के वजीफे में वृद्धि की, इनका ये आर्थिक योगदान था। राजनीतिक सुधार में इन्होंने सार्वजनिक रूप से भारत के लिए स्वतंत्रता की मांग नहीं की थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जनरली तो लोग यही सोचते हैं कि जब इन्होंने इतनी समाज सुधार की बात की तो स्वतंत्रता की भी बात की होगी, लेकिन ये स्वतंत्रता की मांग नहीं की थी इन्होंने सार्वजनिक रूप से, लेकिन फिर भी भारतीयों के नागरिक अधिकारों की लड़ाई लड़ी थी और यूरोपीय लोगों की नस्लीय श्रेष्ठता का विरोध किया था। अगले इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व हैं श्री अरविंदो। ये ईश्वर राजा राम मोहन राय को एक बार इसको फिर रिवाइंड करके देख लीजिएगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। इसको लगभग आप फाइव स्टार रेटिंग दे सकते हैं। श्री अरविंदो इन सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि इनकी जयंती लगभग डेढ़ सौवीं जयंती इनकी मनाई गई है अभी। और इनके बारे में क्या है, अरविंदो बीसवीं सदी के बंगाली कवि, दार्शनिक, आध्यात्मिक नेता और क्रांतिकारी सेनानी थे। जो जो संभव था उस समय पर वो सब कुछ थे श्री अरविंदो। इनका जन्म 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर को था, इसको याद रखना आसान है। उन्होंने अपनी 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर को हुआ। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा दार्जिलिंग के एक कॉन्वेंट स्कूल से प्राप्त की, लंदन के सेंट पॉल स्कूल से और कैम्ब्रिज के किंग्स कॉलेज से भी इन्होंने पढ़ाई की। इन्होंने आईसीएस की परीक्षा, जो अभी सिविल सर्विस की परीक्षा होती है भारत में, UPSC करवाता है, पहले आईसीएस के नाम से होती थी, उसमें इन्होंने एलेवेंथ रैंक हासिल की थी, लेकिन यह प्रोबेशन अवधि अपनी पूर्ण नहीं कर सके थे। भारत की स्वतंत्रता के लिए जन आधारित आंदोलन की मांग करने वाले आरंभिक नेताओं में से एक थे श्री अरविंदो। इनके बारे में क्या थोड़ा और इन्फॉर्मेशन है। अरविंदो पुडुचेरी के कोरमंडल तट पर एक शहर है, औरोविले अरविंदो के नाम पे अवस्थित एक शहर है औरोविले, जो कि पुडुचेरी के में कोरोमंडल तट पर स्थित एक शहर है। यह श्री अरविंदो के दृष्टिकोण और कार्यों से प्रेरणा प्राप्त करता है। उनके आध्यात्मिक सहयोगी द मदर मीरा अल्फासा ने 1968 में इस बस्ती की स्थापना की थी और इसका चार्टर प्रस्तुत किया था। औरोविले श्री अरविंदो के नाम पे बनी हुई बस्ती है। इनका राजनीतिक योगदान क्या था? यह गर्मपंथी आंदोलन के अग्रदूत थे। इनके सहयोग से 1902 में अनुशीलन समिति की स्थापना की गई थी। श्री अरविंदो के सहयोग से 1902 में अनुशीलन समिति की स्थापना की गई थी और ये गर्मपंथी नेता थे। 1908 में अलीपुर षड्यंत्र केस का हिस्सा थे। इसको याद रखना है क्योंकि हो सकता है इसमें ऑप्शन दे दे मेरठ षड्यंत्र, जो भी मेरठ मेरठ षड्यंत्र ऐसा भी ऑप्शन दे सकता है, लेकिन मेरठ षड्यंत्र से इनका लेना देना नहीं था, वे अलीपुर षड्यंत्र केस के हिस्सा थे।
कौन? श्री अरविंदो। 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के दौरान वह नरमपंथियों के खिलाफ बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में गर्मपंथी समूह में शामिल हो गए और सूरत विभाजन के, इसे सूरत विभाजन के नाम से जाना जाता है। 1907 की घटना है यह, बाल गंगाधर तिलक के साथ हो लिए। सूरत अधिवेशन में ही कांग्रेस का दो भागों में विभाजन हो गया। आध्यात्मिक योगदान, उन्होंने आर्य नामक एक दार्शनिक मासिक पत्रिका शुरुआत की। आर्य नामक पत्रिका किन्होंने शुरुआत की? श्री अरविंदो ने। आर्य नामक मासिक, ये एक मासिक पत्रिका थी। इस इस पत्रिका की प्रेरणा से 1926 में मीरा अल्फासा के सहयोग से श्री अरविंदो आश्रम की स्थापना की गई। श्री अरविंदो, मीरा अल्फासा ने श्री अर, औरोविले अर्थात भोर का शहर, औरोविले का मतलब होता है भोर का शहर, इसकी स्थापना की। यह एक शांतिपूर्ण, प्रगतिशील, सामंजस्यपूर्ण अस्तित्व के लिए निर्मित एक सार्वभौमिक शहर था। उन्होंने इंटीग्रल योग की अवधारणा विकसित की। इसके तहत उनका मानना था कि मनुष्य सच्चा आत्मज्ञान प्राप्त कर सकता है। साहित्यिक योगदान क्या था? इन्होंने अठारह सौ तिरानवे से चौरानवे में इंदु प्रकाश में उनके द्वारा लिखे गए लेख न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड, ये इंपॉर्टेंट है, न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड शीर्षक से प्रकाशित किया। ये उनकी रचनाओं रचनाओं का एक संग्रह है, न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड। इसमें उन्होंने कांग्रेस की अति उदारवादी नीति की आलोचना की थी। उन्होंने वंदे मातरम, जो कि अंग्रेजी में समाचार पत्र था, कर्मयोगिनी, ये भी अंग्रेजी में था, और धर्मा बंगाली बंगाली भाषा में समाचार पत्र की शुरुआत की। वंदे मातरम, कर्मयोगिनी और धर्मा, ये तीनों समाचार पत्रों की शुरुआत श्री अरविंदो ने की। इनमें भाषा भी याद रखिएगा, वंदे मातरम अंग्रेजी में है, कर्मयोगिनी अंग्रेजी में है और धर्मा बंगाली में है। क्रांतिकारियों को क्रांतिकारियों को प्रेरित करने के लिए उन्होंने युगांतर पत्रिका भी, ये तो जनरली सभी लोग जानते हैं, युगांतर पत्रिका में उन्होंने अपने लेख प्रकाशित किए, लेकिन ये वंदे मातरम, कर्मयोगिनी और धर्मा, इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अनुशीलन समिति द्वारा प्रकाशित एक पुस्तिका भवानी मंदिर में भी उनके लेख प्रकाशित होते थे। उन्होंने रामायण, महाभारत, उपनिषदों से लेकर सभी का इनका अध्ययन किया। उनकी अन्य कृतियां हैं essays on Gita, collected collected poems and plays, the synthesis of yoga, the human cycle, the ideal of human unity, Savitri a legend and a symbol, ये सारी उनकी और अन्य साहित्यिक कृतियां हैं। जातिगत भेदभाव पर उनका तर्क था कि जाति जाति आधारित भेदभाव बाहरी है, इसने साम, इससे सामाजिक पतन को बढ़ावा दिया है। श्री अरविंदो श्री रामानुजाचार्य की शिक्षा से प्रभावित थे। रामानुजाचार्य भी न्यूज में थे, श्री अरविंदो भी न्यूज में थे। हो सकता है इनसे संबंध में कोई एक क्वेश्चन बन जाए। श्री अरविंदो रामानुजाचार्य की शिक्षा से प्रभावित थे, जिन्होंने हिंदू धर्म में बहिष्कृत लोगों को शामिल करने के पक्ष में तर्क दिया था। वे स्वामी विवेकानंद तथा स्वामी विवेकानंद के नव वेदांतिक दर्शन से भी प्रेरित थे, जिन्होंने सभी जीवित प्राणियों की मौलिक एकता के पक्ष में तर्क दिया था। वे सनातन धर्म में दृढ़ विश्वास रखते थे, ईश्वर के समक्ष सभी की समानता पर बल देते थे। छत्रपति शाहू जी महाराज अगले हमारे पर्सनालिटी हैं छत्रपति शाहू जी महाराज। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इनकी अभी सौवीं पुण्यतिथि मनाई गई है, जो कि 6 मई 1922 को मनाई गई थी। शाहू महाराज के बारे में जान लेते हैं। शाहू जी महाराज का जन्म जून 1874 में कोल्हापुर जिले में हुआ था। वह छत्रपति शिवाजी महाराज के वंशज थे। मूल रूप से यशवंतराव घाटगे नाम था उनका। उनका लालन पोषण भोसले वंश में हुआ। वे वर्ष अठारह सौ चौरानवे में कोल्हापुर के शासक बन गए थे। शाहू जी महाराज के जीवन से संबंधित मुख्य घटनाएं, वेदोक्त विवाद। वेदोक्त मतलब होता है, वेदोक्त वस्तुतः वैदिक धार्मिक संस्कारों को संदर्भित करता है, मतलब वेदों की उक्ति। इसे समकालीन सभी द्विज जातियों, द्विज जातियां मतलब ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के एक अधिकार के रूप में संज्ञा दी गई है वेदोक्त को। हालांकि यह पुराणोक्त यानी कि पुराणों में जो संस्कार वर्णित है उनसे अलग है, जिनका मुख्यतः सभी शूद्र जातियों द्वारा भी अनुपालन किया जाता था। 1899 में शाहू महाराज ने वेदोक्त पर अपना दावा पेश किया, लेकिन शाही पुरोहित ने इसका अनुपालन करने के लिए मतलब इसका मना कर दिया। उनके विचार से शाहू महाराज एक शूद्र थे। पता नहीं किस तर्क से बोलते हैं, लेकिन कुछ भी कह सकते हैं लोग। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के साथ इनका संबंध बढ़िया था। इन्होंने अंबेडकर को अपना अध्ययन पूरा करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की। किसने? शाहू जी महाराज ने। 1920 में दोनों ने मिलकर अस्पृश्यों के कल्याण के लिए एक सम्मेलन का भी आयोजन किया था। एक सम्मेलन में शाहू जी महाराज ने डॉक्टर अंबेडकर को भारत में दलित दमितों वर्गों के एक सच्चे नेता के रूप में उपाधि प्रदान की थी। भारत में दमित वर्गों के सच्चे नेता की उपाधि किसने दी? शाहू जी महाराज ने। इसके अतिरिक्त उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर के समाचार पत्र मूक नायक को भी वित्त पोषित किया। अंबेडकर जी का समाचार पत्र का नाम क्या था? मूक नायक। इसको वित्त पोषित किसने किया? शाहू जी महाराज ने। आधुनिक भारत के निर्माण में उनका प्रमुख योगदान क्या था? शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने सामाजिक रूप से पृथक समूहों के लिए मिस क्लार्क बोर्डिंग स्कूल की स्थापना की। सभी के लिए अनिवार्य मुफ्त प्राथमिक शिक्षा की भी शुरुआत की। उन्होंने अपने राज्य में, शाहू जी महाराज ने अपने राज्य में सभी के लिए मुफ्त प्राथमिक शिक्षा की शुरुआत की थी, जो कि अभी भारत सरकार सब पढ़ें सब बढ़ें अभियान के तहत, स्कूल चलें अभियान के तहत चालू करती है। ये शाहू जी महाराज ने पहले ही कर दिया था। इसके अतिरिक्त वैदिक स्कूलों की भी उन्होंने स्थापना की थी। समाज सुधार में इन्होंने कोल्हापुर में विधवा पुनर्विवाह को वैध बना दिया था। साथ ही 1919 में उन्होंने अंतर्जातीय और अंतर्धार्मिक विवाह को वैध घोषित कर दिया, जिन्होंने महिलाओं के खिलाफ क्रूरता को रोकने के लिए कानून और अस्पृश्यता के पालन के खिलाफ घोषणा पत्र पारित किया था। उन्होंने के जितने भी अभी मौलिक अधिकार हैं वो सब इन्होंने अपने राज्य में पहले ही लोगों को दे रखे थे।
साहू जी महाराज ज्योतिबा फुले के कार्यों से प्रभावित थे। इन्होंने सत्य शोधक समाज को संरक्षण प्रदान किया और कालांतर में वे आर्य समाज से भी जुड़ गए थे। राज्य की सेवाओं में 50 परसेंट पद पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षित किए गए साहू जी महाराज ने। जितना भी मूल अधिकार है ये सब दे चुके थे। अगर आपको नया याद हो, अगर कुछ भी इनके बारे में ऑप्शन दे कि इन्होंने जो अभी मूल अधिकारों से मैच खाते हों, क्लिक कर दीजिएगा कि हाँ वो सही है। यह उस पहल की शुरुआत थी जिसे आरक्षण या सकारात्मक कार्रवाई कहा जाता था। आरक्षण या सकारात्मक कार्रवाई की शुरुआत सरकारी रूप में कौन किया है? साहू जी महाराज। राजनीतिक सुधार, इन्होंने 1916 में निपानी में एक डेक्कन रैयत एसोसिएशन की भी स्थापना की थी। एसोसिएशन द्वारा गैर ब्राह्मणों के लिए राजनीतिक अधिकारों को सुरक्षित बनाए रखने पर जोर दिया गया था। साथ ही राजनीति में उनकी समान भागीदारी को भी आमंत्रित किया गया था। आर्थिक सुधार में उन्होंने बुनाई मिल, समर्पित बाजार स्थान, किसानों के लिए सहकारी समितियों की स्थापना आदि जैसी परियोजनाओं की शुरुआत की थी। जितना भी हो सकता था इन्होंने सब कुछ किया था। कृषि मंडी वगैरह की भी, कृषि किंग एडवर्ड कृषि संस्थान की भी इन्होंने स्थापना की थी। राधा नगरी बांध के निर्माण कार्य को शुरू किया था जो कि 1935 में पूरा हुआ था। स्वतंत्रता संग्राम में बाल गंगाधर तिलक के सुझाव पर उन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम देने वाले शिवाजी क्लब को भी धन और हथियारों के रूप में मदद की थी। बाल गंगाधर तिलक से भी इनके अच्छे संबंध थे। शिवाजी क्लब क्रांतिकारियों से संबंधित है जो कि क्रांतिकारियों को प्रशिक्षण देने का काम करता था शिवाजी क्लब। इनको धन और हथियारों के रूप में मदद किसने की? शंभूजी, सॉरी, सम, इनका साहू जी महाराज, साहू जी महाराज ने इनको मदद की थी। किनको? शिवाजी क्लब को। एक ही इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट क्या बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अल्लूरी सीताराम राजू, क्योंकि इनके ऊपर एक मूवी भी बन चुकी है। आपने अगर ध्यान से देखा होगा मूवी को, आर आर आर, ये लगभग अल्लूरी सीताराम राजू जी के ऊपर ही बनी है और इसको ऑस्कर भी मिल चुका है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसको तो डबल स्टार रेटिंग भी दे सकते हैं, फाइव डबल स्टार। हाल ही में प्रधानमंत्री ने आंध्र प्रदेश के भीमावरम में महान स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती के अवसर पर एक वर्ष तक चलने वाले जयंती समारोह का शुभारंभ किया है। इनके बारे में जान लेते हैं। अल्लूरी सीताराम राजू, इनका जन्म मद्रास प्रेसिडेंसी के पश्चिमी गोदावरी जिले के मोगल्लू गांव में हुआ है। मद्रास प्रेसिडेंसी में हुआ था, पश्चिमी गोदावरी जिले के मोगल्लू गांव में, किनका? अल्लूरी सीताराम राजू जी का। ऐसा माना जाता है कि वह एक चमत्कारिक पुरुष हैं और उनके पास कुछ चमत्कारिक शक्तियां हैं। इन्हें मन्यम बीरडू, मन्यम बीरडू का मतलब होता है जंगलों का राजा, मन्यम बीरडू के नाम से भी जाना जाता था, जंगलों के राजा के नाम से। इन्होंने रंपा विद्रोह के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
अल्लूरी सीताराम राजू, अल्लूरी सीताराम राजू। क्रांतिकारी क्रांतिकारी योगदान क्या था? वह कलकत्ता सीक्रेट सोसाइटी के सदस्य थे। इसको याद रखना है क्योंकि कलकत्ता बंगाल में पड़ता है और ये आंध्र प्रदेश से हैं, तो इसमें कन्फ्यूजन भी क्रिएट हो सकता है। अल्लूरी सीताराम राजू कलकत्ता सीक्रेट सोसाइटी के सदस्य थे। इन्होंने चटगांव में क्रांतिकारियों की एक बैठक में हिस्सा भी लिया था। इन्हों इन्होंने पहाड़ी क्षेत्रों रंपा और गुडेम में असहयोग आंदोलन के प्रसार में भी भूमिका निभाई थी। ये भी एक इम्पोर्टेंट टर्म है क्योंकि असहयोग आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट एक घटना है और उसमें एक इम्पोर्टेंट व्यक्तित्व का योगदान है। कौन है? अल्लूरी सीताराम राजू, जिन्होंने साउथ के क्षेत्र में रंपा और गुडेम क्षेत्र में जो पहाड़ी क्षेत्र हैं आंध्र प्रदेश के, उधर असहयोग आंदोलन के प्रभाव प्रसार के में भूमिका निभाई थी। ये एक शानदार रणनीतिज्ञ थे जिन्हें वहाँ की भौगोलिक स्थिति की भली बात जानकारी थी। अंग्रेजों के साथ ये गोरिल्ला युद्ध में शामिल थे। अब देख लेते हैं रंपा विद्रोह के बारे में। रंपा विद्रोह अगस्त दो हज़ार सॉरी अगस्त 1922 से मई 1924 तक चला था रंपा विद्रोह। अब इसको भी, रंपा विद्रोह भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी 100 साल तो हो ही गए हैं, 101 साल हो चुके हैं। रंपा विद्रोह अगस्त 1922 से मई उन्नीस मई 1924 तक चला था, इसको भी इम्पोर्टेंट है ये। रंपा विद्रोह को मन्यम विद्रोह भी कहा जाता है। यह एक आदिवासी विद्रोह था। विद्रोह के क्यों किया गया विद्रोह, इसके कारक क्या हैं? मुत्तदार, मुत्तदार मतलब इस मुत्तदार मतलब जमींदार टाइप के थे जो यहाँ के वास्तविक शासक थे मुत्तदार। उन्हें जबरदस्ती औपनिवेशिक ढांचे के अधीन लाकर उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति को चुनौती दी गई थी। मुत्तदार को उनको जबरदस्ती औपनिवेशिक ढांचे के अंतर्गत लाया गया था, जो कि वहाँ के लोकल जमींदार होते थे। ये भी एक रीजन था रंपा विद्रोह का। नए औपनिवेशिक शासन के तहत पोड्डू खेती, पोड्डू खेती स्थानांतरित खेती, जो आंध्र प्रदेश में स्थानांतरित खेती को पोड्डू खेती कहते हैं, इसको अवैध घोषित कर दिया गया था। औपनिवेशिक शासक ने स्थानीय लोगों को लघु वनोपज एकत्र करने के अधिकार को भी छीन लिया गया था। लघु वनोपज जैसे जो भी छोटे ईंधन के लिए लकड़ी वगैरह और जो भी फल वगैरह जो भी एकत्र करते हैं जंगल के लोग, उनको एकत्र करने से भी अधिकार छीन लिया गया था। आदिवासियों को जबरन जबरन व्यक्ति मतलब अवैतनिक श्रम बेगार करवाया जाता था आदिवासियों से। ये सभी कारण सामूहिक रूप से उत्तरदायी थे रंपा विद्रोह को जन्म देने के लिए। अल्लूरी सीताराम राजू ने लोगों को जागरूक करते हुए कहा कि वे ही वनोपज के एकमात्र स्वामी हैं। इस आधार पर उन्हें दमनकारी मद्रास वन अधिनियम 1882 के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया था। आंदोलन का घटनाक्रम। अल्लूरी सीताराम राजू का मानना था कि आधुनिक हथियारों से लैस ब्रिटिश सेना पारंपरिक हथियारों से आप नहीं लड़ सकते हैं। और ब्रिटिश सेना आधुनिक हथियारों से लैस है, इसके लिए उन्होंने पुलिस स्थानों को लूटना शुरू कर दिया था। पहला हमला विशाखापट्टनम एजेंसी क्षेत्र के चिंतापल्ली पुलिस स्टेशन पर किया गया था।
अल्लूरी अपने द्वारा लिखे गए एक पत्र, मतलब इनका स्टाइल फिल्मी था, ये जहाँ पर भी हमला करते थे एक पत्र पीछे छोड़ देते थे और इसकी जानकारी पहले भी दे देते थे कि हम इस तारीख को इस, इस टाइम पे वहाँ पे हमला करेंगे। ब्रिटिश सेना द्वारा अथक प्रयास करने के बाद 7 मई 1924 को उन्हें पकड़ लिया गया और उनकी हत्या कर दी गई। एक इम्पॉर्टेंट है यहाँ पे कोमाराम भीम, ये एक व्यक्तित्व है कोमाराम भीम। ये क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जल जंगल और जमीन का नारा इन्होंने ही दिया था। कोमाराम भीम ने जल जंगल और जमीन का नारा दिया था, ये याद रखिएगा, ये है, हमेशा न्यूज में रहता है। कोमाराम या कोमुरम, ये इन्होंने जल जंगल और जमीन का नारा दिया था। वह अल्लूरी सीताराम राजू और बिरसा मुंडा से प्रेरित थे और एक गोंड गोंड आदिवासी नेता थे। कोमाराम भीम, जल जंगल जमीन। अन्य प्रमुख व्यक्तित्व जो न्यूज में थे, आचार्य चरक। आचार्य चरक न्यूज में थे, इनके बारे में देख लेते हैं। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने चिकित्सा शिक्षा की शुरुआत करने वाले छात्रों हेतु संशोधित महारा महर्षि चरक शपथ की सिफारिश की है। मतलब महर्षि चरक की शपथ लेंगे जो भी आधुनिक चिकित्सा की जो भी स्टूडेंट शिक्षा लेंगे, मेडिकल शिक्षा लेंगे, वो महर्षि चरक की शपथ लेंगे, ऐसी सिफारिश राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने की है। आचार्य चरक का जन्म कहाँ पे हुआ था? कश्मीर में हुआ था। ये एक याद रखने योग्य बात है, आचार्य चरक का जन्म कश्मीर में हुआ था। इन्हें प्राणाचार्य चरक के नाम से भी जाना जाता था। ये भारतीय चिकित्सा के जनक के रूप में जाने जाते हैं। वह एक आयुर्वेदिक चिकित्सक थे तथा राजा कनिष्क के दरबारी चिकित्सक माने जाते थे। आचार्य चणक, चणक नहीं सॉरी, आचार्य चरक यह राजा कनिष्क के दरबारी चिकित्सक माने जाते थे। कनिष्क के दरबार में और कौन कौन से दरबारी थे? वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन, पार्श्व। वसुघोष, अश्वघोष, वसुघो, वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन और पार्श्व, ये अन्य दरबारी का भी दरबारी थे और साथ में ही आचार्य चरक भी इनके दरबारी चिकित्सक थे। इन्होंने चरक संहिता की रचना की, जो आयुर्वेद पर एक संस्कृत ग्रंथ है। यह यह मनुष्य के बुनियादी शरीर, क्रियात्मक और संरचनात्मक विवरण, त्रिदोष, वात, पित्त एवं कफ आदि विषयों से संबंधित है। चरक संहिता किसको समर्पित है? महर्षि भरद्वाज को समर्पित है। क्यों समर्पित है? क्योंकि यह कई बीमारियों के उपचार के लिए महर्षि भरद्वाज के छंदों के साथ अथर्ववेद से संबंधित है। मतलब अथर्ववेद के कई छंद हैं जो महर्षि भरद्वाज द्वारा लिखे गए हैं और उनसे ही प्रेरणा लेके आचार्य चरक ने चरक संहिता बनाई है, इसलिए उन्होंने महर्षि भरद्वाज को समर्पित किया है चरक संहिता। आयुर्वेद पर अग्निवेश संहिता महर्षि अग्निवेश द्वारा रचित का भी उल्लेख चरक संहिता में किया गया है।
अगले हैं देव सहायम पिल्लई। देव सहायम पिल्लई, इनके बारे में देख लेते हैं। देव सहायम पिल्लई ये कौन है? ये मतलब पहले ऐसे व्यक्ति हैं जो मतलब एक चर्च के गैर नियुक्त सदस्य हैं। ये वेटिकन रोमन कैथोलिक चर्च द्वारा संत की उपाधि इनको प्रदान की गई है। वह संत की उपाधि प्राप्त करने वाले भारत के पहले आदमी हैं। कौन? देव सहाय पिल्लई। देव सहायम पिल्लई ये भारत के पहले आदमी थे जिन्हों जिन्हें संत की उपाधि प्रदान की गई थी। संत गलत लिखा है, सेंट की उपाधि, S A I N T, इन लोग सेंट कहते हैं, संत नहीं। संत की उपाधि थोड़ी कुछ होती है, संत तो बना जाता है। देव सहायम का जन्म 23 अप्रैल 1712 को कन्याकुमारी जिले में हुआ था। उन्होंने त्रावणकोर के राजा मार्तंड वर्मा के दरबार में अपनी सेवाएं दी थी। ईसाई धर्म को अपनाने के बाद पिल्लई ने लाजारुस नाम रख लिया था। इनका अर्थ है ईश्वर ही मेरी सहायता है, और वह ईसाई धर्म का पालन मतलब ईसाई धर्म ग्रहण कर लिए थे 1745 में। छत्रपति संभाजी महाराज के बारे में देख लेते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने औरंगाबाद और उस्मानाबाद शहरों के नाम बदलकर छत्रपति संभाजी नगर और धाराशिव करने की मंजूरी दे दी है। औरंगाबाद को मूल रूप से खड़की कहा जाता था। औरंगाबाद का पुराना नाम क्या है? खड़की। औरंगाबाद का पुराना नाम है खड़की। इसे 1610 में मलिक अंबर ने बसाया था। औरंगाबाद को किसने बसाया? मलिक अंबर ने। औरंगजेब ने नहीं बसाया था। औरंगजेब ने इसको राजधानी बनाया था, मुख्यालय बनाया था। अब बसाया किसने था? मलिक अंबर ने। औरंगाबाद को मलिक अंबर ने बसाया था। मूल रूप से इसको खड़की कहा जाता था। दक्कन पर औरंगजेब के शासन के दौरान यह उसका मुख्यालय बन गया। इस कारण इसका नाम बदलकर औरंगाबाद कर दिया गया। खड़की था पहले नाम, बदलकर औरंगाबाद कर दिया गया। संभाजी संभाजी छत्रपति शिवाजी महाराज के सबसे बड़े पुत्र थे। अपने पिता की मृत्यु के बाद वे मराठा साम्राज्य के दूसरे शासक बने। मराठा साम्राज्य के दूसरे शासक संभाजी महाराज। संभाजी को अपने लोगों और धर्म की रक्षा हेतु जीवन का बलिदान देने हेतु याद किया जाता है। संभाजी महाराज द्वारा लिखी गई पुस्तकें संस्कृत में लिखा इन्होंने बुधभूषण राजनीति और नायिका भेद नखशिख और सात शतक। ये याद रखिएगा, नायिका भेद नखशिख और सात शतक संभाजी महाराज द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं। इन्होंने इन पुस्तकों की रचना ब्रज भाषा में की। नायिका भेद नखशिख और सात शतक ये ब्रज भाषा में लिखी गई और संस्कृत में इन्होंने एक पुस्तक लिखी बुधभूषण राजनीति। दारा शिकोह ये काफ़ी मतलब न्यूज में तो रहता है, न्यूज डिबेट का तो पार्ट रहते ही हैं। दारा शिकोह हाल ही में उपराष्ट्रपति ने दारा शिकोह द्वारा लिखी गई पुस्तक मजम उल बहरैन, मजम उल बहरैन पुस्तक किसने लिखी? दारा शिकोह ने। इसके अरबी संस्करण का इन्होंने विमोचन किया। किन्होंने? उपराष्ट्रपति ने। मजम उल बहरैन का अर्थ क्या है? दो महासागरों का संगम। दो महासागर कौन है? एक हिंदू धर्म का वेदांत दर्शन और इस्लाम का सूफीवाद। इनको दो महासागर का दर्शन मानते थे दारा शिकोह। मजम उल बहरैन।
दारा शिकोह मुगल सम, मुगल सम्राट से शाहजहाँ का ज्येष्ठ पुत्र था। मुगल सम्राट शाहजहाँ का ज्येष्ठ पुत्र था कौन? दारा शिकोह, और वह औरंगजेब से हार गया था और मारा गया था। उसे एक उदार मुस्लिम के रूप में वर्णित किया गया। उसने फारसी भगवत गीता के साथ बावन उपनिषदों का भी अनुवाद किया था। दारा शिकोह अन्य इनकी अन्य प्रसिद्ध रचनाएं कौन हैं? सफीनाथ अल औलिया, सकीनात अल औलिया, ये इतनी सारी याद रख नहीं पाएंगे, इनको टाइम क्यों लगाना। दादा भाई नौरोजी, ये एक इम्पोर्टेंट व्यक्तित्व हो जाते हैं। ये ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने चुने जाने वाले पहले भारत भारतीय मूल के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुना गया था अठारह सौ बानवे में। 2022 में ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में उनके चुने जाने की 130वीं वर्षगांठ मनाई गई थी। इनकी प्रमुख उपलब्धियां, धन निकासी का सिद्धांत, ये सर्वविदित है। इन्होंने बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में इसके सक्रिय सदस्य बने। यह पश्चिमी भारत में राजनीतिक मुद्दों पर विचार करने वाला पहला संघ था बॉम्बे एसोसिएशन। पश्चिम भारत में राजनीतिक मुद्दों पर विचार करने वाला पहला संघ बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में ये इनकी सदस्यता ग्रहण किए थे। ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की इन्होंने स्थापना की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापकों में से एक थे। रास्ता गोफ्तार पत्रिका के संपादक थे। रास्ता गोफ्तार पत्रिका, कोई पत्रिका का नाम आए एग्जाम में, अगर वो आपको ऐसा लगे पारसी शब्द से रिलेटेड है तो कौन थे वो? दादा भाई नौरोजी, उसके संस्थापक और संपादक रास्ता गोफ्तार पत्रिका। प्रमुख कृतियां पावर्टी ऑफ इंडिया और poverty and un British rule in India, ये दोनों बुक इनकी फेमस हैं दादा भाई नौरोजी। ऊदा देवी, ऊदा देवी ये न्यूज़ में क्यों है? सोलह नंबर को उत्तर प्रदेश के कई स्थलों पर ऊदा देवी की शहादत की स्मृति को इसमें कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। इनका Uda Devi British East India Company के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल हुई थी। वह एक दलित स्वतंत्रता सेनानी थी। अवध की बेगम हजरत महल के शाही अंगरक्षक दल का हिस्सा थी ऊदा देवी। यह लखनऊ में हुए युद्ध में अपने सहायक संघर्ष के लिए फेमस हैं। पिंगली वेंकैया, इन्होंने जो आधुनिक तिरंगा है इसके डिजाइन का श्रेय इनको दिया जाता है। भारत राष्ट्र ने भारत के राष्ट्रीय ध्वज के शिल्पकार पिंगली वेंकैया को श्रद्धांजलि अर्पित की है। इनका जन्म आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में हुआ था। वह एक गांधीवादी थे। पिंगली वेंकैया एक गांधीवादी नेता थे। वह स्वतंत्र भारत की भावना का पर्याय बन गए थे। 1921 में राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक के लिए एक नया ध्वज तैयार किया गया। 1921 में पहली बार एक नया ध्वज तैयार किया गया राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक के लिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसे वर्ष 1931 में आधिकारिक तौर पर अपनाया था। 1921 में ये ध्वज तैयार किया गया आधिकारिक तौर पर 1931 में, 10 साल बाद इसको अपनाया गया था। इसने उस सांचे के रूप में कार्य किया जिसे वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज विकसित हो, मतलब पहले इसका रूप जो अभी वर्तमान स्वरूप है उसके जैसा नहीं था। अभी जो है उसमें 24 तीलियों का उपयोग किया गया है बीच में, लेकिन पहले चरखे का यूज था।
ब्रज, ब्रजवासी बीबी, ब्रजवासी लाल, बीबी लाल, इनका भी निधन हुआ बीबी लाल का। ये कौन है? पुरातत्वविद हैं, प्रसिद्ध पुरातत्वविद हैं, विद थे। प्रमुख उपलब्धियां, इन्होंने हड़प्पा सभ्यता और महाभारत काल से जुड़े स्थलों पर बड़े पैमाने पर कार्य किया था। इन्होंने सिंधु गंगा मैदान और ऊपरी यमुना गंगा दोआब में अनेक चित्रित धूसर मृदभांड स्थलों की खोज की थी। बीबी लाल, इन्होंने 1968 से वर्ष 1972 तक एएसआई के महानिदेशक के रूप में कार्य किया। इसके अलावा उन्होंने यूनेस्को समिति में भी कार्य किया है। अयोध्या 1970 के दशक में अयोध्या स्थल पर खुदाई के दौरान राम के दौरान मंदिर जैसे स्तंभों की खोज की थी, जहां वर्तमान में राम मंदिर बनाया जा रहा है। वर्ष 2000 में इन्हें पद्म भूषण और 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इनकी प्रसिद्ध पुस्तकें the Saraswati flow on, the continuity of Indian culture, ये याद रखिएगा बीबी लाल की बुक है the Saraswati flow on, the continuity of Indian culture. Rama his historicity इनकी बुक है। Mandir and Setu evidence of literature ये इनकी बुक है। और आर्कियोलॉजी एंड अदर साइंसेज, ये इनकी चार बुक हैं, इनको याद रखिएगा। यहाँ पे हमारा फोर्थ टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब हम चलते हैं फिफ्थ टॉपिक की ओर। फिफ्थ यूनिट है बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित। प्री में शायद ही ऐसा कोई ईयर जाता हो जिसमें इन दोनों से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन आए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए देख लेते हैं हम बौद्ध धर्म के बारे में। संस्थापक गौतम बुद्ध, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ। जन्म पाँच ईसा पूर्व शाक्य क्षत्रिय कुल में हुआ। उनतीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृहस्थ जीवन को त्याग दिया और एक पीपल के वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। बुद्ध से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण स्थल, लुम्बिनी इनका जन्म स्थान है, बोध गया जहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति हुई, सारनाथ जहाँ इन्होंने प्रथम उपदेश दिया, और कुशीनगर या कुशीनारा जहाँ पे इनकी मृत्यु हुई, जहाँ ये स्वर्गवासी हुए। लुम्बिनी, बोध गया, सारनाथ और कुशीनगर। इनके सिद्धांत, बौद्ध धर्म के सिद्धांत देख लेते हैं। बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का केंद्र चार आर्य सत्य हैं। बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का केंद्र चार आर्य सत्य हैं। इन्होंने अष्टांगिक मार्ग या आठ मार्ग बतलाए हैं। इन्हें मध्य मार्ग भी कहा जाता है। इन्हें मानव के दुखों के उन्मूलन के लिए महात्मा बुद्ध ने प्रतिपादित किया था। अष्टांगिक मार्ग महात्मा बुद्ध ने प्रतिपादित किया था। बौद्ध धर्म के अनुयायी ईश्वर में विश्वास नहीं रखते, इसकी बजाय वे ईश्वर से स्वतंत्र नैतिक प्रगति पर ध्यान केंद्रित करते हैं। ये इंपॉर्टेंट है। बौद्ध धर्म के लोग ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं। अब इनके महत्वपूर्ण बौद्ध संप्रदाय, हीन एक सबसे पहले ये दो पार्ट में डिवाइड हुआ, हीनयान और महायान। हीनयान कौन है? हीन का मतलब होता है निम्न वाहन, हीन यान का मतलब होता है वाहन, हीन का मतलब निम्न, निम्न वाहन इसका शाब्दिक अर्थ है। यह एक रूढ़िवादी संप्रदाय है, यह मूर्ति पूजक नहीं है। पाली भाषा का प्रयोग ये लोग करते हैं। हीनयान लोग मूर्ति पूजक नहीं है, ये पाली भाषा का प्रयोग करते हैं और ये रूढ़िवादी संप्रदाय हैं।
इन इन दोनों में अंतर कैसे करेंगे? महायान को पढ़ के आप हीनयान को भी समझ जाएंगे। महायान क्या है? महा मतलब महान, यान मतलब वाहन, मतलब किसी भी किसी को बहुत महान बताना, महान बताएंगे आप तो उसकी आप मूर्ति बना के उसकी पूजा भी करेंगे। तो महायान संप्रदाय के लोग मूर्ति पूजा करते हैं, महान बताते हैं उसकी पूजा भी करते हैं। और यह बुद्ध और बोधिसत्व के ईश्वरत्व में विश्वास करता है, उनको ईश्वर, बुद्ध को ईश्वर के रूप में उनकी पूजा करते हैं। यह अधिक उदार संप्रदाय है, यह रूढ़िवादी नहीं है, यह उदार संप्रदाय है। और इसमें संस्कृत भाषा का प्रयोग किया जाता है। महायान में संस्कृत जो कि महान बताते हैं वो संस्कृत का यूज करते हैं, जो हीन अपने को बताते हैं वह पाली भाषा, पाली जन भाषा मानी जाती है। अब आगे चल के हीनयान थेरवाद में थेरवाद में डिवाइड हो गया, मतलब एक उप संप्रदाय बन गया। हीनयान से निकला हुआ एक उप संप्रदाय है थेरवाद, और महायान से निकला हुआ है वज्रयान, जो जिसको तांत्रिक बौद्ध भी कहते हैं। थेरवाद के बारे में देख लेते हैं। यह हीनयान का एक उप संप्रदाय है। थेरवाद हीनयान का एक उप संप्रदाय है। क्लेश का अंत और निर्वाण की प्राप्ति इसका मुख्य लक्ष्य है। हीनयान का मुख्य लक्ष्य है क्लेश का अंत और निर्वाण की प्राप्ति। और विभाजवाद यानी कि विश्लेषण का ज्ञान में विश्वास करता है, किसी भी चीज़ के विश्लेषण करने में विश्वास करता है, ऐसे ही नहीं मान लेता, कोई भी कुछ कह दो तो ऐसे नहीं मान लेता बिना उस पर विचार विमर्श किए। इनमें पाली भाषा का प्रयोग किया जाता है। पहले कौन सी भाषा का यूज किया जाता था? हीनयान के द्वारा पाली भाषा का ही प्रयोग किया जाता था, और थेरवाद द्वारा भी पाली भाषा का ही प्रयोग किया जाता था। वज्रयान या तांत्रिक बौद्ध यह महायान का एक उप संप्रदाय है। वज्रयान महायान का उप संप्रदाय है। बौद्ध दर्शनों के साथ ब्राह्मणवादी अनुष्ठानों में यह संयोजन को ब्राह्मणवादी अनुष्ठानों का भी उपयोग करते थे। इनके मुख्य आराध्य कौन है? तारा देवी। जो वज्रयान है इनका मुख्य आराध्य कौन है? तारा देवी। ये शास्त्रीय तिब्बती भाषा का प्रयोग किया जाता है, इसमें तिब्बती भाषा का प्रयोग किया जाता है। और वज्रयान मुख्य रूप से तिब्बत क्षेत्र में ही इसका फॉलो किया जाता है वज्रयान बौद्ध धर्म को। अब ये इंपॉर्टेंट है बौद्ध संगीतियाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत अच्छा चार्ट दिया गया है। ये पहली संगीति, दूसरी, तीसरी और चौथी संगीति। इस पहली संगीति, पहली बौद्ध संगीति कहाँ पे हुई? राजगृह में हुई। उस समय पर राजा कौन थे? अजातशत्रु के संरक्षण में हुई। राजगृह अजातशत्रु। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप अध्यक्ष थे। राजा के नाम बना याद रखने के लिए इसकी क्या ट्रिक है? ए के ए के, ए के ए के, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, फिर कनिष्क। अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, ये ए के ए के इसकी एक ट्रिक है कि आप बौद्ध संगीतियों को याद कैसे रखेंगे। पहला कौन है? अजातशत्रु। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। इसमें पहली बौद्ध संगीति में काम क्या किया गया? इसमें विनय पिटक और सुत्त पिटक को संकलित किया गया। विनय पिटक और सुत्त पिटक को पहली बौद्ध संगीत में संकलित किया गया। द्वितीय बौद्ध संगीत द्वितीय जो बौद्ध संगीति है उसका आयोजन कब हुआ? ये वैशाली में इसका आयोजन हुआ। राजा कौन थे? कालाशोक। अध्यक्ष कौन थे? सबकामी। अध्यक्ष का भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि UPSC बौद्ध धर्म को लेकर बहुत ज़्यादा डीप में जा रहा है। कालाशोक संरक्षण थे, अध्यक्ष थे सबकामी। इस इस संगीत में क्या हुआ था? द्वितीय बौद्ध संगीत में क्या हुआ था? मठी अनुशासन को लेकर बौद्ध धर्म में पहला विभाजन हुआ और बौद्ध धर्म महासंघिका और स्था, स्थाविरवाद में विभाजित हो गए। द्वितीय बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म में पहली बार विभाजन हुआ महासंघिका और स्थाविरवाद के रूप में। तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में आयोजित हुई, जिसमें राजा कौन थे? अशोक। सम्राट अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में बौद्ध संगीति आयोजित हुई, तीसरी बौद्ध संगीति। और अध्यक्ष कौन थे संगीति के? मोगालीपुत्र तिस्स। मोगालीपुत्र तिस्स इसके अध्यक्ष थे। और तृतीय बौद्ध संगीति में अभिधम्म पिटक का संहिताबद्ध किया गया। अभिधम्म पिटक का संहिताबद्ध तीसरी बौद्ध संगीति में किया गया। चतुर्थ बौद्ध संगीति कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में और वसुमित्र इनके एक दर, इनके दरबारी भी थे कनिष्क के, और ये बौद्ध संगीति के अध्यक्ष भी थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति के अध्यक्ष वसु वसुमित्र थे। इन्होंने बौद्ध धर्म को फिर से हीनयान व महायान संप्रदायों में विभाजित हो गया फोर्थ में। मतलब महाहीनयान और महायान संप्रदाय में विभाजन कब हुआ? चतुर्थ बौद्ध संगीत में। उसके पहले मतलब बौद्ध उसके पहले किस दो रूप में किस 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 रूप में विभाजित था? महासंघिका और स्थाविरवाद के रूप में विभाजित था बौद्ध धर्म। यानी कि दूसरी दूसरी जो बौद्ध संगीति हुई है इसी में पहली बार विभाजन हुआ था महासंघिका और स्थाविरवाद के रूप में। इस चार्ट को, इस चार्ट का चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कि इसको पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। इसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चारों बौद्ध संगीतियों से संबंधित चीज़ें। अब हम देख लेते हैं बौद्ध साहित्य के बारे में। सुत्त पिटक और विनय पिटक जो कि पहली बौद्ध संगीति में संकलित किए गए थे। सुत्त पिटक और विनय पिटक ये पहली संग, बौद्ध संगीति में इनका संकलन किया गया था। पहली बौद्ध संगीति के अध्यक्ष महाकश्यप और राजा अजातशत्रु, स्थान राजगृह। सुत्त पिटक में क्या है? यह बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। अब इसमें भी कंफ्यूजन होता है सुत्त पिटक में क्या है और विनय पिटक में क्या है। तो सुत्त पिटक, सुत्त को आप मान लीजिए कि सत्य, सत्य कौन बोलता है? बुद्ध। तो सुत्त पिटक में बुद्ध के उपदेश कहे गए हैं। और विनय पिटक में विनय मतलब किसी से विनम्र होना, किसी से निवेदन करना। तो इसमें बौद्ध भिक्षुओं से निवेदन किया जाता है, भिक्षु भिक्षुणियों से निवेदन किया जाता है कि मठ में अगर रहना है तो कुछ नियम पालन आपको करने पड़ेंगे। वह आप ऐसे इसको समझ सकते हैं कि विनय पिटक में नियम पालन करने की बात की गई है और सुत्त पिटक में सत्य बातें की गई हैं जो कि भगवान बुद्ध के द्वारा सत्य बातें की गई हैं।
बुद्ध के धार्मिक विचारों व उपदेशों के संग्रह वाला गद्य पद्य मिश्रित यह पिटक संभवतः त्रिपिटकों में सब सर्वाधिक बड़ा एवं श्रेष्ठ है। सुत्त पिटक जो त्रिपिटक हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, इन तीनों में सबसे बड़ा है सुत्त पिटक। और विनय पिटक इस ग्रंथ में अनुशासन संबंधी नियम है। अभिधम्म पिटक में बौद्ध सिद्धांतों की व्याख्या का विश्लेषण किया गया, जो भी सिद्धांत दिए गए हैं उसका विश्लेषण किया गया है। इसमें सात कृतियां शामिल हैं। ये मुख्यतः बौद्ध धर्म के दर्शन व सिद्धांत से संबंधित है। अभिधम्म पिटक, अब धम्म मतलब धर्म, धर्म के सिद्धांतों से, धर्म में होते हैं सिद्धांत, तो सिद्धांतों से संबंधित कौन है? अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक, सुत्त का मतलब आप मतलब नहीं होता, लेकिन इसको ट्रिक बता रहे हैं कि कैसे आप याद रखेंगे। सुत्त को आप समझिए, सत्य से रिलेट करिए, सत्य बोलते हैं भगवान बुद्ध। विनय, विनय किया जाता है कि भाई तुमको ये नियम मानना पड़ेगा अगर यहाँ पे रहना है तो। तो सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीन मुख्य बौद्ध साहित्य हैं, मुख्य बौद्ध ग्रंथ हैं। अब जैन धर्म के बारे में देख लेते हैं। इनकी उत्पत्ति, जैन धर्म की उत्पत्ति ऋग्वैदिक काल से हुई मानी जाती है। इनमें 24 महान तीर्थंकर हुए हैं। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव जी थे और तेईसवें पार्श्वनाथ तथा चौबीसवें वर्धमान महावीर जी थे। जैन धर्म संप्रदाय श्वेतांबर व दिगंबर, सिर्फ दो संप्रदाय में ही विभाजित हुआ था, श्वेतांबर और दिगंबर में। वर्धमान महावीर के बारे में जान लेते हैं, जिनको वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। उनका जन्म 540 ईसा पूर्व में वैशाली में हुआ था। उनके पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रिक कुल के प्रधान, क्षत्रिय कुल, क्षत्रिय कुल के प्रधान थे। उनकी माता त्रिशला लक्ष्मी राजकुमारी थी। तीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृहस्थ जीवन का त्याग किया। भगवान बुद्ध ने उनतीस वर्ष की आयु में किया था। उन्हें बयालीस वर्ष की आयु में कैवल्य या पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। उन्होंने कौशल, मगध, मिथिला, चंपा आदि नगरों में जैन धर्म के उपदेशों का प्रसार किया और बहत्तर वर्ष की आयु में इनकी राजगीर में मृत्यु हुई थी। और भगवान बुद्ध की मृत्यु कहाँ थी हुई? कुशीनारा में, कुशीनगर में। और वर्धमान महावीर की मृत्यु हुई थी राजगीर में। जैन धर्म के सिद्धांत। जैन धर्म मुख्य रूप से दो सिद्धांतों पर टिका हुआ है। एक है पंच महाव्रत और दूसरा है त्रिरत्न। जैन धर्म के त्रिरत्न। पंच महाव्रत में कौन कौन है? असत्य नहीं बोलना, यानी कि असत्य नहीं बोलना, चोरी नहीं करना, संपत्ति का अर्जन नहीं करना, हिंसा नहीं करना और ब्रह्मचर्य का पालन करना। लेकिन ये जो शुरू के चार हैं, ये भगवान पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ के समय तक ये चार ही पालन किए जाते थे। इसका नाम है सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह अस्तेय। सत्य, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह अपरिग्रह और अहिंसा। ये शुरू के चार जो थे, ये पार्श्वनाथ के पार्श्वनाथ के स्वामी के समय तक इनका पालन किया जाता था। लेकिन जब ये भगवान महावीर आए तो उन्होंने एक और ऐड किया, ब्रह्मचर्य का पालन करना। तो ये कहलाए पंच महाव्रत। और इसमें त्रिरत्न होते हैं। त्रिरत्न में क्या है? सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। यानी कि ये भी थोड़ी कई चीज़ों पे मध्यम गति की ही बात करते हैं कि किसी पे सम्यक श्रद्धा रखो, जितनी संभव हो उतनी ही सम्यक ज्ञान रखो और सम्यक आचरण रखो। जैन धर्म में ईश्वर में विश्वास किया जाता है। ये बौद्ध धर्म से ये अलग है। बौद्ध धर्म में ईश्वर में विश्वास नहीं किया जाता, जैन धर्म में ईश्वर में विश्वास किया जाता है, लेकिन उनका स्थान जिन से नीचे, सर्वोच्च स्थान जिनका है, उनके नीचे ईश्वर का स्थान दिया गया। कर्म के सिद्धांत को माना जाता है तथा आत्मा के देहांतरण को मान्यता दी गई है। मतलब आत्मा एक एक देह से, एक देह से दूसरे देह में आत्मा का ट्रांसफ़र होता है, ऐसा जैन धर्म मानता है, लेकिन बौद्ध धर्म ऐसा नहीं मानता है। यह विश्वास किया गया है कि सर्वाधिक निर्जीव वस्तु में भी आत्मा का वास होता है। ये पत्थर कण कण में भी आत्मा का वास मानते हैं जैन धर्म के लोग। इसीलिए यह खेती जैसे कार्य, मतलब ऐसा कोई भी कार्य नहीं करते जिसमें हिंसा हो। अधिकतर जैन धर्म के लोग व्यापारी ही होते हैं। इसमें दो ही संगीतियाँ हुई हैं। जैन धर्म से रिलेटेड दो ही संगीतियाँ हैं। पहली संगीति हुई है स्थूलभद्र की अध्यक्षता में, दूसरी संगीति हुई है देववृद्धि देववृद्धिग्नि की अध्यक्षता में। देववृद्धिग्नि देववृद्धिग्नि अजीब नाम है लेकिन याद करना पड़ेगा। देववृद्धिग्नि की अध्यक्षता में द्वितीय संगीति हुई है जैन धर्म की। स्थान क्या था? पहले पहले का वर्ष तीन सौ ईसा पूर्व में हुआ था। स्थान पाटलिपुत्र में पहली संगीति आयोजित हुई थी और पहली संगीति के अध्यक्ष स्थूलभद्र। और इसमें क्या किया गया था कि महावीर, भगवान महावीर के उपदेशों को बारह अंगों में संकलित किया गया था। द्वितीय बौद्ध संगीति हुई 512 ईस्वी में, वल्लभी में हुई गुजरात में, और अध्यक्ष थे देव देववृद्धिग्नि देववृद्धिग्नि। महा भगवान महावीर के उपदेशों के ग्यारह अंगों में व्यवस्थित रीति से संकलित किया गया। जो बारह अंगों में संकलित थे इनको और व्यवस्थित तरीके से संकलित किया गया, लेकिन इनमें से एक खो गया था, एक गुम गया था, इसलिए बारहवां अंग लुप्त हो गया था, इसलिए सिर्फ ग्यारह अंगों का ही व्यवस्थित किया गया। इसको भी याद रखेगा। पहली संगीति, पहली जैन संगीति हुई पाटलिपुत्र में तीन सौ ईसा पूर्व पूर्व, स्थूलभद्र अध्यक्ष थे। द्वितीय बौद्ध संगीति पाँच सौ बारह ईस्वी में हुई, वल्लभी गुजरात में हुई और देववृद्धिग्नि इसके अध्यक्ष थे। और भगवान महावीर के उपदेशों को संकलित किया गया। दोनों बौद्ध संगीति में उपदेशों को ही संकलित किया गया, एक में बारह उपदेशों को और एक दूसरे में ग्यारह उपदेशों, क्योंकि इतने समय के अंतराल में, लगभग आठ सौ साल के अंतराल में ये एक इनका कोई उपदेश का एक खंड गायब हो गया था, कोई चोरी कर लिया होगा।
अगला है, इसमें पॉइंट है बांधवगढ़ वन अभ्यारण्य में पुरातात्विक अवशेष पाए गए हैं, इसके बारे में देखते हैं। एएसआई ने बांधवगढ़ वन अभ्यारण्य में पुरातात्विक अवशेषों की खोज की है। पहली बार 1938 में पुरातात्विक स्थल की खोज की गई थी। यह मध्य प्रदेश की विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच में स्थित है। बांधवगढ़ मध्य प्रदेश के विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच में स्थित है। ये प्राप्त नगरों से के नाम से पता चलता है कि मध्य व्यापारिक संबंध, इनके मध्य व्यापारिक संबंध रहे होंगे और नगरों के लोगों ने कुछ न कुछ दान दिया होगा। यहाँ पे कौन कौन से अवशेष मिले हैं? बौद्ध अवशेष मिले हैं, हिंदू अवशेष मिले हैं, कुछ अभिलेख है और कुछ अन्य चीज़ें मिले हैं। बौद्ध अवशेष में क्या है? सॉरी, इसमें विजुअल नहीं होगा आपको भी। बौद्ध बौद्ध अवशेष, बौद्ध अवशेष में क्या है? इसमें 26 बौद्ध गुफाएं और स्तूप, 26 बौद्ध गुफाएं और स्तूप मिले हैं। इन गुफाओं में चैत्य यानी कि गोलाकार गोलाकार संरचना, दरवाजे और पत्थर की बनी शैया प्राप्त हुई है, जो महायान बौद्ध जो महायान बौद्ध स्थलों की विशेषताएं। महायान बौद्ध स्थलों की विशेषताएं क्या हैं? चैत्य, गोलाकार चैत्य, दरवाजे और पत्थर की बनी शैया, पत्थर की शैया, दरवाजे और चैत्य, ये महायान बौद्ध स्थलों की विशेषताएं हैं। और इसमें क्या है? वर्तानुष्ठित वर्तानुष्ठित स्तूप और बौद्ध स्तंभ के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिसमें लघु स्तूप की नक्काशी लगभग दूसरी से तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। अगला, हिंदू धर्म से संबंधित क्या कौन से अवशेष मिले हैं? कलचुरी काल के नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी के 26 मंदिरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इनके अलावा दो शैव मठ भी खोजे गए हैं यहाँ पे। कलचुरी राजवंश ने गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में शासन किया था। सबसे प्राचीन एलोरा और एलिफेंटा गुफा स्मारकों से भी इसका संबंध रहा। कलचुरी राजवंश का सबसे पुरानी, सबसे प्राचीन एलोरा और एलिफेंटा गुफा स्मारकों से भी इनका संबंध रहा कि इनका कलचुरी राजवंश का। 46 मूर्तियों में से वराह मूर्ति, जो भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है, संभवतः दुनिया में सबसे बड़ी है। ये मूर्तियां दूसरी से पाँचवीं शताब्दी ईस्वी के बीच की हैं। अभिलेख क्या मिले हैं? दूसरी से पाँचवीं शताब्दी ईस्वी के ब्राह्मी लिपि के 24 अभिलेख प्राप्त हुए हैं। याद रखिएगा कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बांधवगढ़ से। इनमें मथुरा, कौशाम्बी, पावता, वेज भरदा, सपत नैरिका सपत नैरिका जैसे नगरों का उल्लेख किया गया है। इनके अलावा भीमसेन, महाराजा पोथाश्री और भट्टदेव जैसे राजाओं का भी उल्लेख है। नगरी शंख लिपि में भी अभिलेख, इस नागरी और शंख लिपि शंख लिपि में भी अभिलेख प्राप्त हुए हैं। अन्य खोजें मुगल काल और जौनपुर सल्तनत के शर्की वंश के सिक्के यहाँ से प्राप्त हुए हैं। गुफाओं में चौथी से पाँचवीं शताब्दी ईस्वी के गुप्तकालीन दरवाजे और चौखट नक्काशी के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इनके अलावा पंद्रहवीं शताब्दी के बीच के जल निकायों के भी अवशेष प्राप्त हुए हैं।
स्तूपों के बारे में देख लेते हैं। स्तूपों का आरंभिक विकास क्रम ये मौर्य काल, मौर्य काल में, हिंद यवन काल में, और ये स्तूपों का विकास काल इसमें दिया गया है। इससे संबंधित क्वेश्चन बना तो सकते हैं, देख लेते हैं एक बार। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में मौर्य काल के समय पर यहाँ से स्तूप से क्या मिला है, यहाँ से प्राप्त सिक्के, मौर्य शिष्ट एवं प्लास्टर, यहाँ पे इनकी मुख्य विशेषताएं हैं। हिंद यवन में यहाँ से प्राप्त सिक्के, मिनंडर प्रथम शिष्ट एवं प्लास्टर, उभारदार नक्काशी तथा मूर्ति सुसज्जित पैनलों से युक्त आले, ये क्वेश्चन इससे बनना मुश्किल है। बौद्ध बौद्ध गुफाओं और स्तूपों के बारे में जान लेते हैं। भारत में सबसे पहली शैल कर्तित गुफाओं का श्रेय मौर्य काल मुख्य रूप से अशोक को दिया जाता है। सबसे पहले शैल कर्तित गुफाओं का श्रेय किसको दिया जाता है? अशोक को, मौर्य काल के दौरान। अवधि में गुफाओं का उपयोग आमतौर पर जैन व बौद्ध भिक्षुओं द्वारा बिहार यानी रहने के क्वार्टर के रूप में किया जाता था। गुफाओं में महत्वपूर्ण बौद्ध गुफाओं में लोनावाला के पास, मुंबई के लोनावाला के पास करला और भाजा शैल कर्तित गुफाएं हैं। अजंता और एलोरा गुफाएं और बाघ गुफाएं शामिल है। कार्ला, भाजा शैल कर्तित गुफाएं, अजंता, एलोरा और बाघ गुफाएं शामिल हैं। स्तूप संस्कृत का शब्द है जिसका अर्थ है मिट्टी का ढेर। ये समाधि जैसी संरचना होती है, इसमें बौद्ध भिक्षुओं के अवशेष रखे जाते हैं। उदाहरण के लिए बुद्ध के अवशेषों पर सांची स्तूप निर्मित। सांची स्तूप कहाँ किसके अवशेषों पर निर्मित है? भगवान बुद्ध के अवशेषों पर। स्तूप की स्थापत्य कला से संबंधित विशेषताएं, इसमें गुंबद के आकार जैसा एक अर्धगोलाकार टीला या अंड होता है। इसमें एक वर्गाकार रेलिंग या हर्मिका बनी होती है। केंद्रीय स्तंभ तीन छतरी या छत्र जैसी संरचना को आधार प्रदान करता है। इस संरचना में बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों का प्रतिनिधित्व, ये जो तीन छतरी हैं वह बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों का प्रतिनिधित्व करती हैं। यह चार दीवारी से घिरा हुआ होता है और चारों दिशाओं से अलंकृत प्रवेश द्वार, जिन्हें तोरण कहते हैं, ये बने होते हैं। अनुष्ठानिक परिक्रमा के लिए अंड के चारों ओर गोलाकार चबूतरा, जिसे मेधी मेढ़ी कहा जाता है, ये भी बने होते हैं। ये आप इसमें इसकी संरचना देख सकते हैं। ये परिक्रमा करने के लिए ये जो पूरा चारों गोलाकार पथ है ये है मेधी, और ये जो चारों तरफ से ये जो द्वार बने हुए हैं इन्हें कहते हैं तोरण, और ये है इनक्लोजर वाल, और ये है छत्र, ऊपर छत्र बना होता है, इस छत्र के नीचे ये हर्मिका है, और ये जो अंडे जैसा है ये अंड है, और ये मेधी तो आपको बता ही चुके हैं जो पथ है परिक्रमा पथ। अब देख लेते हैं अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियाँ। लुम्बिनी, लुम्बिनी न्यूज में है क्योंकि भारत नेपाल संबंधों को मजबूती प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री ने लुम्बिनी की यात्रा की थी। दोनों देश लुम्बिनी और कुशीनगर के बीच सिस्टर सिटी संबंध स्थापित करने के लिए सैद्धांतिक रूप से सहमत हुए। लुम्बिनी में भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था और कुशीनगर में उनकी मृत्यु हुई थी। लुम्बिनी पड़ता है नेपाल में, कुशीनगर पड़ता है भारत में, तो इन दोनों के बीच में एक सिस्टर सिटी जैसा संबंध स्थापित करने की बात की गई है। लुम्बिनी यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में उसकी सूची में शामिल है।
तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी ईस्वी तक के बौद्ध विहारों और स्तूपों के पुरातात्विक अवशेष यहाँ से प्राप्त हुए हैं, लुम्बिनी से। यहाँ निम्नलिखित संरचनाएं हैं। शाक्य तालाब है, माया देवी मंदिर के भीतर क्रॉस वॉल सिस्टम से बनी ईंट की संरचनाएं हैं, बलुआ पत्थर से बना अशोक स्तंभ जिस पर ब्राह्मी लिपि में पाली भाषा में उत्कीर्णित अभिलेख पाए गए हैं। प्राचीन बौद्ध स्थल अंततः बीस वर्षों के बाद सुर्खियों में है। कौन सा बौद्ध स्थल है? यह है कनगनहल्ली। कर्नाटक में कनगनहल्ली सन्नति स्थल का हिस्सा है। के निकट एक प्राचीन बौद्ध स्थल के संरक्षण की योजना बनाई गई है एएसआई के द्वारा। यह सन्नति भीमा नदी के किनारे बसा एक छोटा सा गांव है। कहाँ पे? कर्नाटक में भीमा नदी के किनारे बसा हुआ है। इसे कनगनहल्ली ये सन्नति स्थल इसका नाम है। यह स्थल बौद्ध महास्तूप तथा सम्राट अशोक के पाषाण चित्र की खोज के लिए प्रसिद्ध है। इस महास्तूप को अधोलोक महाचैत्य के रूप में भी संबोधित किया जाता है। यह माना जाता है कि इस स्तूप का निर्माण तीन चरणों में हुआ था, मौर्य काल में, आरंभिक सातवाहन में और उत्तर सातवाहन में। और इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है कि यहाँ से एक सम्राट अशोक की एक मूर्ति प्राप्त हुई है जो कि अब तक की सबसे सही अवस्था में प्राप्त हुई छवि मानी जाती है। सम्राट अशोक की अब तक की सबसे सही अवस्था में प्राप्त हुई छवि मानी जाती है। कहाँ पे? कनगनहल्ली, कनगनहल्ली सन्नाती क्षेत्र। कौन सा बौद्ध स्थल है ये? इस पर ब्राह्मी लिपि में राय अशोक उत्कीर्णित है। अशोक का नाम ब्राह्मी लिपि में क्या लिखा है? राय अशोक। कहाँ पे? कनगनहल्ली, जिसे सन्नति स्थल भी कहा जाता है। यह एक बौद्ध स्थल है। यहाँ पे अभी गुप्त काल के समय पर यहाँ पे काली मंदिर का निर्माण कर दिया गया था। फिर भूकंप आया, उसके बाद यहाँ पे एएसआई ने खोज की तो इनको पता चला कि ये लगभग बीस पच्चीस साल पुरानी बात है, इन उन शायद 1981 के आसपास की घटना है, तब का इनको पता चला कि यह प्राचीन बौद्ध स्थल है। कन्हेरी गुफाएं, कन्हेरी गुफाओं में जन सुविधाओं का उद्घाटन किया गया। जन सुविधाओं मतलब जो भी पर्यटन से रिलेटेड जो भी जितना भी सुविधाजनक बनाया जा सके, जैसे कि होटल स्थापित करना, पानी की समुचित व्यवस्था करना, रोड वगैरह अच्छी बनाना, ये सारी जन सुविधाओं में आता है। कन्हेरी गुफाओं का निर्माण बौद्ध भिक्षुओं ने दूसरी और नौवीं शताब्दी ईस्वी के बीच किया था। कन्हेरी गुफाओं का निर्माण किन्होंने किया था? बौद्ध भिक्षुओं ने। ये शैल कर्तित गुफाएं हैं। ये मुंबई के बोरीवली के संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के वनों के भीतर स्थित हैं। मुंबई के बोरीवली में संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है, इसके भीतर हैं कौन सी? कन्हेरी की गुफाएं, जो कि बौद्ध भिक्षुओं द्वारा बनाई गई हैं। कन्हेरी का मतलब होता है, ये संस्कृत के कृष्णगिरी शब्द से बना है कन्हेरी। इसका शाब्दिक अर्थ है काला पहाड़। कृष्ण का मतलब होता है काला, गिरी का मतलब होता है पहाड़, तो यह है काला पहाड़ कन्हेरी का शाब्दिक अर्थ। इनमें बौद्ध धर्म की तीनों शाखाओं हीनयान, महायान और वज्रयान के कलात्मक प्रमाण उपलब्ध हैं। कन्हेरी की गुफाओं का विकास सातवाहन, त्रिकुटक, वाकाटक, शिलाहार राजवंशों के संरक्षण में हुआ। और कन्हेरी का सबसे आरंभिक संदर्भ फाह्यान ने बताया। अपने यात्रा वृत्तांत में फाह्यान ने कन्हेरी का वर्णन किया है।
सित्तनवासल, सित्तनवासल ये एएसआई ने सित्तनवासल में संरक्षण के उपाय किए हैं। सित्तनवासल या चित्तनवासल तमिलनाडु में स्थित एक जैन विरासत स्थल है। सित्तनवासल क्या है? ये जैन विरासत स्थल है, इसको भी याद रखिएगा, जैन विरासत स्थल है, मतलब जैन धर्म से रिलेटेड है सित्तनवासल। यह एक पहाड़ी या आवास स्थल है, इसका काफ़ी न्यूज में था। महावीर की प्रतिमा, ध्यान कक्ष और पांड्य शासनकाल से संबंधित चित्रों के साथ अरिवार कोविल, अरिवार कोविल मतलब अरहतों का मंदिर या दूसरी शताब्दी का शिला गुफा मंदिर। अरहत कौन होते हैं? ये ऐसे जैन भिक्षु होते हैं जिन्होंने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली। जितेंद्रिय, जितेंद्रिय जो हो जाते हैं उन्हें कहते हैं अरहत कोविल, सॉरी अरिवार कोविल। ये अरिवार कोविल, अरिवार कोविल और इन्हें अरहत भी कहा जाता है, अरहत, अरिवार कोविल। ये कौन है? जिन्होंने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली है। इस गुफा मंदिर में चित्रकारी हेतु फ्रेस्को सेको तकनीक का उपयोग किया गया है। ये कौन सी तकनीक है जिसमें दीवार पर गीले प्लास्टर के माध्यम से चित्रकारी की जाती है। सत्रह पॉलिश के शैल संस्तर मिले हैं। दफनाने के लिए उपयोग किए गए बर्तन जिन्हें मुथुमक्कली थाजी कहा जाता है। धर्म बौद्ध का निंगमा संप्रदाय, धर्म बौद्ध के अंतर्गत एक निंगमा संप्रदाय है जो कि तिब्बत में प्रचलित है। निंगमा संप्रदाय कहाँ प्रचलित है? तिब्बत में। इसमें ऑप्शन देगा, अगर देगा तो पता चला ऑप्शन दे दिया असम दे दिया, मणिपुर, मेघालय, ये सब देगा, लेकिन ये कहाँ पे प्रचलित है? तिब्बत में। निंगमा संप्रदाय बौद्ध धर्म से संबंधित है जो कि तिब्बत का एक तांत्रिक पंथ है। यह प्रदेश स्पीति के तिब्बती मूल के एक लड़के को स्वर्गीय तकलुंग सेतुंग रिनपोचे का पुनर्जन्म माना है। स्वर्गीय तकलुंग सेतुंग रिनपोचे का पुनर्जन्म माना है, जो कि एक स्पीति में एक तिब्बती मूल का लड़का है, वहाँ पे उसको इनका पुनर्जन्म माना है। रिनपोचे तिब्बती तांत्रिक पंथ के अपने ज्ञान के लिए लोकप्रिय थे। निंगमा संप्रदाय के बारे में ये तिब्बती बौद्ध धर्म की सभी चार प्रमुख परंपराओं को प्रसारित करने में इस संप्रदाय को सबसे लंबा इतिहास रहा है। निंगमा का शाब्दिक अर्थ क्या है? पुरानी व्यवस्था। यह ती, यह तीन मुख्य तिब्बती बौद्ध धर्म संप्रदायों शाक्य, काग्यू और गे, गेलुग का सम्मिलित रूप से शाब्दिक अर्थ है निंगमा। निंगमा परंपरा के सबसे महत्वपूर्ण गुरु हैं पद्म संभव। पद्म संभव निगमा निगमा संप्रदाय के सबसे महत्वपूर्ण गुरु हैं। पर्युषण पर्व जैन जैन लोगों का त्यौहार है। इसमें क्या कहते हैं, पर्युषण पर्व क्या करते हैं कि इन लोग जो जब बारिश का सीजन आ जाता है तब जैन जैन मुनि लोग यात्रा नहीं करते, ये कहीं एक जगह पे रुक जाते हैं, वहाँ पे अपने शिष्यों को ज्ञान देते हैं। ये पर्युषण का अर्थ है स्थायी या एक साथ आना। ये पिछले इस इस दौरान क्या करते हैं, पिछले किए गए पापों को स्वीकार करते हैं और उनके लिए क्षमा मांगते हैं।
अपरि, अपरिग्रह, यह जैन धर्म का एक सिद्धांत है। अपरिग्रह, इसमें किसी प्रकार की संपत्ति एकत्रित न करने पर जोर दिया जाता है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा आप नहीं लेंगे, उसे कहते हैं अपरिग्रह। यह इच्छाओं और ज़रूरतों के बीच संतुलन बनाने तथा अपनी संपत्ति से अलगाव पर केंद्रित है। यह पतंजलि के अष्टांग योग में सूचित यम या नैतिक व्यवहार संहिता में से भी एक है अपरिग्रह। ये हमारा फिफ्थ टॉपिक भी कंप्लीट हुआ। अब हम चलते हैं अपने सिक्स्थ टॉपिक पर, जो कि विविध है। इसमें बहुत सारी चीज़ें मिक्स की हुई हैं। हमारा इसमें पहला टॉपिक है भारत में नौसैनिक परंपराएं। ये नौसेना का चर्चा क्यों कर रहे हैं हम लोग? क्योंकि आईएनएस विक्रांत की कमीशनिंग के दौरान प्रधानमंत्री ने नौसेना के नौसेना के नए ध्वज का अनावरण किया। पहले क्या था कि इंग्लैंड का ध्वज होता, मेन ध्वज इंग्लैंड का था, उसमें एक छोटे से कोने में बाएं कोने पर भारत का ध्वज अंकित होता था। अब यहाँ से इंग्लैंड के ध्वज को हटा दिया गया है और शिवाजी महाराज के नौसेना के सिंबल को ऐड कर दिया गया है और भारत का जो ध्वज था वह एज it is अपनी जगह पे है। ऐसा पहली बार नहीं है कि नौसेना के ध्वज को बदला जा रहा है इसमें प्रतीक को। इससे पहले चार बार बदला जा चुका है, 1950 में, 2001 में, 2004 में और 2014 में। ये अगर एमसीक्यू बनाएगा तो ऐसा बना सकता है कि पहली बार नौसेना के ध्वज को चेंज किया गया है। पहली बार नहीं, इससे पहले चार बार चेंज किया जा चुका है, 50, 2001, 2004 और 2014 में। नौसेना पे नए ध्वज पर छत्रपति शिवाजी महाराज की मुहर बनी है, उसी को ऐड कर उसी को ऐड किया गया है। इसमें ये लंगर वगैरह, दृढ़ता वगैरह है, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। वैदिक साहित्य में नावों, जहाज़ों और समुद्री यात्राओं के अनेक संदर्भ मिलते हैं। ये भी याद रखिएगा कि वैदिक साहित्य में नावों, जहाज़ों और समुद्री यात्राओं के संदर्भ मिलते हैं। ऋग्वेद में व्यापारियों द्वारा व्यापार और धन अर्जन हेतु जहाज़ों को महासागरों के पार विदेशों में ले जाने का उल्लेख मिलता है। ये ऋग्वैदिक काल की बात कर रहे हैं। तो नावों, जहाज़ों में उनको समुद्रों का भी जानकारी थी, महासागरों के पार जाने की बात की गई थी। यहाँ तक कि पुराणों में भी समुद्री <clears throat> यात्राओं को कई कहानियों में वर्णित किया गया है। इनका विकास क्रम देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में तो सभी लोग जानते हैं कि उनका बंदरगाह, लोथल में बंदरगाह था, तो जहाज भी रहे होंगे, तो इनका यूज करते थे सिंधु घाटी सभ्यता में। मेसोपोटामिया से साथ व्यापार होता था इनका, क्योंकि यहाँ पे मुहर मिली है। मेसोपोटामिया में सिंधु घाटी की मुहर मिली है जो कि स्क्वायर आकार में थी, और मेसो और यहाँ पे सिंधु घाटी में मेसोपोटामिया की मिली है बेलनाकार आकार की मोहरें। मौर्य राजवंश में व्यापक समुद्री गतिविधियां चल रही थी। मेगास्थनीज ने एक विशेष समिति की उपस्थिति का वर्णन किया है। यह समिति नौसैनिक युद्धों में के अलग अलग पहलुओं को संभालती थी। मेगास्थनीज ने ऐसा वर्णन किया मौर्य साम्राज्य के समय। अर्थशास्त्र में नवा नवाध्यक्ष, अर्थशास्त्र ने कि जो चाणक्य का अर्थशास्त्र है उसमें नवाध्यक्ष नामक अधिकारी के अधीन जलमार्ग विभाग का विवरण मिलता है, इसे नवाध्यक्ष कहते हैं।
ध्यातव्य है कि अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने की। सातवाहन वंश में, यहाँ से सबको पता, गुप्त वाहन में, दक्षिणी राजवंश में इन्होंने भी नौसैनिक का विकास किया है। चोल राजवंश में बड़े पैमाने पर समुद्री व्यापार होता था, साथ ही आवास, भंडार गृहों और कार्यशाला वाले नए पत्तनों की भी स्थापना की गई थी। चोलों को नौसैनिक वर्चस्व राजेंद्र चोल के शासनकाल में अपने चरमोत्कर्ष पर था। चोलों का जो नौसैनिक वर्चस्व था वह राजेंद्र चोल के शासनकाल में अपने चरमोत्कर्ष पर था। और इनसे भी इसमें क्वेश्चन बनने की उम्मीद कम ही है। टीपू सुल्तान के नेतृत्व में मैसूर की नौसैनिक शक्ति, उसने कई युद्धपोत और परि, परिवहन जहाज निर्मित किए थे। और इसके डॉकयार्ड कहाँ कहाँ थे? जमालाबाद, वाजिदाबाद और मजीदाबाद में इनके डॉकयार्ड थे। ए, कई युद्धपोत भी थे, इन्होंने एक बनाई थी। उसने एडमिरल्टी का एक बोर्ड गठित किया और एक विश्व स्तरीय समुद्री नौसेना की योजना बनाई थी, जिसमें कई युद्धपोत तथा बड़े फ्रिगेट शामिल थे। मराठों का नौसैनिक कौशल कौशल विशेष क्यों था? शिवाजी महाराज अपने युग के शासकों में पहले ऐसे शासक थे जिन्होंने एक मजबूत नौसेना के महत्व को समझा था। सत्रहवीं शताब्दी में आधुनिक नौसैनिक बल की नींव शिवाजी महाराज ने रखी थी। तो आधुनिक भारतीय नौसेना का जनक किसे माना जाता है? शिवाजी महाराज को। मजबूत नौसैनिक बल की स्थापना इन्होंने की थी। मराठों ने 40 से अधिक वर्षों तक पुर्तगालियों और अंग्रेजों दोनों पर नियंत्रण रखा था, इसी मजबूत नौसैनिक बल के दम पर। मराठा नौसेना का संगठन देख लेते हैं। नौसेना दो सूबों में विभाजित किया गया था। नौसेना को दो सूबों में विभाजित किया गया था। सूबे मतलब डिपार्टमेंट। प्रत्येक सूबा में पांच घुराब और पंद्रह गल्लीबत होते थे। पांच घुराब और पंद्रह गल्लीबत, यानी कि प्रत्येक <coughs> प्रत्येक सूबा बीस भाग में डिवाइड होता था। उसमें से पांच घुराब होते थे और पंद्रह गल्लीबत। प्रत्येक विभाग दो सेना नायकों नाम था दरिया सारग और, इसको जूम इन कर लेते हैं, दरिया सारग और मायनायक मायनायक भंडारी के अधीन होते थे। सेना नायक, दो सेना नायक होते थे मराठा नौसेना में। दरिया सारग नौसेना के सेना नायक का नाम है और माया नायक भंडारी नौसेना के सेना नायक का नाम है। ये याद रखिएगा, दरिया सागर और माया नायक। जहाज, मराठा जहाज दो प्रकार के थे, युद्ध करने वाले और व्यापारिक जहाज। युद्ध करने वाले जहाजों में घुराव और गलीवत शामिल थे। व्यापारिक जहाजों में मछुआ, शिबार, तारंडी और पगार शामिल थे। घुराब और गलीवत युद्ध करने वाले जहाज थे। और यहाँ पे ये दो पार्ट में इनके सेना नायक, दो सेना नायक होते थे। जैसे घुराब है तो घुराब में दो सेना नायक होंगे, मल्लीबाद में भी दो सेना नायक होंगे। कौन कौन से उनको क्या कहा जाता था? दरिया सारग और मयनायक भंडारी। क्षमता क्या थी? मराठा नौसेना मजबूत नौसेना के रूप में विकसित हुई। इसमें 500 से अधिक जहाज थे। संगमेश्वरी उनके युद्ध पोतों में एक विशेष पोत था। संगमेश्वरी संगमेश्वरी विशेष युद्ध पोत था जो कि उथले जल में भी युद्ध कर सकता था। नौसैनिक अवसंरचना तटीय क्षेत्रों में किलों का निर्माण किया गया, जैसे कोंकण तट पर विजय दुर्ग, सिंध दुर्ग एवं अन्य किले।
शिवाजी महाराज ने पश्चिम कोंकण तट को सिद्धि नौसेना के सिद्धि नौसेना के बड़े हमलों से भी बचाया था। मराठा इतिहास की प्रमुख नौसैनिक घटनाएं। 1665 में शिवाजी महाराज ने उत्तरी कन्नड़ तट पर समुद्री नौसैनिक अभियान चलाया। 1679 में मराठों ने बम्बई के दक्षिण में स्थित खंडेरी द्वीप पर अधिकार कर लिया। 1690 में कान्होजी आंग्रे ने नई युद्ध तकनीकें प्रस्तुत की। उन्होंने यूरोपीय तकनीकों को अपनाकर तोपखाने को बेहतर बनाकर मराठा नौसैनिक शक्ति को बढ़ाया। 1756 में विजयदुर्ग में तुलाजी आंग्रे के खिलाफ पेशवा और अंग्रेजों ने संयुक्त कार्यबल के कारण मराठा सैनिक का वर्चस्व समाप्त हो गया 1756 में। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक ये सभी लोग जानते हैं, इसमें समय लगाने की जरूरत नहीं है। अब मोर बाघ थोड़ी पढ़ेंगे इसमें। भारतीय ध्वज संहिता में संशोधन किया गया है। इसमें संशोधन क्या किया गया है? इसमें मुख्य संशोधन ये किया गया है कि अब आम आदमी भी खुले में किसी नागरिक के घर पे दिन या रात झंडा फहराया जा सकता है। पहले सूर्य सूर्योदय से सूर्यास्त तक ही इसकी अनुमति थी, अब 24 घंटे आप फहरा सकते हैं। और इसमें पॉलिस्टर या खादी से बड़े कपड़े का भी उपयोग कर सकते हैं। पहले पॉलिस्टर वाले की अनुमति नहीं थी, तो 2021 में संशोधन करके इसको ऐड किया गया था। डाक विभाग को हर घर तिरंगा अभियान का महत्व दिया गया, इसको याद रखना है। कोई और दूसरा विभाग ना दे दे कि दूरसंचार विभाग को मतलब दायित्व सौंपा गया है, नहीं, डाक विभाग को हर घर तिरंगा अभियान का दायित्व सौंपा गया है। और दायित्व क्या है कि लोगों को जागरूक करना कि भाई हर घर में तिरंगा लगाओ, इसके लिए डाक विभाग को दायित्व सौंपा गया है। इसमें दूरसंचार विभाग को नहीं दिया गया है, डाक विभाग ये इम्पोर्टेंट है। भारतीय ध्वज संहिता 2002 में भी इसमें संशोधन किया गया था। इसमें उपयोग, प्रदर्शन, फहराने के संबंधित जो कानून और परंपराएं हैं उनका वर्णन है। और इसकी ऊंचाई का अनुपात, ध्वज की ऊंचाई का अनुपात कितना है? थ्री इस टू टू होना चाहिए। राष्ट्रीय ध्वज की ऊंचाई का अनुपात थ्री इस टू टू होना चाहिए। इसके पहले जो शर्त थी कि पॉलिस्टर वगैरह के झंडे नहीं यूज कर सकते, वो सब हटा दी गई है। अब जिस तरीके का मन पड़े उस तरीके के झंडे या चौबीसों घंटे अपने घर पे फहरा सकते हैं हर घर तिरंगा अभियान के तहत। भारत का राजकीय प्रतीक अभी एक जिसमें विवाद हो गया था कि शेर का मुंह खुला है या शेर का मुंह बंद है। राजकीय प्रतीक के पीछे का इतिहास क्या है? मौर्य सम्राट अशोक ने ढाई सौ ईसा पूर्व में सिंह सिंह शीर्ष स्तंभ का निर्माण करवाया था। उसे इसे उस स्थान मतलब सारनाथ को चिन्हित करने के लिए निर्मित करवाया गया था, जहां बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति के उपरांत अपना पहला उपदेश दिया था। जो सारनाथ में जो शेर है, उसके जो चार मुख वाला जो शेर है, अशोक अशोक चिन्ह है जो, उसको निर्माण क्यों करवाया गया था? बुद्ध की ज्ञान प्राप्ति को, मतलब उन्होंने पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, और तो बुद्ध की ज्ञान प्राप्ति के बाद जो पहला उपदेश दिया था उसको व्यक्त करने के लिए अशोक ने एक चिन्ह का निर्माण करवाया जिसमें कि चार मुख वाले शेर का आकृति बनाई गई थी। बुद्ध की ज्ञान प्राप्ति के पहले उपदेश के उपलक्ष्य में उसका निर्माण करवाया गया था।
राजकीय प्रतीक सारनाथ में सिंह शीर्ष का स्तंभ चित्रात्मक रूपांकन है। यह मूल रूप से सारनाथ में अशोक स्तंभ के शीर्ष पर स्थित है, जिसके नीचे लिखा गया है, नीचे लिखा गया है एक राष्ट्रीय आदर्श वाक्य लिखा गया है। संविधान सभा ने सारनाथ के सिंह स्तंभ को ही राजकीय प्रतीक के रूप में क्यों अपनाया? क्योंकि महसूस किया गया कि स्तंभ स्वतंत्र राष्ट्र की शक्ति, साहस और आत्मविश्वास का प्रतीक है। यह द्विआयामी मूर्तिकला को दर्शाता है। इसमें निर्मित सिंहों के नीचे देवनागरी लिपि में मुंडक उपनिषद से लिया गया है, सत्यमेव जयते, केवल सत्य की ही जीत है। यही है राष्ट्रीय आदर्श वाक्य। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडक उपनिषद से लिया गया है। राजकीय प्रतीक का डिजाइन पशु की आकृति, गर्जना करते हुए चार राजसी सिंह को चार मुख्य दिशाओं की ओर उनके मुख्य शक्ति, साहस, गर्व, आत्मविश्वास को दर्शाते हैं ये। और इसमें कौन कौन से हैं? चारों दिशाओं के संरक्षक के रूप में माना जाता है चार पशुओं को। ये पशु शीर्ष फलक में चक्रों को घुमाते हुए दिखाई देते हैं। चक्रों के बीच में चार पशु हैं। कौन कौन से? हाथी, हाथी राजकुमार सिद्धार्थ को अपनी माता के गर्भ में आने का संदेश देता है। वृषभ राजकुमार सिद्धार्थ की युवावस्था का प्रतिनिधित्व करता है। अश्व ज्ञान की तलाश में जो जीवन को त्यागते हुए जो भटक रहे थे वह अश्व का अश्व उसका प्रतिनिधित्व करता है। और सिंह पीपल के वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त करने और बुद्ध के रूप में उन्हें परिवर्तित करने का चित्रण करता है सिंह। इसीलिए अशोक ने ये जो सिंह से चार शेरों से निर्मित एक आकृति निर्मित की, जो कि बुद्ध के ज्ञान प्राप्त का प्रतीक है। हाथी, वृषभ और अश्व। हाथी जन्म का प्रतीक, वृषभ उनकी जवानी का, अश्व उनके जो भटक गए थे जवानी में, और सिंह उनके ज्ञान प्राप्ति का। धर्म चक्र या अशोक चक्र कानून का एक पहिया है जो सद्गुण को दर्शाता है। इसमें चौबीस तीलियां होती हैं जो कि दिन के घंटों का प्रतीक है। इस प्रकार से मन मस्तिष्क की स्थिरता से बचा जा सकता है। मतलब समय ध्यान रखो कि जो चौबीस घंटे वो समय निकलता जा रहा है, उसका प्रतीक है कौन? चक्र। <clears throat> मुद्रा शास्त्र की ऐतिहासिक चीज, मतलब ये न्यूज में इसलिए आ गया क्योंकि कुछ लोग कहने लगे कि नोटों पे देवी देवताओं के चित्र छापा जाए, इससे मुद्रा शास्त्र का चर्चा में हो सकता है, इससे क्वेश्चन बन जाए। तो करेंसी नोटों पर बने डिजाइन को कौन बदलता है? भारतीय रिजर्व बैंक और आरबीआई, सॉरी आरबीआई और केंद्र सरकार इनको बदलने का निर्णय लेता है। करेंसी के डिजाइन में किसी भी प्रकार के बदलाव के लिए आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड और केंद्र सरकार की स्वीकृति को अनिवार्य किया गया, दोनों की स्वीकृति अनिवार्य है। करेंसी नोट बदलने की प्रक्रिया क्या है? आरबीआई के मुद्रा प्रबंधन विभाग, मतलब करेंसी नोट के डिजाइन का दायित्व तो आरबीआई के मुद्रा प्रबंधन विभाग को दिया गया है। भारत में मुद्रा शास्त्र के अध्ययन की शुरुआत मानी जाती है। मुद्रा शास्त्र सिक्कों और सांकेतिक मुद्राओं और अन्य सिक्कों जैसे वस्तु विनिमय साधनों का अध्ययन एवं संग्रह है, जिनका लोगों ने संपूर्ण इतिहास में मुद्राओं के रूप में उपयोग किया है। यह पदावली मुद्रा भुगतान अन्य विधियों के अध्ययन को संदर्भित करती है। मुद्रा शास्त्र।
इसमें और भारत में रुपए का पहला सिक्का 1950 में ढाला गया था, ये इंपॉर्टेंट एक है। भारत में रुपए का पहला सिक्का 1950 में ढाला गया। कुछ स्मारकीय सिक्कों में महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी के भी सिक्के शामिल थे। प्राचीन भारत के सिक्के आहत सिंह के, जिसे पंचमार्ग सिक्के भी कहते हैं, ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व से पहली शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य तक जारी किए गए हैं। आहत सिक्कों में सबसे पहले ढाले गए सिक्के, सबसे पहले ढाले गए सिक्कों को आहत सिक्कों के रूप में जाना जाता है। इन सिक्कों को उनकी निर्माण तकनीक के कारण नाम दिया गया। आहत मतलब किसी चीज़ को ठोकर मारना, ठप्पा मार के उसमें एक सील लगा दी जाती थी, वह कहलाते थे आहत सिक्के। इन सिक्कों पर एक ठप्पे से चिन्ह अंकित कर दिए जाते थे। इन्हें मोटे तौर पर दो अवधियों में बांटा गया, पहली अवधि और दूसरी अवधि। पहली अवधि जनपदों व छोटे स्थानीय राज्यों के काल और दूसरी अवधि मौर्य साम्राज्य का काल। आहत सिक्के दो तरीके से बांटे गए हैं। अब ये राजवंशों से संबंधित सिक्के हैं, इंडो ग्रीक, यूनानी, कुषाण, सातवाहन, पश्चिमी क्षेत्र। अब इतना ज़्यादा डीप ये याद भी नहीं रहेगा, इसमें समय लगाने की भी जरूरत नहीं। मध्य भारतीय सिक्के दिल्ली कालीन, विजयनगर, मुगल बहुत सारे हैं, ये याद ना हो पाएंगे। पाणिनि कोड न्यूज में था, ढाई हज़ार साल पुराने पाणिनि कोड को क्रैक किया गया है। तो भारतीय स्कॉलर ने ढाई हज़ार साल पुराने अष्टाध्यायी व्याकरण की समस्या को हल कर दिया है। अष्टाध्यायी व्याकरण की समस्या क्या है? इसमें परंपरागत विद्वानों ने मेटा रूल के अर्थ में इसकी व्याख्या की है कि दो नियमों में संघर्ष की स्थिति में व्याकरण के क्रम में बाद में आने वाले नियम का उपयोग किया जाता है। हालांकि यह व्याकरण की दृष्टि से अक्सर गलत परिणाम देती है। इसको, इसी समस्या को सॉल्व किया गया है पाणिनि मेटा रूल के तहत। शोध का महत्व क्या है? यह शोध संस्कृत अध्ययन के क्षेत्र में क्रांति ला सकता है और साथ ही कंप्यूटर द्वारा संस्कृत व्याकरण को पढ़ा जा सकता है आसानी से। मतलब ये मेटा जो रूल अभी इनको समस्या सॉल्व की है, कंप्यूटर इससे कंफ्यूज हो जाता था, इस समस्या को सॉल्व कर दिया गया है जिसके द्वारा कंप्यूटर भी संस्कृत व्याकरण को पढ़ सकेगा। पाणिनि संस्कृत व्याकरण के विद्वान थे। उन्होंने ध्वनि विज्ञान यानी कि फोनोलॉजी और शब्द संरचना, मॉर्फोलॉजी, फोनेटिक्स, फोनोलॉजी और मॉर्फोलॉजी में इन्होंने काफ़ी नॉलेज रखा था। इन्होंने इसके सिद्धांत दिए थे, ध्वनि विज्ञान, स्वर विज्ञान और शब्द संरचना के। इन्हें सूचनाविद के रूप में भी जाना जाता है। सूचनाओं को डिकोड करने के लिए इन्होंने भाषा का उपयोग किया और यह एक तरीके का एल्गोरिदम है, जो इनका भाषा है यह एल्गोरिदम की तरह कार्य करता है। पाणिनि जो अष्टाध्यायी है वह एल्गोरिदम की तरह कार्य करती है। उनकी तुलना एलन एम ट्यूरिंग के ट्यूरिंग मशीन से की जाती है क्योंकि शब्द बनाने में इसके नियम जटिल हैं। अष्टाध्यायी का बाद में कई सहायक ग्रंथों द्वारा संवर्धन किया गया था। ये सहायक ग्रंथ है शिवसूत्र, धातुपाठ, गणपाठ और लिंगानुशासन। अमूर्त संस्कृत विरासत सुरक्षा के लिए अभी समय, अमूर्त संस्कृत विरासत सुरक्षा के लिए 2003 की समिति के बारे में ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा।
स्वदेश दर्शन योजना, स्वदेश दर्शन योजना इसका नया रूप दिया गया स्वदेश दर्शन 2.0। ये यही सब करते रहते हैं, किसी को 1.0, 2.0। योजना का प्रकार केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है। देश में संधारणीय और उत्तरदायी पर्यटन गंतव्यों का विकास करना इसका उद्देश्य है। और लाभार्थी कौन होंगे? अलग अलग सर्किट्स अवसंरचना के विकास के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को केंद्रीय वित्तीय सहायता इसमें के अंतर्गत दी जाती है। कार्बन कार्यवाहक एजेंसी कौन है? राज्य या केंद्र सरकार। अब इसमें बहुत सारी योजनाएं हैं, इसके बारे में याद रखना मुश्किल है। भौगोलिक संकेतक, कुछ इंपॉर्टेंट भौगोलिक संकेतक हैं जो कि न्यूज में थे, जैसे लद्दाख में रक्त से कार्पो एप्रिकॉट खुबानी जिसको कहते हैं, यह लद्दाख में इसको जीआई टैग दिया गया है। मिथिला मखाना बिहार में जीआई टैग जीआई टैग दिया गया है। पश्मीना सभी को जानता है जम्मू कश्मीर में। अलीबाग के सफ़ेद प्याज महाराष्ट्र में, और पुरंदर के अंजीर, पुरंदर पुणे के निकट अवस्थित है, तो ये पुरंदर के अंजीर इसको महाराष्ट्र के हैं, इनको जीआई टैग दिया गया है। तेलंगाना के तंदूर अरहर, असम के गमोसा ये गमछा गमछा है, इसको जीआई टैग दिया गया है। केरल के ओनाटुकारा एलू, ये तिल की एक किस्म है केरल में। और स्नैप मेलन, कोडुंगलूर, पोट्टोविल्लेरी, ये सब कहाँ के हैं? केरल के। और एक लहसुन की एक किस्म है कंतल कंतल्लूर वट्टावड़ा वेथुथुल्ली, भयंकर नाम है इसका। ये लहसुन की एक किस्म है जो कि केरल की है, इसको जीआई टैग दिया गया है। अब इसमें ये बहुत सारे इनके डिटेल में, अब लहसुन प्याज क्या पढ़ेंगे इसमें, आगे चलते हैं। त्यौहार, ये इम्पोर्टेंट है। बाली यात्रा, सुर्खियों में क्यों प्रधानमंत्री ने बाली यात्रा का उल्लेख किया है? सबसे बड़े मुक्त कोष मेलों में से एक है। बाली यात्रा के बारे में जान लेते हैं, यह हर साल आयोजित किया जाता है। प्राचीन कलिंग और बाली तथा दक्षिण व दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य क्षेत्रों के बीच समुद्री व सांस्कृतिक संपर्कों का उत्सव मनाने के लिए बाली यात्रा का आयोजन किया जाता है। कलिंग साम्राज्य के समुद्री गतिविधि समुद्री गतिविधि इतिहास के बारे में देख लेते हैं। कालिदास ने रघुवंश काव्य में कलिंग राजा के सागर के स्वामी के रूप में उल्लेख उल्लेख किया है। महोद महोदधिपति कलिंग कल कालिदास ने रघुवंश में, कालिदास के कालिदास का एक काव्य है रघुवंश, इसमें कलिंग के राजा को सागर के स्वामी के रूप में उल्लेखित किया गया है। कुछ प्रसिद्ध बंदरगाह थे इनके ताम्रलिप्ति, मणिकपटना, चेलिटालो, पलूर, पिंथुड़ा, दंतपुरा, कलिंगनगर आदि इनके प्रमुख बंदरगाह थे। इनकी नावों का नाम था बोईता, ये याद रखिएगा। कलिंग के समय पर नावों का नाम था नोइता। ये बड़ी नावें होती थी जो कि एक जगह से दूसरे जगह के लिए जाने के लिए यूज की जाती थी। मुगल और ब्रिटिश शासन के दौरान व्यापार में गिरावट आई थी।
भारत का नववर्ष मानचित्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन जरूर बन सकता है। जम्मू कश्मीर में जो नववर्ष मनाया जाता है उसको नवरेह कहते हैं। बैसाखी उत्तर भारतीय राज्यों में मुख्य रूप से पंजाब हरियाणा में बैसाखी का मनाया जाता है नववर्ष के लिए। बोहाग बिहू असम में मनाया जाता है। लोसुंग सिक्किम में मनाया जाता है। लोसुंग ये नववर्ष के नाम है सभी। मणिपुर में साजिब साजिब चेईरोबा, साजी सजीबू सजीबू चेईरोबा, सजीबू चेईरोबा मणिपुर का नववर्ष है। बंगाल का नववर्ष नववर्ष है पहला बैसाख। उड़ीसा का नववर्ष है विषुव संक्रांति। इसमें कंफ्यूज ना करिएगा कि संक्रांति गुजरात में मनाई जाती है, नहीं, विषुव संक्रांति उड़ीसा में मनाई जाती है। जो लोग तारक मेहता देखे होंगे संक्रांति गुजरात में मनाई जाती है, वो गलत कर देंगे। उड़ीसा विषुव विषुव संक्रांति उड़ीसा का नववर्ष है और गुजरात का नववर्ष है वेस्तु बरस। गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र का है। उगाड़ी आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना का उगाड़ी नववर्ष है। विषु को केरल का है, विषु केरल का नववर्ष है और पुत्तांडु तमिलनाडु का नववर्ष है। ये सभी याद रखिएगा, इनको युग मिलाने के लिए दे सकता है। सुर्खियों में रहे त्यौहार, लद्दाख में लोसर उत्सव, ये भी इम्पोर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें भी युग में क्वेश्चंस की संभावना है। असम में अम्बुबाची मेला, ये लगभग सभी को पता है। नागालैंड का हार्नबिल, ये सभी को पता है। मणिपुर में संगाई उत्सव, ये भी सभी को पता है। तेलंगाना में सम्मक्का सरलम्मा यात्रा, तेलंगाना में सम्मक्का सरलम्मा यात्रा ये कुंभ के बाद दूसरी सबसे बड़ी मेला है, सब सम्मक्का और सरलम्मा यात्रा। बोनाल तेलंगाना में ही बतुकम्मा देवी की एक त्यौहार मनाया जाता है, वो भी तेलंगाना में ही मनाया जाता है। और उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में नुआखाई जुहार, नुआखाई जुहार उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में त्यौहार मनाया जाता है। लद्दाख में लोसर उत्सव, असम में अम्बुबाची मेला, नागालैंड में हार्नबिल, मणिपुर में संगई उत्सव, तेलंगाना में तीन उत्सव मनाए जाते हैं। सम्मक सम्मक्का सरलम्मा यात्रा, सम्मक्का सरलम्मा ये माँ बेटी हैं जो कि इन्होंने कर देने से मना कर दिया था, तो उत्पादन नहीं हो रहा था, फिर भी राजा कर ले रहा था, काकतीय राजवंश का शायद था, तो इन्होंने उसका विरोध कर दिया था, जिस कारण से ये जनजाति के लोग इकट्ठा होकर सब मेला उसके याद में मनाने लगे। और यह कुंभ के बाद दूसरा सबसे बड़ा मेला है सम्मक्का सरलम्मा यात्रा। बोनल, बतुकम्मा और नुखाई जुहार उड़ीसा और छत्तीसगढ़ का त्यौहार मनाया जाता है। ये इनका डिटेल दिया हुआ है इसमें। आगे चलते हैं। सुर्खियों में रही जनजातियाँ, ये इम्पोर्टेंट है। सुर्खियों में रही जनजातियाँ, ये उत्तर प्रदेश, ये गोंड जनजाति, बिहार जनजाति, झारखंड, ये लगभग जैसे सहरिया जनजाति है, सहरिया राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में है और तमिलनाडु में सहरिया जनजाति है, आंध्र प्रदेश में सहरिया जनजाति है, छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ में नहीं है, यह उड़ीसा में सहरिया जनजाति है। पश्चिम, तो ये इससे क्वेश्चन मुश्किल ही है, लेकिन ये पता होना चाहिए कि जैसे हट्टी जनजाति हिमाचल प्रदेश की है, बिछिया संथाल झारखंड की संथाल, फिर उड़ीसा में भी आ जाएगी संथाल जनजाति, पश्चिम बंगाल में भी संथाल जनजाति आ जाएगी। असम की सहरिया और संथाल जनजाति असम में भी निवास करती है। उत्तर प्रदेश में गोंड जनजाति निवास करती है। अब ये गोंड जनजाति मध्य प्रदेश में भी निवास करती है और महाराष्ट्र में भी निवास करती है। तेलंगाना की गुट्टी कोया, गुट्टी कोया जनजाति तेलंगाना की है। ये इसमें एक देख लेते हैं मुंबई समाचार, ये न्यूज में है, और प्रोजेक्ट वाणी, ये दोनों इम्पोर्टेंट है, इनको देख लेते हैं। प्रोजेक्ट वाणी यह गूगल इंडिया ने इस पहल के लिए भारतीय IISc Indian Institute of Science के साथ मिलकर काम किया है गूगल इंडिया ने। ये नाम से ऐसा लग रहा है जैसे प्रोजेक्ट वाणी कोई गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट हो, या किसी गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट नहीं है, यह गूगल इंडिया द्वारा शुरू किया गया है, गूगल कंपनी द्वारा शुरू किया गया है प्रोजेक्ट वाणी। अब इसका संबंध किसी रेडियो के प्रसारण से नहीं है प्रोजेक्ट वाणी के संबंध, इसका संबंध है कि भारत में जितने भी ज़िले हैं, जैसे 773 ज़िले हैं, वहाँ जो बोली बोली जाती है उनका उनका एक नमूना एकत्र किया जाएगा और उसका यूज कहाँ किया जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को विकसित करने में और मशीन लर्निंग का मॉडल बनाने में उनका यूज किया जाएगा प्रोजेक्ट वाणी के तहत। ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। प्रोजेक्ट वाणी यह किसका है, गवर्नमेंट का नहीं है, भारत सरकार का नहीं है, यह गूगल इंडिया के द्वारा स्टार्ट की गई पहल है। काम क्या करेगा, यह मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विकास करने में सहायता देगा प्रोजेक्ट वाणी। और इसका लाभ क्या होगा, स्वास्थ्य, कृषि और वित्तीय समावेशन जैसे क्षेत्रों में इसका लाभ किया जा सकता है। मुंबई समाचार क्यों न्यूज में है, क्योंकि इसको 200 साल हो गए मुंबई समाचार को, और यह पहले बॉम्बे समाचार कहा जाता था, अब मुंबई समाचार कहा जाता है। यह एक गुजराती अखबार है। इसका कार्यालय मुंबई के फोर्ट क्षेत्र में स्थित है। इसे पहली बार 1822 में प्रकाशित किया गया था। इसकी स्थापना पारसी विद्वान फरदून जी मुराजबान ने की। फरदून जी मुराजबान ने इसकी स्थापना की थी 200 साल पहले 1822 में। यह साप्ताहिक संस्करण के रूप में शुरू हुआ। मुख्य रूप से इसका काम क्या है, मुख्य रूप से समुद्र पार पार माल की आवाजाही और अन्य व्यावसायिक खबरों को प्रकाशित करता है। मुंबई समाचार यह व्यावसायिक खबरों से संबंधित है और इसको 200 साल हो चुके हैं। और अभी मोदी जी ने इस इसके लिए एक डाक टिकट भी जारी की थी और ये लगातार प्रकाशित होने 200 वर्ष लगातार प्रकाशित होने वाला अखबार है मुंबई समाचार। इतने ही लगभग ये इंपॉर्टेंट जो टॉपिक थे ये हमने इनको डिस्कस कर लिया है। अब बचे हैं इनके एमसीक्यू, तब हम इनके एमसीक्यू डिस्कस करेंगे।